हेलो बच्चों, क्या हालचाल? बढ़िया एकदम। तो आज अपन कैपेसिटर करने वाले हैं। क्या हाल है आप सभी बच्चों के? A very good evening to all of you. और जो बच्चे रिकॉर्डेड लेक्चर देखेंगे उनको गुड नाइट, गुड मॉर्निंग या गुड आफ्टरनून, जब भी आप मेरा लेक्चर देख रहे हो उस टाइम। हेलो हाय, कैसे हो, पढ़ रहे हो, पढ़ाई करो। सो, क्या हाल चाल है बच्चों? So yes, today we are going to do capacitor. आज अपन कैपेसिटर पढ़ेंगे और कैपेसिटर के ऊपर जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं, जितने भी आपके, अ, न्यूमेरिकल्स आते हैं, जिस जिस तरह के क्वेश्चन आते हैं, सब के सब आज के लेक्चर में अपन कवर करेंगे, है ना। बेसिक पढ़ेंगे कैपेसिटर का, स्फेरिकल कैपेसिटर पढ़ेंगे पूरा, उसके बाद पैरेलल प्लेट कैपेसिटर पढ़ेंगे, उसके बाद कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर पे बढ़िया सवाल करते जाएँगे करते जाएँगे, उसके बाद अपन डायइलेक्ट्रिक की पूरी कहानी पढ़ेंगे, उसके बाद बैटरी और डायइलेक्ट्रिक की मिक्स्ड कहानी पढ़ेंगे। तो ये कहानी आज चलेगी मैक्स टू मैक्स 20 मिनट की, ठीक है। Solutions of practice sheet, solution नहीं आ रहे हैं क्या Practice Sheet के? क्या बात कर रहे हो? Practice Sheet के क्वेश्चन हार्ड थे, अच्छी बात है ना ये तो। सोल्यूशन नहीं मिल रहे हैं क्या Practice Sheet के? हाँ भाई, बच्चों को सोल्यूशन दिए जाएँ Practice Sheet के, क्यों नहीं जा रहे हैं? हमारे uMMEED Batch के Practice Sheet के सोल्यूशन नहीं जा रहे हैं, सामने से बताया जा रहा है, बताइए ऐसे कैसे हो रहा है? हैं ऑपरेटर दीदी, how can you do that? चलिए इसको सही कराइए आप। चलिए आप लोग का मैसेज चला गया भाई, ठीक है, ऑपरेटर दीदी को मैंने बोल दिया, ठीक है। और बताओ, बहुत देर हो गई है, अब तो बंद कर दो। बंद कर दें? चलो भाई, बच्चा कह रहा बंद कर दो, चलो पढ़ाई करते रहे, बंद कर दे। आज 6 आवर्स की क्लास होगी? नहीं बेटा, आज मेरे को लग रहा है ये 22 आवर्स की क्लास है, अगर मैं कैलकुलेशन सही करूं। स्टार्ट किया जाए, ठीक है। तो सोल्यूशन के लिए मैंने बोल दिया है, अब देखो सोल्यूशन जब है, एक्चुअली क्या हुआ कि हम लोग ने गति पकड़ ली और जो उधर सोल्यूशन बना रहे होंगे उनकी गति नहीं पकड़े होंगे, उन्हें लग रहा होगा चार चार दिन में लेक्चर आएगा, हम लोग गति पकड़ लिए, रोज रोज लेक्चर निकालने लगे, तो उनकी गति कम हो गई है ना, तो उनकी गति को बढ़ाना पड़ेगा, तो आज उनको गति देते हैं, ठीक है, है ना, वरना हमारे बच्चे एग्जाम में वीर गति को प्राप्त हो जाएँगे। तो <laughs> एक काम करते हैं, उनको आज गति देते हैं। चलिए भैया स्टार्ट किया जाए। 1 2 3 लेट्स गो। क्या Practice Sheet was not posted? ऐसा तो हो ही नहीं सकता।
ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो मुमकिन ही नहीं है कि Practice Sheet ना पोस्ट हुई हो। कुछ भी, कुछ भी, मतलब कुछ भी, the nation wants to know. ऐसा तो हो ही नहीं सकता Practice Sheet ना गई हो। इतना झूठ बोलते हो तुम लोग। ए ले Practice Sheet के सोल्यूशन के पीडीएफ लगे तो हैं। ए ले इलेक्ट्रिक चार्जेस के Practice Sheet भी लगी है, क्या बात कर रहे हो तुम लोग। ए ले Practice Sheet के सोल्यूशन भी आ गए। Practice Sheet है तो नहीं है। हाँ सोल्यूशन आ तो गए, पहले वाले के आ तो गए। Electric charges solution to practice sheet, electric fields and charges and fields आ तो गए। कल की क्लास का नहीं आया, कल की क्लास का आएगा भैया, थोड़ा समय दीजिए, है ना। रात में लेके हम क्लास निकले हैं, आएगा धीमे धीमे, थोड़ा इंतजार का मजा लीजिए। करंट इलेक्ट्रिसिटी कब होगा बेटा? 2023 में। चलो यार पढ़ाने दो। 1 2 3 लेट्स गो। कितना टाइम हो गया? एक मिनट बस, एक सेकंड दो मुझको बस, है ना, वरना डालेगा कैसे कोई फिर। एक सेकंड बस, स्टार्ट करते हैं। चलिए Practice Sheet के लिए बोल दिया, और जो भी तुम्हारी दुविधाएँ हो, पहली की Practice Sheet आ गई है, जाके चेक करो। चेक किया तुमने? पहले वाले की Practice Sheet अपलोड हो गई है, सोल्यूशन अपलोड हो गया है। सेकंड तो कल ही लिया यार लेक्चर, कल ही तो लिया है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल, आ जाएगा ना वो भी। चलो जो बाकी बच्चे हैं उनका टाइम ना वेस्ट हो, इसलिए बच्चों आप कमेंट कर देना क्लास स्टार्ट्स एट 4:40, है ना, बल्कि 6 मिनट लिख देना सीधे, अभी तो बताना पड़ेगा Practice Sheet कहाँ मिलती है वगैरह। 1 2 3 लेट्स गो। हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? बढ़िया एकदम। So I welcome all of you to the beautiful सा चैनल competition wallah। ये चल रही है उम्मीद series NEET physics crash course का, ये है डे नंबर 30 और हम पढ़ने जा रहे हैं CAPACITORS। आज CAPACITORS के सारे कॉन्सेप्ट, सारे क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, NEET के, AIPMT के ढेर सारे लगाएँगे, सारे शॉर्टकट्स पढ़ेंगे, बढ़िया बढ़िया सवाल करेंगे। और इस लेक्चर को करने के बाद आपको सॉल्व करनी होती है Practice Sheet। Practice Sheet मिलती है physics wallah के mobile app में, बैचेस सेक्शन में, उम्मीद बैच पे क्लिक करते हैं, BUY NOW लिख के आता है। BUY NOW को देख के डरना नहीं है, उस पर क्लिक कर देना है। जीरो फी में, जीरो रुपीज में, फ्री ऑफ कॉस्ट बैच में आप इनरोल हो जाएँगे। वहां से Practice Sheet डाउनलोड करेंगे। Practice Sheet में होंगे इस लेक्चर से जुड़े 25 सवाल और उन 25 सवालों को आपको लगाना है। और अगर उसमें से कोई सवाल फंसते हैं तो उसके वीडियो सोल्यूशन भी वहीं physics wallah के mobile app में, बैचेस सेक्शन में, उम्मीद बैच के अंदर क्लिक, क्लिक करने पे आपको मिल जाएँगे। तो इतनी थी कहानी मेरी जुबानी। चलिए पढ़ते हैं हम लोग कैपेसिटर की बुढ़ापा और जवानी। आइए स्टार्ट करते हैं बच्चों। तो बेटा सबसे पहले कैपेसिटर क्या होता है? स्टोर्स इलेक्ट्रिक एनर्जी और इलेक्ट्रिकल चार्ज। क्या काम करता है? स्टोर्स इलेक्ट्रिकल एनर्जी या इलेक्ट्रिकल चार्ज। कैपेसिटर में क्या होती है बेटा? इलेक्ट्रिकल एनर्जी या इलेक्ट्रिकल चार्ज स्टोर करता है। आगे देखते हैं कैपेसिटेंस क्या होता है बेटा। कैपेसिटेंस तो एक प्रॉपर्टी होगी। Capacitance is the property, ability of a conductor to hold, store electrical charge या इलेक्ट्रिकल एनर्जी। बेटा कैपेसिटर का काम क्या है? कैपेसिटर का काम है चार्ज या इलेक्ट्रिकल एनर्जी को होल्ड करना, और जितना ज्यादा चार्ज ये होल्ड कर सके हम बोलते हैं ये उसका कैपेसिटेंस है। क्लियर है? जितना ज्यादा चार्ज ये होल्ड कर सके हम बोलते हैं ये इसका कैपेसिटेंस है। एबिलिटी ऑफ अ कंडक्टर, बेटा कैपेसिटेंस क्या होता है? कंडक्टर होता है। कैपेसिटर क्या होता है? कंडक्टर होता है। देखो ये चीज नहीं पता चली। Ability of a conductor, ability of a conductor to hold electrical charge या इलेक्ट्रिकल एनर्जी। बेटा ये मान लो एक कंडक्टर है, इसको मैंने क्यू चार्ज होल्ड कराया, कंडक्टर पे चार्ज कहां आ जाएगा बेटा? सरफेस पे आ जाएगा। Ability of a conductor to hold electrical charge या एनर्जी। मान लीजिए इस कंडक्टर को मैंने क्यू चार्ज होल्ड कराया और इसका पोटेंशियल हो गया वी। तो बेटा capacitance C is defined as Q बटे V। Capacitance C is defined as Q बटे V, Q बटे V। Capacitance C is defined as Q बटे V, Q बटे V, सबको ये पता ही होगा। C is defined as Q बटे V, Q बटे V। आगे देखें यूनिट्स ऑफ कैपेसिटेंस। तो बेटा कैपेसिटेंस का फॉर्मूला क्या है? C is equals to Q बटे V। तो बेटा Q क्या है? जो चार्ज है, और V क्या है? पोटेंशियल है। ठीक है, तो बेटा Q की यूनिट क्या होती है? कूलाम। V की यूनिट क्या होती है? वोल्ट। तो इसकी यूनिट हो जाएगी कूलाम पर वोल्ट, राइट। अगर हम इसकी यूनिट की बात करें तो बेटा Q की यूनिट कूलाम और V की unit volt, coulomb per volt, coulomb per volt. बेटा इसको क्या बोलते हैं हम लोग? कूलाम पर वोल्ट को हम लोग क्या बोलते हैं? ए निशांत पांडे ब्लैक मार देंगे, बता रहे हैं, फालतू बात नहीं करना हमारी क्लास में। बताओ बताओ निशांत पांडे, पांडे होके पांडे का नाम डुबा रहे हो। ऐसा बहुत होता ना स्कूल में, स्कूल में ऐसा बहुत होता था ना, तुम भी पांडे हम भी पांडे, हे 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 हे। ये नहीं बोलते थे तुम्हारे पास भी ना हमारे पास, सब सेम है। तो बेटा इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं फराड। ठीक है, इसको बोलते हैं फराड, जो तुम लोग अपने घर वालों के साथ करते हो फराड, तो ये वही है फराड। ठीक है, जो तुम लोग घर वालों के साथ कर रहे हो अपने जीवन में वही है वो फराड। तो बेटा फराड क्या होती है? बहुत लार्ज यूनिट होती है। क्या होती है? बहुत लार्ज यूनिट होती है, बहुत लार्ज यूनिट होती है, बहुत लार्ज यूनिट होती है। तो हम लोग स्मॉलर यूनिट यूज करते हैं। स्मॉलर यूनिट कौन सी होती है बेटा? स्मॉलर यूनिट कौन सी होती है? फराड समझ गए ना क्या है? कूलम पर वोल्ट को फराड बोलते हैं। बेटा स्मॉलर यूनिट क्या होती है? स्मॉलर यूनिट होती है अपनी माइक्रोफाराड, नैनो Farad, pico farad. तो बेटा ये सब यूज करते हैं हम लोग, माइक्रो फराड, नैनो फराड या पीको। बेटा माइक्रो मतलब टेन की पावर माइनस सिक्स, नैनो मतलब टेन की पावर माइनस नाइन और पीको मतलब टेन की पावर माइनस ट्वेल्व। तो जनरली आप देखते भी होगे कैपेसिटर के, जब आप सवाल देखते होगे ऐसे कैपेसिटेंस लिखा है तो लिखा होता है फाइव माइक्रोफैराड, है ना। तो कभी फैरेड नहीं देखते हो, क्यों? क्योंकि फैरेड बहुत बड़ी यूनिट है, फैरेड बहुत बड़ी यूनिट है, इसीलिए आप लोग देखते हो कैपेसिटर ऐसे लिखा हुआ है, देखा होगा ना, ऐसे लिखा हुआ है कैपेसिटेंस कितना है इसका, टू माइक्रोफैराड। तो इसीलिए यहाँ पे माइक्रो वगैरह लिखा होता है, बिकॉज इसकी कॉमन यूनिट यही है जो दिखती है। तो ये यूनिट ज्यादा यूज होती हैं, जो इसकी स्मॉलर यूनिट है, ये, ये मोर कॉमन है। माइक्रोफैराड टेन की पावर माइनस सिक्स, नैनोफैराड टेन की पावर माइनस नाइन, पिकोफैराड टेन की पावर माइनस ट्वेल्व। और बेटा फैराड क्या होता है? कूलम पर वोल्ट। क्या होता है? कूलम पर वोल्ट। दूसरी बात समझे बेटा, C does not depends on Q and V, very important. C does not depends on Q and V. बेटा C का फॉर्मूला देखो, C का फॉर्मूला है Q बटे V, बट C Q और V पे डिपेंड नहीं करता। अब बोलोगे ऐसा कैसे सर, फॉर्मूले में तो लग रहा है डिपेंड करता है, है ना, क्या बकवास कर रहे हो sir. C does not depend on Q and V, C is equals to Q by V, but C does not depend on Q and V. तो बेटा ऐसा तो हो ही सकता है। बेटा डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? मास बटे वॉल्यूम, पर डेंसिटी ना मास पे डिपेंड करती है ना वॉल्यूम पे है। डेंसिटी तो सब्सटेंस की फिक्स्ड होती है। बेटा रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है? रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है V बटे I, पर रेजिस्टेंस ना पोटेंशियल पे डिपेंड करता है ना करंट पे। रेजिस्टेंस तो किस पे डिपेंड करता है? Resistivity, length, area of conductor पे है। इसी तरह से बेटा जो कैपेसिटेंस होता है वो Q बटे V फॉर्मूला तो है, बट कैपेसिटेंस Q और V पे डिपेंड नहीं करता। किस पे डिपेंड करता है बेटा? C depends upon, C depends upon दो चीजों पे डिपेंड करता है बेटा, क्या? शेप, साइज एंड कंस्ट्रक्शन, ठीक है। और दूसरा डिपेंड करता है मीडियम पे, shape, size and construction of conductor, उस कंडक्टर को कैसा बनाया गया है। और दूसरा डिपेंड करता है किस पे बेटा? मीडियम पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है? मीडियम पे डिपेंड करता है, Q और V पे डिपेंड नहीं करता है। Shape, size and construction of conductor and medium, shape, size and construction of conductor and medium. C does not depend on Q and V. सभी को क्लियर है?
Q और वी पे डिपेंड नहीं करता। रेजिस्टेंस V बटे आई, रेजिस्टेंस क्या वी और आई पे डिपेंड करता है? रेजिस्टेंस क्या वी और आई पे डिपेंड करता है? नहीं, रेजिस्टेंस वी और आई पे डिपेंड नहीं करता है। रेजिस्टेंस ना ही वोल्टेज पे डिपेंड करता है ना ही करंट। भाई रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता था? रो एल बाई ए। किस पे डिपेंड करता था? Length of conductor, area of conductor, resistivity of material. तो वैसे ही ये भी बेटा shape, size and construction of conductor and medium पे। क्लियर है सभी को? चलो मटेरियल पे डिपेंड करता है बेटा। मीडियम लिख दिया ना, मीडियम मतलब मटेरियल ही हो गया। Medium. Capacitance of a spherical conductor और कैपेसिटर, बेटा इसका कैपेसिटेंस क्या है ये निकालना है। तो बेटा कैपेसिटेंस का फॉर्मूला क्या है, सभी लोग एक स्वर में बताएँ। C is equals to Q बटे वी है। ठीक है बेटा, इसके ऊपर चार्ज Q है बेटा, इसके सरफेस पे क्या पोटेंशियल होगा? जो इसके सरफेस पे होगा वही इसके अंदर होगा। कल पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, है ना? शेल के लिए क्या पढ़ा है हम लोग ने, स्फीयर के लिए या शेल के लिए क्या पढ़ा है हमने? Of a conductor, capacitance of a spherical conductor. बेटा स्फेरिकल कंडक्टर के लिए आपने क्या पढ़ा था कल, कि सारा का सारा चार्ज कहाँ होता है, सरफेस पे होता है, और जो पोटेंशियल सरफेस पे होता है वही पोटेंशियल इनसाइड, है ना, इक्वी पोटेंशियल वॉल्यूम होता है ये, याद है? जो पोटेंशियल सरफेस पे वही हर जगह अंदर। तो बेटा इसका पोटेंशियल कितना होता है बताएँ, इसमें पोटेंशियल कितना होगा? V is equals to K Q upon R। तो बेटा यहाँ पे चिपका दे, Q upon K Q बटे R, Q से Q cancel बेटा R बटे K, सही है, R बटे K। बेटा K क्या होता है, one by four pi epsilon naught, K होता है one by four pi epsilon naught, तो four pi epsilon naught into R बेटा आ गया। Capacitance of a spherical conductor four pi epsilon naught R. Capacitance of a spherical conductor is four pi epsilon naught R, four pi epsilon naught R, four pi epsilon naught R. Clear है? तो ध्यान से देखो बेटा, कैपेसिटेंस किस पे डिपेंड कर रहा है, रेडियस पे। रेडियस मतलब क्या हो गया बेटा, साइज पे। जितना बड़ा कंडक्टर लोगे उतना ज्यादा कैपेसिटेंस होगा। और किस पे डिपेंड कर रहा है, एप्सिलॉन नॉट पे, यानी मीडियम पे। मीडियम क्या है यहाँ पे, एयर या वैक्यूम। तो यही मैं बता रहा हूं कि कैपेसिटेंस देखो क्यू और वी पे डिपेंड नहीं किया, इस फॉर्मूले में क्यू और वी नहीं आया। जैसे ही आपने एक स्फीयर बनाया, एक मेटल का, कॉपर का स्फीयर बनाया पांच सेंटीमीटर का, उसका कैपेसिटेंस फिक्स हो गया four pi epsilon naught into पांच सेंटीमीटर।
आपने कॉपर का ही एक दूसरा स्फीयर बनाया 10 सेंटीमीटर का, उसका कैपेसिटेंस फिक्स हो गया 4 pi epsilon naught into R. आपने कॉपर का एक तीसरा स्फीयर बनाया 20 सेंटीमीटर का, उसका कैपेसिटेंस फिक्स हो गया। शेप साइज पे डिपेंड करता है, क्यू वी पे डिपेंड नहीं है ना, बनाने वाले पे डिपेंड करता है क्या बना रहे हैं। हमने एक स्फीयर बनाया, उसका जो रेडियस है उसके हिसाब से कैपेसिटेंस डिफाइंड है 4 पाई एप्सिलॉन नॉट आर। चलो आगे बढ़ते हैं, यहां तक क्लियर सभी को? चलो नेक्स्ट सवाल आ गया। 27 spherical drops of radius 3 millimeter and carrying 10 to the power minus 12 coulomb of charge are combined to form a single drop. Find the capacitance and potential of the bigger drop. देखो बेटा ये क्या है, 27 spherical drops of radius 3 millimeter. बेटा छोटी छोटी ड्रॉप्स हैं, छोटे छोटे भाइयों के बड़े भैया, होए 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 होए, इसका रेडियस आर मान लिया मैंने। ऐसी कितनी ड्रॉप्स है बेटा, 27 ड्रॉप्स हैं, है ना। 27 बना नहीं सकता मैं, मतलब बना सकता हूं समय बर्बाद हो जाएगा। 27 spherical drops of radius 3 millimetre carrying charge 10 की पावर माइनस ट्वेल्व कूलम। तो मान लेते हैं इन सब पे चार्ज क्यू क्यू है और सबका रेडियस आर आर है, ठीक है। चार्ज इनका कितना है, क्यू क्यू है, स्मॉल क्यू कर दिया हमने और रेडियस आर आर है। क्या है फिर, of radius 3 millimetre carrying charge इतना coulomb are combined to form a single drop. बेटा ये सब कंबाइन करके एक बड़ी ड्रॉप बना ली है। Are combined to form, form a single drop. तो इस बड़ी वाली ड्रॉप का, sorry, are combined to form a single drop, तो बड़ी वाली ड्रॉप का रेडियस हमने कैपिटल आर ले लिया, ठीक है। और इसके ऊपर चार्ज कितना आ जाएगा, मान लेते हैं इसके ऊपर चार्ज आ गया कैपिटल क्यू आ गया। क्या पूछा है, find the capacitance and the potential of the bigger drop. बेटा इसका कैपेसिटेंस कितना होगा, 4 पाई एप्सिलॉन नॉट आर, है ना। हमसे इसका कैपेसिटेंस पूछा कितना होगा, 4 पाई एप्सिलॉन नॉट आर होगा। अब बेटा मेरे को आर निकालना पड़ेगा इसका, है ना। आर कैसे निकलेगा, कंजर्वेशन ऑफ वॉल्यूम से। जितना इनका वॉल्यूम होगा उतना उसका अकेले का वॉल्यूम होगा, क्योंकि ये सारी ड्रॉप मिल गई तो वो बनी है, क्योंकि ये सारी ड्रॉप मिल गई तो वो बनी है, है कि नहीं। तो इन सब का वॉल्यूम कंबाइन करके उसका वॉल्यूम आएगा। तो बेटा क्या लिख सकते हैं हम लोग इन सब के वॉल्यूम को, 27 times of 4 by 3 pi r cube is equals to 4 by 3 pi r cube. Conservation of volume बेटा, इन सब का वॉल्यूम मिलाया, इसका वॉल्यूम बन गया। यहां से 4 by 3 pi, 4 by 3 pi cut गया, r cube is equals to 27 r cube. दोनों तरफ क्यूब रूट लेंगे बेटा, तो 3 r is equals to capital R. तो कैपिटल आर की वैल्यू हो गई बेटा 3 टाइम्स ऑफ स्मॉल आर। अब आप कैपेसिटेंस निकाल सकते हो, Four pi epsilon naught capital R, है ना, यानी four pi epsilon naught into three R. बेटा फोर पाई एप्सिलॉन नॉट की value one by four pi epsilon naught की वैल्यू पता है क्या, नाइन इंटू टेन की power nine. So four pi epsilon naught की वैल्यू क्या हो जाएगी, one upon nine into ten की पावर नाइन। बोलो सही है। One by four pi epsilon naught की वैल्यू क्या होती है, नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, तो फोर पाई एप्सिलॉन नॉट की one upon nine into ten की power nine into three into R की वैल्यू डाल देते हैं बेटा। इस आर की वैल्यू कितनी है, थ्री मिलीमीटर, थ्री मिलीमीटर यानी थ्री इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर। तो यहाँ पे चिपका देते हैं बेटा थ्री इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ये थ्री आर है ना, एक सेकेंड, थ्री आर, तो थ्री टाइम्स ऑफ आर की वैल्यू थ्री इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। बेटा थ्री थ्री जा नाइन कैंसिल, टेन की पावर नाइन ऊपर गया, टेन की पावर माइनस नाइन और टेन की पावर माइनस थ्री, तो ये हो गया टेन की पावर माइनस ट्वेल्व, टेन की पावर माइनस नाइन, टेन की पावर माइनस थ्री, टेन की पावर माइनस ट्वेल्व फैरेड। तो बेटा टेन की पावर माइनस ट्वेल्व को बोलते हैं पीको फैरेड, तो ये हो गया वन पीको फैरेड। कैपेसिटेंस कितना आ गया, वन पीको फैरेड। तो बेटा वन पीको फैरेड एक ही ऑप्शन है बी, ये फाइव पीको है, वन है, खत्म, क्लियर बी। और क्या चाहिए बेटा इसमें, इसमें और क्या चाहिए था, and the potential of bigger drop. अब वैसे एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है, फिर भी अपन पोटेंशियल भी चाहें तो निकाल सकते हैं। पोटेंशियल कैसे निकालेंगे बेटा, बड़ा आसान है, पोटेंशियल निकालना ही बड़ा आसान है। पोटेंशियल कैसे निकालोगे बेटा, आप बड़ी ड्रॉप पे चार्ज बताओ। अगर हम चार्ज की बात करें, charge on bigger drop, charge on bigger drop, तो बेटा चार्ज कंजर्वेशन वैलिड होगा, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज तो वैलिड ही होगा। तो 27 छोटी ड्रॉप पे कितना चार्ज है, Q Q Q Q Q Q Q, और बड़ी ड्रॉप पे कैपिटल क्यू। तो अपन लिख सकते हैं 27 times of Q is equals to capital Q. लो बेटा चार्ज भी मिल गया, कितना हो गया बेटा, Q is equals to 27 times of small q। Small q कितना है बेटा, कैरिंग 10 की power minus twelve coulomb charge into 10 की पावर माइनस ट्वेल्व कूलम। ये मिल गया बेटा आपको चार्ज। अगर अपन बड़े वाले इसकी बात करें, यही तो पूछा है, and the potential of, find the capacitance and the potential of the bigger drop, bigger drop. तो बेटा इसका कैपेसिटेंस कितना आ चुका है, वन पिको फेरेड, टेन की पावर माइनस ट्वेल्व फेरेड। बेटा इसके ऊपर चार्ज कितना है, सत्ताईस इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व कूलम, है ना। अब बेटा यहां से आप सीधा सीधा इसके लिए लगा दो, C is equals to Q by V, है ना।
यहां से बेटा V is equals to Q by C, Q कितना है 27 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व और C कितना है 10 की पावर माइनस ट्वेल्व, कैंसिल, V कितना आ गया 27 वोल्ट। बोलो क्लियर है? बोलो क्लियर? 27 वोल्ट क्लियर सभी को? क्लियर है सभी को? 27 वोल्ट, 27 वोल्ट। आगे बढ़ा जाए? यस सर क्लियर, बहुत बढ़िया। चलो, energy stored in a capacitor. बेटा एक कैपेसिटर में जो एनर्जी स्टोर्ड होती है, जस्ट एनर्जी स्टोर्ड होती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है, इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल एनर्जी बोल सकते हो। U is equals to Q square by two C. क्या होती है? U is equals to Q square by two C. U is equals to Q square by two C, ये होती है। अच्छा बेटा, Q की जगह आप क्या लिख सकते हो? अब एक चीज समझो बेटा, आपने C is equals to Q by V पढ़ा ना, आप याद रखो Q is equals to CV, ये याद कर लो, ठीक है, ऐसे याद रखेंगे हम लोग Q is equals to CV। भले ही हमने पढ़ा है C is equals to Q by V, हम लोग याद रखेंगे क्या, Q is equals to CV के नाम से। कैसे याद रखेंगे? भले ही हमने पढ़ा है C is equals to Q by V, हम याद रखेंगे Q is equals to CV से, ठीक है। तो बेटा Q की जगह CV रख दो, C square V square, C square V square, एक C C cancel, U is equals to half, देखो C square V square, एक C C cancel, half C V square, half C V square. बेटा C की जगह रख सकते हैं Q by V, Q by V, V V cancel, U is equals to half Q V. तो बेटा ये तीन फॉर्मूले हो गए एनर्जी के, Q square by two C, half C V square या half into Q into V. बोलो क्लियर है? बोलो क्लियर?
Clear? Q square by two C, Q की जगह रखा मैंने सी वी। देखो C is equals to Q by V, पर अपन याद क्या रखेंगे, Q is equals to C V याद करेंगे। तो यहाँ मैंने सी वी रखा, सी स्क्वायर वी स्क्वायर, एक सी से C cancel, half C V square हो गया ये। फिर मैंने क्या बोला बेटा, सी की जगह Q बाई वी रख सकते हैं, Q बाई वी रखा, V से V cancel, half Q V. Clear? चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, find the electrical electric potential energy stored in a spherical conductor of radius R and carrying a charge Q. बेटा किसमें पूछा है? Stored in a spherical conductor. बेटा स्फेरिकल कंडक्टर ये क्या चीज है बेटा? ये कैपेसिटर है। क्या है बेटा? ये कैपेसिटर है। रेडियस आर है, चार्ज क्यू है। पूछा क्या है? Electric potential energy. तो बेटा इसका क्यू भी पता है, इसका हमें सी भी पता है। भाई इस पे चार्ज क्यू है और कैपेसिटेंस हो जाएगा four pi epsilon naught R. Spherical का क्या होता है? Four pi epsilon naught R. तो बेटा एनर्जी क्या लग सकते हैं हम लोग? क्यू पता है और सी पता है, तो ये वाला फॉर्मूला चलेगा, Q square by two C. अपने को क्यू पता है, सी पता है, तो कौन सा फॉर्मूला चलेगा यू का? Q square by two C, है ना। तो बेटा Q square upon two into four pi epsilon naught, eight pi epsilon naught R, Q square upon eight pi epsilon naught R. Clear है? एट पाई, क्लियर है? Q square by two C. बेटा कौन कौन सा फॉर्मूला है? Q square by two C है, Q is equals to C V रखना पड़ सकता है, तो ये क्या हो जाएगा? सी स्क्वायर वी स्क्वायर, एक C C cancel, half C V square. C की जगह क्यू बाई वी रखा तो V cancel, half Q V, half C V square, Q square by two C, half into Q into V. Next बेटा क्या आ गया अपना? Charge distribution in parallel plate. देखो आप लोग को बहुत बेसब्री से इंतजार होगा पैरेलल प्लेट कैपेसिटर पढ़ने का, पर पहले अपन क्या पढ़ेंगे? Charge distribution. मान लो बेटा इस प्लेट पे चार्ज Q1 है और इस प्लेट पे चार्ज Q2 है, तो इसके आउटर सरफेस पे क्या चार्ज आएगा और इनर सरफेस पे क्या चार्ज आएगा? चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। तो मान लो बेटा इसको टोटल चार्ज Q1 दिया, इसको टोटल चार्ज Q2 दिया, तो बेटा यहाँ पे कितना चार्ज आएगा और यहाँ के कितना। तो एक चीज देखो बेटा, एक्सट्रीम, एक्सट्रीम आउटसाइड दोनों तरफ के एक्सट्रीम आउटसाइड पे बेटा क्या आता है? टोटल चार्ज, ऐसे लिख दो, Sum of charge divide by two. तो बेटा sum of charge divide by two, तो एक्सट्रीम आउटसाइड पे इस पे Q1 है, इस पे Q2, तो यहां आ जाएगा Q1 plus Q2 divide by two, और यहां पे भी Q1 plus Q2 divide by two. यहां तक समझो, इस पे Q1 इस पे Q2, तो आउ-, एक्सट्रीम आउटसाइड पे sum of charge divide by two, sum of charge divide by two. Internal की कहानी क्या है बेटा समझते हैं। देखो इस पे चार्ज Q1 था, इस प्लेट पे नेट चार्ज Q1 था, बाहर कितना दे दिया Q1 plus Q2 divide by two, है ना। इस प्लेट पे टोटल चार्ज कितना है Q1 है, बाहर कितना दिया इतना, तो अंदर कितना बचा, बाहर दिया इतना तो अंदर कितना बचा। देखो ऐसे इस प्लेट पे टोटल चार्ज Q1 है, बाहर इतना दे दिया तो अंदर क्या बचा Q1 minus, बात समझ रहे हो, दोनों तरफ जोड़ने पे चार्ज यही आना चाहिए प्लेट के ऊपर। इसमें बाहर इतना चार्ज दे दिया, अब अंदर कितना देना पड़ेगा, ये एलसीएम हो गया इसका two, two Q one minus Q one minus Q two, तो ये हो जाएगा Q one minus Q two by two. तो बेटा अंदर कितना चार्ज आया Q one minus Q two by two, Q one minus Q two by two. दूसरी बात समझो, यहां पे कैसे निकालें सर अंदर, ऐसे ही निकाल सकते हो, आपकी मर्जी। समझे कि नहीं समझे? पहले मैंने क्या बोला कि अगर Q1 Q2 total charges हैं प्लेट के ऊपर तो आउटसाइड कितना चार्ज आएगा, sum of charge divide by two, और यहां पे भी sum of charge divide by two. और बेटा अंदर कितना चार्ज आएगा, ये में से ये माइनस कर लो, क्योंकि इस पे टोटल चार्ज कितना है Q1 है, यहां इतना चला गया तो यहां कितना बचा Q1 minus Q1 plus Q2 by two, two Q one minus Q one, Q one बचा माइनस क्यू टू। तो बेटा यहां पे चार्ज आपका बचा Q1 minus Q two by two. इस तरह से बेटा यहां पे Q2 में से ये माइनस करोगे, so Q2 minus Q one plus Q two by two, so two Q two minus Q two, Q two minus Q one, तो इधर आएगा Q two minus Q one by two, Q two minus Q one by two. अब देखो इसमें एक छोटा सा कैच और है कि इन दोनों पे अपोजिट चार्जेस है, ध्यान से देखो, Q1 minus Q two by two, Q two minus Q one by two, इन दोनों पे अपोजिट चार्ज। तो एक पॉइंट तो ये हो गया कि एक्सट्रीम आउटसाइड पे sum of charge divide by two. दूसरा पॉइंट बेटा क्या है, दूसरा पॉइंट क्या है, plates facing each other, plates facing each other have समझ गए? Plates facing each other have opposite charges. जो प्लेट्स एक दूसरे को फेस करती हैं उन पे हमेशा अपोजिट चार्जेस होते हैं। एवरेज ही क्यों ले, एवरेज कहां ले रहे हैं बेटा? मैं कह रहा हूं sum of charge divide by two, average कहां? अभी मान लो यहां तीन प्लेट होती, बाबू साहब एवरेज थोड़ी ना है, एक दो तीन प्लेट होती, तो फर्स्ट के और थर्ड के आउटर पे क्या चार्ज आता? Q1 plus Q2 plus Q3 divide by two. दस प्लेट हो यहां पे, कितनी? दस प्लेट हो, Q1 Q2 Q3 Q10 तक। फर्स्ट के आउटर में और टेंथ के आउटर में क्या चार्ज आएगा? Q1 plus Q2 Q10 divide by two. Average थोड़ी ना हुआ ये। क्लियर हुई बात? और इंटरनल में क्या है बेटा? Equal and opposite, each other have, हाँ, plates facing each other have equal and opposite, equal and opposite charges. जरा ये देखें, find the charge on all the four faces. इस पे दस माइक्रोकूलम, इस पे माइनस चार माइक्रोकूलम। आपको चारों फेसेस पे चार्ज बताने हैं। बेटा ये तो हलवा सवाल हो गया। इस पे टोटल चार्ज है दस माइक्रोकूलम, इस पे टोटल चार्ज है माइनस चार माइक्रोकूलम। तो बेटा बाहर कितना आएगा? ये प्लस ये डिवाइड बाई टू, तो दस माइनस चार छह डिवाइड बाई टू तीन माइक्रोकूलम। और इधर भी दस प्लस चार मतलब माइनस चार, तो दस माइनस चार छह डिवाइड बाई टू तीन माइक्रोकूलम। अब बेटा अंदर देखो, ये दस है, इस तरफ तीन है, तो इस तरफ कितना होना चाहिए भैया? टोटल दस चाहिए, इधर तीन है तो इधर सात होना चाहिए, इस पे सात तो इस पे माइनस सात। चाहो तो जोड़ के देख लो, माइनस सात और तीन माइनस चार। बोलो क्लियर? चाहो तो जोड़ के देख लो। तरीका समझ में आ गया बेटा चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन का आपको? दस और माइनस चार, तो दस Q one plus Q two, दस माइनस चार छह डिवाइड बाई टू तीन माइक्रोकूलम। और इधर भी क्या आएगा? तीन माइक्रोकूलम। बेटा ये टोटल दस है, इधर तीन चला गया तो बचा कितना? सात। यहां सात तो सामने कितना होना चाहिए? माइनस सात। चेक कर लो बेटा इस पे, इस तरफ माइनस सात, इस तरफ तीन, कितना आया? माइनस चार। सही है। बोलो क्लियर है सभी को? J M D J M D J M D J M D J M D, ठीक है। जब आप कैपेसिटेंस निकालते हो, एक बार ध्यान से सुन लो, आगे की चीज बता रहा हूं, ऐसा सवाल कहीं NEET में आया नहीं, पर सुन लो। जब आप कैपेसिटेंस कैलकुलेट करते हो ना, है ना, उस टाइम क्यू कौन सा रखना बेटा? ये वाला क्यू रखना। जब आप कैपेसिटेंस कैलकुलेट करते हो तो आप क्यू सिर्फ ये इनसाइड वाला रखना।
इसको चार्ज मानेंगे हम लोग, ठीक है। इस पे कोई सवाल आया नहीं है NEET के अंदर, बट जब कैपेसिटेंस कैलकुलेट करना तो इस चार्ज को मत लेना, ये कैपेसिटर नहीं बनाता, अंदर वाले कैपेसिटर बनाते हैं, equal and opposite charges. Parallel plate capacitor बेटा, एक पे प्लस क्यू चार्ज है बेटा, एक पे माइनस क्यू चार्ज है बेटा। अब आप बताओ यहाँ पे कितना चार्ज आएगा। ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर बेटा, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की प्रॉपर्टी क्या होती है अभी देखते हैं और क्या प्रॉपर्टी होती है। इसको प्लस क्यू दिया, इसको माइनस क्यू, बेटा यहाँ बाहर कितना चार्ज आएगा बोलो, plus Q minus Q, zero divide by two, plus Q minus Q, zero divide by two, zero. बाहर की प्लेट्स में कोई चार्ज नहीं है बेटा, प्लस क्यू में से जीरो इधर तो इधर पूरा का पूरा प्लस क्यू, राइट, और प्लस क्यू इधर तो इधर क्या आ जाएगा बेटा, माइनस क्यू। तो ये है बेटा पैरेलल प्लेट कैपेसिटर आपकी। बाहर कितना चार्ज होगा, जीरो जीरो, क्यों जीरो जीरो हुआ, प्लस क्यू माइनस क्यू कितना हो गया, zero divide by two, zero zero. अंदर कितना चार्ज क्यू, इधर कितना माइनस क्यू। इलेक्ट्रिक फील्ड बेटा कैसे बन जाएगी, बना पाएंगे आप? इलेक्ट्रिक फील्ड यूं बनेगी, प्लस से माइनस, कैसी बनेगी, यूं, प्लस से माइनस, प्लस से माइनस, प्लस से माइनस, प्लस से माइनस, है ना। अपन ने अभी पढ़ा था ना इलेक्ट्रिक चार्जेस इन फील्ड में कि electric field originate from positive charge terminates on negative charge. तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड बनती है बेटा। इन प्लेट्स के बीच में जो डिस्टेंस होता है वो बहुत ही छोटा डिस्टेंस होता है, D. D is very very small. इस डी को हम लोग बहुत बहुत छोटा लेते हैं, इतना छोटा डिस्टेंस लेते हैं बेटा कि प्लेट इनफाइनाइटली बड़ी दिखती है। ये जो डी होता है, डी इतना छोटा लेते हैं प्लेट्स के बीच में, जैसे मैंने बताया भी था कि इनफाइनाइट प्लेन शीट याद है, तो डी इतना छोटा लेते हैं कि ये इनफाइनाइटली बड़ा दिखे। डी डिस्टेंस बहुत कम रखते हैं सच दैट ये प्लेट कैसी दिखे, इनफाइनाइटली लार्ज दिखे। देखो दूसरी बात क्या है, area of both plate must be same. दोनों का एरिया क्या होना चाहिए, ये जो दोनों का सरफेस एरिया है, ये एरिया क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। Area of both plates must be same, ये है ना, ये एरिया ये सेम होना चाहिए। शेप में भी डिफरेंट बेटा, शेप अलग अलग हो सकता है। एक मान लो यूं ले लिया सर्कुलर, और एक मान लो ये ले लिया हमने रेक्टेंगल, तो अलाउड है, बस दोनों का एरिया क्या हो जाए बेटा, सेम हो जाए। शेप अलाउड है कि आप एक को कैसा ले लो, सर्कुलर प्लेट ले लो, और दूसरी प्लेट कैसी ले लो, रेक्टेंगुलर ले लो, अलाउड है, बट दोनों का एरिया सेम हो, है ना। जैसे मान लो आपको ऐसा कोई क्वेश्चन दे दे, बेटा क्या यहाँ पे कैपेसिटर बनने की पॉसिबिलिटी है? क्या ये कैपेसिटर बनने की प्रोबेबिलिटी है? लास्ट वाले में क्या कैपेसिटर बनने की पॉसिबिलिटी है? विक्रम भौमिक पूछ रहा है 120 श्योर है क्या? हाँ बेटा एकदम डन है, 120 तो लिखा है यार, क्या बात कर रहे हो, सेटिंग है अपने अंदर, सब डन है। अरे बेवकूफ है जो पढ़ते हैं, 120 डन है। बनेगी क्या? नहीं बनेगी, लास्ट वाली में बनेगी बेटा, बनेगी, बनेगी। कैसे बनेगी? ये थोड़ी ना कह रहा है कि area of both plates can not be different, कह रहा है मस्ट बी सेम। <laughs> दोनों बात अलग अलग है। कह रहा है सेम होना चाहिए, ये नहीं कह रहा अलग नहीं हो सकता। देखो कैसे बनेगा, ये इसमें से सेम एरिया काट लेगा, ये कहेगा अच्छा, ये कहेगा हमारे लिए इतना एरिया छोड़ दो, बाकी ऊपर वाला हमसे मतलब नहीं। ये इसका ए एरिया काट लेगा, इसका भी ए एरिया मिलके कैपेसिटर बना लेगा, ऊपर वाले से इसको कोई लेना देना नहीं होगा। क्लियर हुई बात? तो अगर एरिया डिफरेंट है, एक एरिया दूसरे एरिया से ज्यादा है, तो जो छोटा वाला एरिया है वो अपने बराबर का एरिया इसमें से काट लेगा, बोलेगा भैया हम कितने ए, तुम भी कितने ए, ऊपर कितना ए, इससे हमें मतलब नहीं। बोलो क्लियर है? सो ये भी कैपेसिटर बना लेगा। क्लियर हो गई बात? इफेक्टिव एरिया लेंगे, बहुत बढ़िया नाम दिया बेटा, शाबाश, इफेक्टिव एरिया। आगे बढ़ा जाए, next, distance between plate must be small so that plate behave as infinite plate. Plates के बीच का डिस्टेंस बहुत कम होना चाहिए। ये जो डी लिया है मैंने, D should be much much less than size of plates, ठीक है। डी इतना छोटा हो, इतना छोटा हो यार कि प्लेट्स कैसी दिखें, इनफाइनाइटली लार्ज दिखें आपको, ठीक है। Overlapping area is a very good answer, ठीक है। तो कैसी दिखें आपको साइज ऑफ प्लेट, बहुत बड़ी दिखें, इनफाइनाइटली लार्ज दिखें। आगे बढ़ते हैं बच्चों, capacitance of parallel plate capacitor. आओ बेटा कैपेसिटेंस निकालते हैं। इस पे मान लेते हैं चार्ज प्लस क्यू है, इस पे चार्ज कितना होगा, माइनस क्यू होगा। बाहर बेटा जीरो होगा, इधर भी बाहर जीरो होगा, राइट। बाहर कितना ही चार्ज आएगा, plus Q minus Q divide by two, तो ये कितना हो गया जीरो, इधर भी जीरो। अंदर बेटा प्लस क्यू चार्ज होगा इस पे, राइट, और उस पे माइनस क्यू चार्ज होगा, राइट। अब हम क्या निकालने जा रहे हैं, कैपेसिटेंस। तो कहने को तो कैपेसिटेंस निकालेंगे, बट आप बहुत कुछ समझने वाले हो यहाँ पे, ठीक है। डेरिवेशन करा रहा हूं मैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन कैसे बनेगी, प्लस से माइनस बनेगी, तो यूं बनेगी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, राइट। आओ हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, ठीक है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन बनेगी। डिस्टेंस कितना होगा प्लेट्स के बीच का, ये सब पहले लिख लेते हैं। डिस्टेंस कितना है, डी ले लिया मैंने। बेटा एरिया ऑफ प्लेट कितना है, एरिया ऑफ प्लेट को मैंने कैपिटल ए ले लिया, एरिया ऑफ प्लेट को कैपिटल ए ले लिया। मुझे पता है कई लोग को फॉर्मूले याद हैं, बट यहाँ बात फॉर्मूले की नहीं है, यहाँ बात फॉर्मूले की नहीं। एरिया ऑफ प्लेट ले लिया बेटा, और कुछ बचा नहीं। अच्छा चलो बेटा एक बात करते हैं कि यहाँ पे कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड होगी। कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड ये बनाएगा, कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड ये बनाएगा। बेटा पॉजिटिव चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड अवे होगी, राइट। इसको मैं बोल देता हूं प्लेट वन और इसको मैं बोलता हूं प्लेट टू। बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हैं। पॉजिटिव चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड अवे होगी, इसको मैंने बोला ई वन, और नेगेटिव चार्ज के फील्ड टुवर्ड्स होगी, इसको मैंने बोला ई टू। बेटा नेट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, E one plus E two. बोलो समझ में आया? मैं पॉजिटिव वाली प्लेट का नामकरण कर रहा हूं वन और नेगेटिव वाली प्लेट का नामकरण कर रहा हूं टू। पॉजिटिव से फील्ड किधर होगी, अवे, ई वन, और नेगेटिव के टुवर्ड्स ई टू। बेटा ये प्लेट्स कैसी बन गई हैं, इनफाइनाइटली लार्ज प्लेट्स हैं। कैसी प्लेट्स हैं, इनफाइनाइटली लार्ज। आप याद करो बेटा, इनफाइनाइटली लार्ज प्लेट के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होती थी, याद करो, यहां साइड में याद दिलाता हूं, चलो। इनफाइनाइटली लार्ज शीट के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड बेटा याद करें, इसके ऊपर चार्ज डेंसिटी हम लोग सिग्मा लेते थे, याद आया? Sigma by two epsilon naught, कहानी याद आई? Infinitely large sheet for points close to the sheet, Gauss law में पढ़ा था, याद है? सिलेंडर बनाया था, फिर points close to the sheet, और इस पे चार्ज कितना हो, सिग्मा हो, चार्ज डेंसिटी सिग्मा। सो यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आती थी बेटा, E is equals to sigma by two epsilon naught for points close to sheet. तो बेटा ई वन कितना होगा, अब इसका सिग्मा ही नहीं पता है, मान लेते हैं बेटा इस पे चा-, इस पे है प्लस सिग्मा और इस पे मान लेते हैं माइनस सिग्मा चार्ज डेंसिटी। चलो बेटा तो ई वन कितना होगा, ई वन होगा sigma by two epsilon naught इस तरफ, और ई टू कितना होगा बेटा, ई टू भी सेम होगा, ई टू होगा sigma by two epsilon naught in the same direction. बेटा नेट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, E one plus E two हो जाएगी, दोनों बराबर ही वैल्यू है, तो कितना हो जाएगा two times of sigma by two epsilon naught. So this will be sigma by epsilon naught. So net electric field is equals to sigma by epsilon naught. <coughs> बेटा सिग्मा को क्या लिख सकते हैं हम लोग, चार्ज पर यूनिट एरिया। इस प्लेट का एरिया कितना है, ए है ना, इस पे चार्ज कितना है क्यू, और इसका एरिया कितना है ए। तो सिग्मा क्या हो जाता है बेटा, चार्ज पर यूनिट एरिया। तो सिग्मा की जगह क्यू बाई ए, तो Q by A into epsilon naught लिख सकते हैं हम लोग। <clears throat> ये क्या मिली बेटा मेरे को? इलेक्ट्रिक फील्ड मिली। अब मेरे को प्लेट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए। क्या चाहिए? पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए। क्या चाहिए? पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए। तो मैंने कहा delta V is equals to, याद करो पिछले टर्म पे पढ़ा था हम लोग ने, ई डॉट आर, याद है? याद है? डेल्टा वी मैग्नीट्यूड चाहिए सिर्फ, क्या होगा? ई डॉट आर। तो बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड ये हो गई और आर वेक्टर डी के बराबर हो गया और इनके बीच में एंगल कितना है? जीरो डिग्री। ये पिछले टर्म में पढ़ा था हम लोग ने, delta V is equals to mod delta V is equals to E dot R. तो बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, आर वेक्टर भी इधर ही ले सकते हैं, तो जीरो डिग्री बोल सकते हैं। तो ये हो जाएगा ई और आर की जगह बेटा D cos zero, cos zero हो गया बेटा one, so E into D. So delta V is equals to E into D. E कितना है? Q by A epsilon naught into D. अब बेटा आपको क्या चाहिए? आपको क्या चाहिए? कैपेसिटेंस चाहिए। बेटा कैपेसिटेंस क्या होता है? Q बाई वी होता है, राइट? या Q बाई डेल्टा वी भी बोल सकते हैं, है ना? Q बाई वी या Q बाई डेल्टा वी। तो बेटा आपको Q बाई डेल्टा वी चाहिए, यहां से निकल आएगा। डेल्टा वी को इधर ले आओ, इन सबको इधर भेज दो, what you will get, delta V को इधर ले आओ, Q upon delta V is equals to epsilon naught A by D. और बेटा Q बाई डेल्टा वी क्या बन गया? कैपेसिटेंस बन गया। So capacitance of parallel plate capacitor whose plate area is A. Sign नहीं लेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड में। एक चीज समझ लो जीवन में, या तो साइन लो या तो डायरेक्शन लो, दोनों बातें एक साथ नहीं हो सकती कभी, है ना। जब तुम मान रहे हो कि पॉजिटिव का डायरेक्शन इधर, नेगेटिव का डायरेक्शन इधर, तो अब साइन की बात अब मत करो यार। और अगर साइन की बात कर लेते हो तो फिर डायरेक्शन खुद से मत बनाया करो। यही चीज मैंने कूलम्स लॉ में भी बार बार समझाई है आपको। अगर साइन रखना है तो फिर डायरेक्शन मत रखो यार, जब डायरेक्शन रख दिया है तो फिर साइन का मतलब ही नहीं। साइन को दिमाग में रख के ही तो डायरेक्शन बनाया है भाई। नेगेटिव पॉजिटिव क्या बताता है? मैग्नीट्यूड बताता है क्या? डायरेक्शन ही तो बताता है नेगेटिव पॉजिटिव। एक बार किसी भी चीज में, चाहे वो इलेक्ट्रिक फील्ड हो, चाहे वो कूलम्स लॉ की फोर्स हो, कहीं पे भी अगर तुमने डायरेक्शन खुद से सोच लिया है तो अब प्लस माइनस में फंसना नहीं है, अब सिर्फ मैग्नीट्यूड लिखना है। तो capacitance of parallel plate capacitor is epsilon naught A by D. कितना आ रहा है बेटा? Epsilon naught A by D, epsilon naught A by D, epsilon naught A by D, जब इसमें कोई दूसरा मीडियम ना हो। तो ध्यान से देखो बेटा, कैपेसिटेंस किस पे डिपेंड कर रहा है? एरिया ऑफ प्लेट पे डिपेंड कर रहा है, डिस्टेंस बिटवीन प्लेट पे डिपेंड कर रहा है, एप्सिलॉन नॉट यानी परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस यानी मीडियम पे डिपेंड कर रहा है।
चार्ज और पोटेंशियल पे डिपेंड नहीं कर रहा। C is equals to epsilon naught A by D. ये डेरिवेशन इंपॉर्टेंट थी, हाँ ये समझना जरूरी था, आगे इसका इस्तेमाल होगा, इसको नहीं समझ में आया तो समझ लो। इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे निकाली, फिर इलेक्ट्रिक फील्ड से डेल्टा वी निकाला, फिर delta V Q by delta V से कैपेसिटेंस आ गया। हमने इस पे प्लस क्यू, इस पे माइनस क्यू, इसको प्लस सिग्मा माइनस सिग्मा दिया, इलेक्ट्रिक फील्ड यूं बनी, प्लस से अवे नेगेटिव के टुवर्ड्स। ये इनफाइनाइटली प्लेन शीट, इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है sigma by two epsilon naught, इस पे plus sigma minus sigma, sigma by two epsilon naught, sigma by two epsilon naught, net हो गई, इसको जोड़ा sigma by epsilon naught. Sigma क्या होता है? Charge per unit area, Q by A epsilon naught. बेटा पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है? ई डॉट आर, अगर मैग्नीट्यूड चाहिए तो हमने ई ले लिया, आर की जगह बेटा डी ले लिया, कॉस जीरो ले लिया, ई डी, ठीक है। कई लोग सोच रहे होंगे ये वी की जगह डेल्टा वी कैसे आया, तो बेटा आलू परवल NEET Crash Course में ये चीज मैं बता नहीं सकता कि C is equals to Q by V से Q del Q upon delta V कैसे कर दिया। एक्चुअली कैपेसिटेंस का एक्चुअल फॉर्मूला यही है, रियल फॉर्मूला यही है, कैपेसिटेंस का रियल फॉर्मूला यही होता है क्यू बाई डेल्टा वी। अब ये कैसे हुआ, कैसे हुआ, कैसे हुआ, ये हम लोग फिर कभी पढ़ेंगे बेटा, अगले जन्म में फिर मिलेंगे तब पढ़ेंगे, अभी तो क्रैश कोर्स कर रहे हैं, आगे बढ़ते हैं। चलो, energy stored in a parallel plate capacitor. तो पहले बेटा कैपेसिटेंस की बात कर लेते हैं, पहले कैपेसिटेंस की बात करते हैं फिर एनर्जी स्टोर्ड की। बेटा कैपेसिटेंस कितना आया है पैरेलल प्लेट का? डिस्टेंस डी, एरिया ए, और एयर या वैक्यूम अगर है तो बेटा कैपेसिटेंस कितना है इसका? Epsilon naught A by D. फिर बेटा क्या पूछा है? एनर्जी स्टोर्ड। तो बेटा एनर्जी स्टोर्ड सेम है इसकी भी, Q square by two C, Q की जगह सी वी रख देंगे हम लोग, है C is equals to Q by V, तो क्यू की जगह सी वी रख देंगे हम लोग, तो C square V square, C से सी कटा, half C V square, C की जगह क्यू बाई वी रख देंगे, क्यू बाई वी, वी से वी कटा, हाफ क्यू वी, खत्म, सेम हाफ क्यू वी, ठीक है, Q square by two C, half C V square, half Q V, clear clear. चलो चलो next, energy density of an electric field. अब क्या है एनर्जी डेंसिटी? बेटा एनर्जी डेंसिटी मतलब energy per unit volume, energy density मतलब एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम। बेटा हम यहाँ पे जो मैं वी लिख रहा हूं वो डेल्टा वी है, इतना तो अब तुम समझ ही गए होगे। पोटें-, ये वी क्या है? Potential difference between two plates, और क्यू क्या है? Charge on any one plate, positive charge ही लोगे।
ठीक है, हम्म, वी क्या है? Potential difference between two plates, और Q क्या है? Charge on any one plate. Energy density is energy per unit volume. बेटा इसमें एनर्जी कितनी थी? U। इसमें एनर्जी कितनी थी बेटा? पहले एनर्जी की बात कर ले, फिर एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम। इसमें एनर्जी कितनी थी बेटा? एनर्जी बोले तो U, U कितना था बेटा इसका? U इसका कितना था, कितना था, कितना था? हाफ सी वी स्क्वायर, यही था ना बेटा, half C V square, half C V square बोल सकते हैं, हाफ सी वी स्क्वायर। बेटा सी को क्या लिख सकते हैं? सी की क्या वैल्यू है हमारे पास? Epsilon naught A by D, चिपका दो बेटा, half epsilon naught A by D. बेटा पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है? अभी आपने देखा था, अभी आपने लिखा था delta V is equals to mod of E dot R, right? Delta V potential difference. बेटा ई और डी सेम डायरेक्शन में थे, सो ई डी कॉस जीरो बन गया था, सो डेल्टा वी किसके बराबर हो गया? ई इंटू डी के। बेटा इसी डेल्टा वी को हम लोग वी भी बोल दे रहे हैं, तो वी किसके बराबर? ई इंटू डी के। वी किसके बराबर? ई इंटू डी के। वी किसके बराबर? ई इंटू डी के। इसको भी रिमेंबर करिए, ये इंफॉर्मेशन भी रिमेंबर करिए। V is equals to E into D, V is equals to E into D. बेटा delta V is equals to E dot R तो याद ही था, delta V is equals to E dot R याद ही था, ई बी और आर बी सेम डायरेक्शन में तो मल्टीप्लाई हो गया, सो ई इंटू डी। तो बेटा वी स्क्वायर की जगह हम लोग लिखेंगे ई इंटू डी का होल स्क्वायर। तो बेटा आगे बढ़ते हैं, हाफ एप्सिलॉन नॉट ए बटे डी, ई का स्क्वायर और डी का स्क्वायर। बेटा डी स्क्वायर से एक डी कैंसिल हो गया। अब देखो हाफ एप्सिलॉन नॉट ई का square multiplied by area into distance. अब बेटा ध्यान से देखो, एरिया इंटू डिस्टेंस क्या बन गया? वॉल्यूम बन जाएगा। एरिया, एरिया इंटू डिस्टेंस, अगर इसको हम मल्टीप्लाई कर दें तो बेटा ये वॉल्यूम नहीं बन जाएगा, है ना? एरिया इंटू डिस्टेंस, ये तो वॉल्यूम हो गया ना, एरिया और उसको डिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर लिया, पूरा वॉल्यूम आ गया इसके अंदर का। सो एरिया इंटू डिस्टेंस को अपन क्या लिख सकते हैं? वॉल्यूम, है ना बेटा। इसके बीच का वॉल्यूम कितना होगा? Area into distance, volume between plates V कितना होगा बेटा? Area into distance. तो इसकी जगह अपन वॉल्यूम की जगह कुछ और यूज कर लेते हैं ना, क्योंकि वोल्टेज के लिए अपन वी यूज करते हैं, वॉल्यूम के लिए क्या सिंबल यूज कर लें? हम्म, वॉल्यूम वर्ड यूज कर लेते हैं, V O L, volume A into D. तो बेटा ये बन गया वॉल्यूम आपका half epsilon naught E square volume. और इधर क्या है बेटा, एनर्जी। अपने को क्या चाहिए, energy density, energy per unit volume. So energy per unit volume half epsilon naught E square. You have the answer over here. आपका आंसर है energy per unit volume half epsilon naught E square. Clear? Energy per unit volume अगर लेंगे तो कितना आ जाएगा, half epsilon naught E square. कहां किया जाए, यहीं कर दें। एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम, और बेटा इसी को बोलते हैं energy density, half epsilon naught E square. बोलो क्लियर है? बोलो क्लियर है? बोलो क्लियर है? बताओ क्या दिक्कत है इसमें, बोलो क्लियर है? Yes clear. एनर्जी कितनी, half C V square, C की जगह epsilon naught A by D रख दिया और वी की जगह ई इंटू डी। भाई डेल्टा वी क्या होता है, ई डॉट आर होता है। ई भी इधर आर भी इधर, तो E D cos zero, E D, V की जगह ई डी रख दिया, ई डी का स्क्वायर, फिर डी स्क्वायर से एक डी कैंसिल हो गया, फिर ए और डी को साथ में रख लिया बेटा, एरिया इंटू डिस्टेंस क्या बन जाएगा, वॉल्यूम बन जाएगा, तो हमने बोला volume. So energy per unit volume half epsilon naught E square. Clear बेटा? सवाल देख लेते हैं, 2001 में आया है। क्या है सवाल, क्या है? Energy per unit volume of a capacitor having area A and separation D kept at potential difference V is given by. Try करें बच्चों। एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम हमसे क्या पूछा है, एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम कितना हो जाएगा बेटा, energy per unit volume half epsilon naught E square. अब बेटा यहाँ ऐसा कोई आंसर ही नहीं दिख रहा है, ये तो एनर्जी टोटल है, ये एनर्जी टोटल है, तो ये दो आंसर तो नहीं हो सकते। Half C V square Q square by two C, ये तो टोटल एनर्जी होती है। Half C V square total energy, Q square by two C total energy. बेटा ई को चेंज कर सकते हैं हम, हमने कहा था रिमेंबर कर लीजिए V is equals to E into D, ये बात रिमेंबर करिए, हमने लिखा था अभी थोड़ी देर पहले, क्या आपने रिमेंबर किया? तो बेटा E is equals to V by D, half epsilon naught E is equals to V by D. Clear?
नेक्स्ट 2012, 2011, 2008। चलो 2012, 2011, 2008। ए पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, तीन बार आया सवाल है, 2012, 2011, 2008। A parallel plate capacitor has a uniform electric field E in the space between the plates. If the distance between the plate is d and area of each plate is A, the energy stored in the capacitor. क्या मांगा है बेटा? Energy stored in the capacitor. अब देखो ये तो देख के समझ में आ गया है कि ये हाफ सी वी स्क्वायर वाले फॉर्मूले से नहीं बन रहे हैं ये सब। एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर ये तो दिख ही रहा है, ये half C V square Q square by two C वाले फॉर्मूले तो है नहीं, कहीं ना कहीं energy per unit volume. Energy stored in capacitor, बेटा एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम कितना है? Half epsilon naught E square. Energy पूछ रहा है, so half epsilon naught E का स्क्वायर इंटू वॉल्यूम भी मल्टीप्लाई कर दें। ये तो टोटल एनर्जी पूछ रहा है ना, पर यूनिट वॉल्यूम तो पूछ नहीं रहा, तो वॉल्यूम को इधर ले गए, हाफ एप्सिलॉन नॉट ई का स्क्वायर इंटू वॉल्यूम कर दिया बेटा। वॉल्यूम कितना है? Area into distance, half epsilon naught E square A into D B, सभी का आ गया, बहुत बढ़िया। Next, force between parallel plates, force between the plates of a parallel plate capacitor. इन दोनों प्लेट्स के बीच की फोर्स क्या होगी? इन दोनों प्लेट्स के बीच की फोर्स, बेटा यहाँ पे चार्ज जीरो होगा, यहाँ पे चार्ज जीरो होगा, इधर plus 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 और यहाँ पे minus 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 minus. तो बेटा ये प्लेट एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगी, एक नेगेटिव एक पॉजिटिव। मान लेते हैं ये हमारी प्लेट नंबर, नंबर डाल देते हैं, ये हमारी प्लेट नंबर वन है और ये मान लेते हैं हमारी प्लेट नंबर टू है। तो बेटा जाहिर सी बात है दोनों प्लेट्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगी क्योंकि अपोजिट चार्ज है। इसको मैंने प्लेट नंबर वन बोला, इसको मैंने प्लेट नंबर टू बोला, दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगी। तो बेटा इनके बीच की फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगी, जरा ध्यान से देखो। इसकी वजह से यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी और उस इलेक्ट्रिक फील्ड में एक चार्ज होगा तो उस पर फोर्स लगेगी, है ना, बड़ा आसान है। Electric field at location of two due to charge on one, electric field on location of two due to charge on one. बेटा इसकी वजह से यहां कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी, कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी, sigma by two epsilon naught. By हम कह रहे हैं इसकी वजह से यहां कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी, इसकी वजह से यहां कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी, ये बनेगी Sigma by two epsilon naught, yes और नो? पहले वाले की वजह से दूसरे वाले के लोकेशन पे, पहले वाले की वजह से दूसरे वाले के लोकेशन पे यहाँ कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी? यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी sigma by two epsilon naught, right? Sigma by two epsilon naught. और इस इलेक्ट्रिक फील्ड में एक नेगेटिव चार्ज है तो इस पे फोर्स लगेगी। बोलो क्लियर है? पहली वाली की वजह से दूसरे वाले के लोकेशन पे, पहले वाले की वजह से दूसरे वाले के लोकेशन पे क्या बनेगी? Electric field sigma by two epsilon naught. और बेटा इस इलेक्ट्रिक फील्ड में एक नेगेटिव चार्ज है, है ना, ये इलेक्ट्रिक फील्ड बनी और इस इलेक्ट्रिक फील्ड में एक नेगेटिव चार्ज है आपके पास माइनस क्यू। तो बेटा नेगेटिव चार्ज पे फोर्स किधर लगती है? अपोजिट टू इलेक्ट्रिक फील्ड, ये। और बेटा फोर्स कितनी होती है? F is equals to Q into E हो जाएगा, है ना। So F is equals to Q, E कितना है? Sigma by two epsilon naught. बेटा सिग्मा क्या होगा? Charge per unit area, so Q by A into two epsilon naught. तो बेटा फोर्स कितनी बन गई? Q square upon two epsilon naught A. बेटा ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है। सिमिलरली चाहो तो आप पूरी कहानी पलट दो, इसकी वजह से यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड देखो बेटा, नेगेटिव वजह से electric field towards the charge होगी और इस पे फोर्स भी इसी तरफ लगेगी, सेम फोर्स की वैल्यू आएगी बेटा। जिस फोर्स से ये इसको खींचता है उसी फोर्स से दूसरा वाला पहले वाले को खींचता है। न्यूटन्स थर्ड लॉ भी सोच सकते हो, ठीक है, you can think of Newton's third law to equal and opposite force of attraction. Clear है? और फोर्स कितनी होगी? Q square upon two epsilon naught A. इसकी वजह से यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड देख ली, sigma by two epsilon naught ये, और उसमें एक नेगेटिव चार्ज है, फोर्स इधर लगेगी, force on a negative charge is opposite to electric field, तो नेगेटिव चार्ज पे इधर फोर्स लगी। F is equals to Q E, Q into sigma by two epsilon naught, sigma Q upon A, two epsilon naught, Q square upon two epsilon naught A. इसको रिमेंबर करिएगा, Q square upon two epsilon naught A. सवाल देखते हैं बेटा, 2018 का सवाल आ रखा है, क्या है? The electrostatic force between the metal plates of an isolated parallel plate capacitor C having a charge Q and area A. The electrostatic force The electrostatic force between the metal plates of an isolated parallel plate capacitor C having a charge Q and area A. तो बेटा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, तो फोर्स कितनी हो जाएगी? Q square upon 2 epsilon naught A. Independent of the distance between the plates, yes, पहला ही ऑप्शन सही लग रहा है। Independent of the distance between the plates, linearly proportional to the distance between the plates, ये तो गलत है। Proportional to the square root of the distance between the plates, inversely proportional to the distance between the plates, independent of the distance between the plates. A सभी को क्लियर हो गया? चलो आगे देखते हैं बेटा। सेवेंथ रीटेस्ट 2015 क्या है? A parallel plate air capacitor has capacity C, distance of separation between plates is D and the potential difference V is applied between the plates. A parallel plate capacitor has capacity C, ठीक है, इसकी कैपेसिटी C है, distance between plate is D, ठीक है, ये भी कोई नई बात नहीं है। Potential difference V is applied, इनके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस, इनके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस V अप्लाई किया गया है, ठीक है, बैटरी लगा दी मैंने पोटेंशियल डिफरेंस के लिए। Potential difference V is applied. चलो फिर क्या है? Force of attraction between the parallel plates of capacitor. बेटा force of attraction Q square upon 2 epsilon naught A. बेटा कहीं पे भी आप देखो एप्सिलॉन नॉट ए नहीं दिखाई पड़ रहा, तो एप्सिलॉन नॉट ए को गायब करना पड़ेगा। कैसे गायब करोगे? कैपेसिटेंस क्या होता है? Epsilon naught A by D. So epsilon naught A क्या हो जाएगा? सी इंटू डी, है ना। So force is equals to Q square upon 2 epsilon naught A की जगह सी इंटू डी, ठीक है, <clears throat> सही है। फिर आपको Q भी नहीं दिखाई पड़ रहा है बेटा, Q is equals to C V रख देंगे, खत्म बात। Q is equals to C V, तो C square V square upon two C D, एक C से C कटा, C V square by two D. Next है स्फेरिकल कैपेसिटर। ये स्फेरिकल कैपेसिटर है। A spherical capacitor consist of two concentric spherical conducting shell, है ना बेटा। ये कंसेंट, यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, कंसेंट्रिक स्फेरिकल कंडक्टिंग शेल्स ले रहे हैं, एक ये एक ये। कैसे होता है बेटा? इनर प्लेट के, सॉरी इनर स्फीयर के आउटर सरफेस पे पॉजिटिव चार्ज रहता है एंड आउटर प्लेट के इनर सरफेस पे नेगेटिव चार्ज रहता है।
ऐसे। और इलेक्ट्रिक फील्ड कैसी बन जाएगी बेटा? इलेक्ट्रिक फील्ड पॉजिटिव से नेगेटिव, ठीक है। तो इस तरह से आपका बन जाता है स्फेरिकल कैपेसिटर, है ना। इनर प्लेट के, सॉरी इनर स्फीयर के the outer shell is earthed and the inner shell is given a charge plus Q. बेटा आप इसको प्लस क्यू देते हो तो यहाँ पे इंड्यूस होके माइनस क्यू भी आ जाता है। इसके आउटर सरफेस पे प्लस क्यू होता है और इसके इनर सरफेस पे इंड्यूस होके माइनस क्यू आ जाता है, ठीक है। देखो मैंने माइनस क्यू बनाया भी है। इसके आउटर सरफेस पे प्लस क्यू चार्ज है इनर शेल के, और आउटर शेल के इनर सरफेस पे माइनस क्यू चार्ज आता है, और फिर इलेक्ट्रिक फील्ड प्लस से माइनस। बेटा इसका जो कैपेसिटेंस होता है आज तक पूछा नहीं गया, आप इसको याद कर लें। Four pi epsilon naught A into B upon B minus A. Four pi epsilon naught A into B, अभी तक इस पे सवाल आया नहीं है, upon B minus A. Four pi epsilon naught A into B upon B minus A. Four pi epsilon naught A into B upon B minus A. एक ये होगा स्फीयर, ठीक है, इस पे प्लस क्यू चार्ज है। एक ये होगा स्फीयर बेटा, इसके इंटरनल पे, इनर पे माइनस क्यू चार्ज, और बाहर से ये अर्थ है तो यहाँ पे जीरो चार्ज हो जाता है। तो ऐसा बनता है स्फेरिकल कैपेसिटर। कैपेसिटेंस कितना है? Four pi epsilon naught into A into B upon B minus A. Next बेटा इसको रिमेंबर कर लीजिएगा। नेक्स्ट है सिलेंड्रिकल कैपेसिटर। सेम कहानी है बेटा सिलेंड्रिकल कैपेसिटर की। अब स्फीयर की जगह सिलेंडर आ जाता है और कोई डिफरेंस नहीं है। स्फीयर की जगह सिलेंडर आ गया बेटा, इनर सिलेंडर के आउटर सरफेस पे प्लस क्यू चार्ज और आउटर सिलेंडर के इनर सरफेस पे माइनस क्यू चार्ज, और इसका आउटर सरफेस अर्ध होता है, बाकी कुछ डिफरेंस नहीं है। इलेक्ट्रिक फील्ड इसमें भी कैसे एग्जिस्ट करेगी? पॉजिटिव से नेगेटिव, पॉजिटिव से नेगेटिव, बाकी सेम है। इलेक्ट्रिक फील्ड इसमें भी प्लस से माइनस, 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 इसमें भी सेम तरह की इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी। So rest everything is same. Clear?
Clear, rest everything is same, है ना। सो इनर सिलेंडर के यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज और आउटर सिलेंडर के यहाँ पे माइनस क्यू चार्ज, ठीक है बेटा। इसका कैपेसिटेंस कितना होता है इसको भी आप लर्न कर लेंगे, 2 pi epsilon naught into length upon log base E outer radius upon inner radius, log B by A, ठीक है। आउटर रेडियस इसका बी है, इनर रेडियस ए है, लॉग बी बाई ए। तो यहां से भी सवाल अभी तक आया नहीं है, बट इसको आप सिर्फ ये फॉर्मूला लर्न करके एटलीस्ट जाइएगा और एटलीस्ट ये डायग्राम देख के जाइएगा कि आप पहचान पाए कि इन गिवन में से चारों में से कैपेसिटर कौन सा है। अभी तक सिलेंड्रिकल कैपेसिटर या कंसेंट्रिक स्फेरिकल कैपेसिटर NEET में नहीं पूछा है, पर अगर पूछ ले तो आपको पता रहे कि भैया इसका आउटर सरफेस क्या होता है, अर्ध होता है, ठीक है। इसके आउटर सरफेस पे कितना चार्ज होता है, जीरो होता है, इनर पे माइनस क्यू, यहाँ प्लस क्यू, इलेक्ट्रिक फील्ड यूं बनती है। अब एग्जाम में आपके पास सवाल आ गया कि भैया स्फेरिकल कैपेसिटर कैसा दिखता है, और आपको उन्होंने स्फेरिकल कैपेसिटर यूं दिखा दिया कि इलेक्ट्रिक फील्ड यूं होती है, या एक ऑप्शन में दे दिया कि इलेक्ट्रिक फील्ड यूं होती है, है ना, तो भैया आपके तो तोते उड़ गए। या एक ऑप्शन दे दिया कि इलेक्ट्रिक फील्ड तो यूं होती है, तो आप सोच रहे हो कौन सा सही है, तो कम से कम देख के जाओ कैसी होती है, ठीक है। सो इनर स्फीयर के आउटर सरफेस पे plus Q and outer sphere के इनर सरफेस पे माइनस क्यू, इनर के आउटर पे प्लस क्यू, आउटर के इनर पे माइनस क्यू, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे रेडियली निकलती हुई। सेम कहानी यहां पे है बेटा, इनर के आउटर पे प्लस क्यू और आउटर के इनर पे minus Q, 2 pi epsilon naught log B by A. चलो नेक्स्ट है बेटा कॉम्बिनेशन ऑफ CAPACITORS. अब हम लोग आ गए कॉम्बिनेशन ऑफ CAPACITORS पे। चलो तो बेटा सबसे पहले series combination of capacitor. Series combination की बात करें बेटा, यहां पे पोटेंशियल कितना है V, एक कैपेसिटेंस C1, एक C2, एक C3 दे रखा है, C1, C2 और C3 दे रखा है, ठीक है। इसको मैं फिर से लिख लेता हूं। चलो ये कैपेसिटेंस कितना है इसका C1, इसका C2, इसका C3 और यहां पोटेंशियल V है। बेटा मान लेते हैं कि यहां प्लस यहां माइनस। तो बेटा होता क्या है, इन तीनों कैपेसिटर में चार्ज सेम होते हैं, सीरीज के अंदर charge same, plus Q minus Q plus Q minus Q plus Q minus Q. तो सीरीज के अंदर क्या होता है बेटा, चार्ज सेम होता है, याद रखेंगे। सीरीज के अंदर क्या होगा, Q is same ठीक है, पर बेटा V जो होता है वो डिफरेंट होता है, पोटेंशियल डिफरेंस। यहाँ पे V मिला है, इसमें गया V1, इसमें गया V2, इसमें गया V3, एक में V1, एक में V2, एक में V3। V is distributed, Q is same and V is distributed. ये जो टोटल पोटेंशियल है V, that is equals to V1 plus V2 plus V3। ये जो पोटेंशियल है ये V1, V2 और V3 में बट गया है। ठीक, यहां हमने बेटा इसका इक्विवेलेंट बनाया है, C1, C2, C3 को हटा के यहां पे हम C इक्विवेलेंट लगा देते हैं। ठीक है, ये प्लस ये माइनस, यहां पे भी इस पे भी कितना चार्ज होगा, प्लस क्यू माइनस क्यू, है ना। इक्विवेलेंट पे भी वही चार्ज होगा जो एक एक पे होता है, जो एक एक पे चार्ज होता है वही चार्ज इक्विवेलेंट पे होता है। बेटा यहाँ पे इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस का क्या फॉर्मूला बनता है सीरीज कॉम्बिनेशन में, one by C equivalent, one by C one plus one by C two plus one by C three. जो रेजिस्टेंस में पैरेलल में बनता है, कैपेसिटेंस में वही फॉर्मूला सीरीज में बनता है। Clear? One by C equivalent is equals to one by C one plus one by C two plus one by C three. Clear है सभी को? जो रेजिस्टेंस में पैरेलल में बनता है वो कैपेसिटेंस में सीरीज में बनता है। Q सब में सेम होता है और V डिस्ट्रीब्यूट होता है। ठीक है, क्लियर है? देखो यहीं से आया भी है, अगर आप लिख लो V is equals to V one plus V two plus V three, तो बेटा V क्या हो जाएगा, Q by, देखो यहां पोटेंशियल के डिफरेंस कितना है V, क्योंकि V ही मिल रहा है इसको, Q by C E, V one बेटा किस पे, इस पे क्या हो जाएगा Q by C one, V two किस पे, इस पे क्या हो जाएगा Q by C two, और ये Q by C three. Q Q Q Q cancel, one by C equivalent is equals to one by C one plus one by C two plus one by C three. ठीक है, समझ में आई बात? क्लियर? डिराइव करके बता दो, बता तो दिया डिराइव करके, और बताओ, डिराइव करके भी बता दिया, और बताओ, क्लियर है यहां तक? नेक्स्ट देखो बेटा क्या है, for two capacitor C one and C two in series. अगर एक स्पेशल केस है दो कैपेसिटर का, तो बेटा सी इक्विवेलेंट का तब आप फॉर्मूला लिख सकते हो C one C two upon C one plus C two, but ये सिर्फ दो ही में चलेगा, C one C two upon C one plus C two, ये सिर्फ दो ही में चलेगा, C one C two upon C one plus C two. If n capacitors of equal capacitance C are connected in series, बेटा अगर n CAPACITORS आपके पास इक्वल कैपेसिटेंस के सीरीज में कनेक्टेड हैं ठीक है, ऐसे आपके पास n CAPACITORS हैं सीरीज में और सबका capacitance C C C C C है, तो बेटा C इक्विवेलेंट हो जाएगा C बटे N, यानी नेट कैपेसिटेंस क्या हो जाएगा, n टाइम्स कम हो जाएगा। C equivalent will be C बटे N। क्लियर है? तो दो कैपेसिटर के लिए इक्विवेलेंट कैसे निकाल सकते हो, C1 C2 upon C1 plus C2, और अगर n CAPACITORS हैं सब C C C C के हैं तो C बटे N कर सकते हो। ये स्पेशल केसेस हो गए। दो CAPACITORS दिया तो equivalent C1 C2 upon C1 plus C2, और अगर आपके पास n CAPACITORS हैं C C C C C के तो क्या हो जाएगा, C बटे N हो जाएगा। कहने का मतलब मान लो मुझे ऐसे कैपेसिटेंस मिला आ, दस और एक और मिला दस, तो बेटा इसका इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, सीधा दो है ना दस के, दस बटे दो यानी कितना, पांच हो गया। क्लियर? जैसे मान लो मुझको मिलता है, अच्छा ये तो पैरेलल में लगा दिया मैंने, माफ करना, सीरीज की बात हो रही है ना, सीरीज में मान लो मुझे मिलता है यूं दस और दस, तो दो दस दस सीरीज में भी के सी इक्विवेलेंट हो जाएगा दस बटे दो पांच। ठीक है, जैसे मान लो मुझे मिला तीन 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 तीन, इन सब का कैपेसिटेंस तीन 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 और चार है बेटा सीरीज में, तो सी इक्विवेलेंट हो जाएगा तीन बटे चार। क्लियर है? सी बटे एन, तीन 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 तीन, तो सी बटे एन। क्लियर है सभी को? चलो आगे बढ़ते हैं। क्या है, फाइंड फर्स्ट सी इक्विवेलेंट। आइए पहले इसका सी इक्विवेलेंट निकालते हैं। कैसा कॉम्बिनेशन दिख रहा है बेटा, सीरीज कॉम्बिनेशन दिख रहा होगा सभी को, है ना, सीरीज कॉम्बिनेशन दिख रहा है, चार्ज दोनों में सेम जाएगा। सी इक्विवेलेंट, तो बेटा दो कैपेसिटर हैं तो C equivalent is C one C two upon C one plus C two, तो सी वन सी टू बारह इंटू चार अपॉन बारह प्लस चार, तो बारह इंटू चार अड़तालीस, बारह प्लस चार सोलह, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, तो थ्री माइक्रोफेरेड हो गया आपका सी इक्विवेलेंट। नेक्स्ट क्या है बेटा, क्यू रिलीज्ड फ्रॉम सेल, कि सेल से कितना चार्ज निकला। तो बेटा सेल देखता है सी इक्विवेलेंट, सेल क्या देखता है, सी इक्विवेलेंट देखता है। ये दोनों थे, आपने इक्विवेलेंट सर्किट जब बनाया तो सेल को दिखा इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस। ठीक है, सेल का पोटेंशियल कितना है, बारह वोल्ट, उसको कितना कैपेसिटेंस दिख रहा है, सेल को बारह और चार नहीं दिख रहा, तीन दिख रहा है। तो इसके हिसाब से Q निकल जाएगा बेटा। So Q is equals to, Q is equals to C into V। Cell के लिए बात कर रहे हैं बेटा, है ना, तो क्या लिख लें, C इक्विवेलेंट लिख लेते हैं। C इक्विवेलेंट कितना है तीन, V कितना है बारह, थ्री ट्वेल्व जा थर्टी सिक्स माइक्रो कूलम। तो बेटा यहां से कितना चार्ज निकला, 36 माइक्रोकूलम। अब बेटा ये सीरीज कॉम्बिनेशन है तो इस पे भी चार्ज Q, इस पे भी चार्ज Q, यानी यही 36 इस पे भी जाएगा और यही 36 इस पे भी जाएगा। सीरीज में क्या होता है, चार्ज क्या होता है, सेम होता है। तो यहां से 36 निकला तो यहां पे भी कितना पूछा, 36 माइक्रोकूलम, इस पे भी 36 माइक्रोकूलम। तो चार्ज तो बेटा दोनों पे सेम हो गए, है ना। थर्ड Q ऑन ईच, तो Q ऑन ईच कितना हो गया। फोर्थ क्या है बेटा, फोर्थ है V इन ईच कैपेसिटर। तो बेटा ये Q है, ये C है, V क्या हो जाएगा, Q बाई C, है ना। इस पे V क्या हो जाएगा, छत्तीस बटे बारह, V इन ईच कैपेसिटर। तो ये देखो ये 12 माइक्रोफैरेड इसका कैपेसिटेंस, 36 माइक्रोकूलम इस पे charge, so V is equals to Q by C, तो छत्तीस बटे बारह कितना हो गया, <clears throat> 3 वोल्ट। इस तरह से दूसरे वाले को देखो बेटा, 36 और 4 है, 4 माइक्रोफैरेड और 36 माइक्रोकूलम। तो बेटा इसके ऊपर कितना हो जाएगा V, छत्तीस बटे चार कितना हो गया, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, नौ वोल्ट। तो बेटा इस पे पोटेंशियल कितना आया आपका, छत्तीस बटे बारह तीन वोल्ट, छत्तीस बटे चार नौ वोल्ट। इन दोनों को जोड़ो, 9 और 3 12 वोल्ट। बोलो क्लियर है, 9 और 3 टोटल करो कितना आ रहा है, 9 और 3 12 वोल्ट आ रहा है, बराबर हो रहा है। क्लियर है, चलो आगे बढ़ते हैं। 9 और 3 12। नेक्स्ट देखते हैं बेटा सवाल 2009, क्या सवाल है। 3 CAPACITORS each of capacitance C and of breakdown voltage V are joined in series. The capacitance and breakdown voltage of the capa-, uh, combination. क्या है बेटा अपने पास 3 कैपेसिटर हैं, ठीक है, of each of capacitance C and breakdown voltage V, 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 फिर क्या है, आर ज्वाइंड इन सीरीज। बेटा सीरीज में जोड़ा है इनको, तो क्या होगा, the capacitance and breakdown voltage of the combination. तो बेटा इसका कॉम्बिनेशन ये बनेगा, ये सी इक्विवेलेंट, और बेटा नेट वोल्टेज कितना हो जाएगा, V1 plus V2 plus V3। V net क्या हो जाएगा, V net क्या हो जाएगा, V1 plus V2 plus V3। Series में क्या होता है, पोटेंशियल इज डिस्ट्रीब्यूटेड। अभी पढ़ा था कि नहीं, पोटेंशियल इज डिस्ट्रीब्यूटेड। तो ये नेट पोटेंशियल V, V, V में बटा था, कितना हो गया, थ्री वी हो गया। बेटा कैपेसिटेंस की बात करें, 3 कैपेसिटर सी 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 है, तो ये कितना हो जाएगा, सी बटे थ्री और ये three V. So capacitance is C बटे three, potential is three V. C C C series में सी बटे three and potential is three V. चलो नेक्स्ट चलते हैं, parallel plate parallel combination of capacitor. तो बेटा पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होता है, सीरीज में आपने देखा क्यू सेम था, वी डिस्ट्रीब्यूट हुआ था, सीरीज में आपने देखा Q same था, V distribute हुआ था। अब पैरेलल में देखते हैं क्या होगा। अब बेटा पैरेलल में देखो ध्यान से, पैरेलल में क्या होता है बेटा, अगर आप ध्यान से देखो इस कैपेसिटर की ये प्लेट किससे लगी है, यहां से, और ये प्लेट किससे लगी है, यहां से। बेटा ये जो आपने बैटरी बनाई है इसका पोटेंशियल आपने बोला है V। एक काम कर सकते हैं बेटा, हम लोग बोल दें इस तरफ पोटेंशियल कितना है V और इस तरफ पोटेंशियल कितना है जीरो। अपने को तो पोटेंशियल डिफरेंस V चाहिए, तो इस तरफ पोटेंशियल V positive को और नेगेटिव को कितना पोटेंशियल दे दें, जीरो। दो प्लेट्स है ना बैटरी के, जो दो टर्मिनल्स हैं, बैटरी के दो टर्मिनल्स हैं, पोटेंशियल डिफरेंस V चाहिए, तो पॉजिटिव को दे दिया V, negative को जीरो। तो बेटा ध्यान से देखो ये प्लेट किससे जुड़ी है, V से जुड़ी है, तो इस पे पोटेंशियल हो गया V। ये प्लेट किससे जुड़ी है, जीरो से जुड़ी है, इस पे जीरो हो गया। ये प्लेट देखो किससे जुड़ी है, V से जुड़ी है, V। ये किससे जुड़ी है, जीरो से जुड़ी है, जीरो। ये प्लेट किससे जुड़ी है, V, और ये प्लेट किससे जुड़ी है, जीरो। तो तीनों पे क्या सेम होता है बेटा, V is same. Parallel combination में V same होता है। और बेटा और क्या होगा, Q is distributed. वहां पे V distributed था, यहां पे Q distributed होगा। Q is distributed, V same है और Q क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूटेड होगा। ठीक है, मान लो यहां से Q charge आया तो बेटा यहां डिवाइड हो जाएगा, इसमें चला गया Q3, इसमें चला गया Q2 और इसमें चला जाएगा कितना, Q1। सो Q distribute हो गया। जैसे इक्विवेलेंट में देखें बेटा, पोटेंशियल V है और यहां से चार्ज निकला Q। सो बेटा ये Q किसमें डिस्ट्रीब्यूट हो गया, Q1, Q2 और Q3 में। तो आप लिख सकते हो Q is equals to Q1 plus Q2 plus Q3। पिछली बार क्या था, V distribute हुआ था सीरीज में, V1 plus V2 plus V3। Parallel में क्या डिस्ट्रीब्यूट होता है बेटा, चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होता है। पोटेंशियल तो सब में क्या होता है, सेम। पैरेलल के अंदर पोटेंशियल तो क्या होता है, सब में सेम होता है। चार्ज क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूट Q1, Q2 और Q3 में हो जाता है। बेटा इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस की बात करें हम लोग तो पैरेलल में इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस, जैसे उधर हमने C equivalent लिखा, कितना होता है, C1 plus C2 plus C3। चाहे तो इस चीज को हम लोग देख भी सकते हैं बेटा, इसी से देखेंगे। Q is equals to Q1 plus Q2 plus Q3 लिखा है। यहां से बेटा देखो Q जा रहा है इसमें, C equivalent और V, तो Q is equals to C equivalent into V। इस कैपेसिटर की बात करें, इसका इक्वल कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर की बात करें, इसका कैपेसिटेंस है C equivalent, इसमें चार्ज है Q, potential difference V। Q1 की बात करें बेटा, ये C1 into V हो जाएगा, Q2 की बात करें बेटा, C2 into V हो जाएगा और Q3 C3 into V, V V V cancel, C equivalent is C1 plus C2 plus C3। तो उल्टी कहानी है एकदम, पैरेलल में C1 plus C2 plus C3 है और सीरीज में 1 by C equivalent is equals to 1 by C1 1 by C2 plus 1 by C3 है। क्लियर? वोल्टेज सेम क्यों होता है, दिखा तो दिया, क्योंकि सेम टर्मिनल से कनेक्टेड है इसलिए सेम होता है। ठीक, चलो special case, if n capacitor of equal capacitance C are connected in parallel, अगर n capacitor connected है पैरेलल में तो बेटा ऐड होना है ना, पैरेलल में ऐड होता है C1 plus C2 plus C3 है ना। ऐसे मान लो n है, C1 plus C2, तो C C C C C C C सब है, सब जुड़ेंगे बेटा, तो टोटल कैपेसिटेंस कितना हो जाएगा, n times of C हो जाएगा। और ये किसमें है, पैरेलल में। और बेटा सीरीज में क्या था, C by N हो गया था। ठीक है, तो सीरीज में n गुना कम हो जाता है, पैरेलल में n गुना बढ़ जाता है। सवाल देखते हैं, चलो 2 3 5 और 4 वोल्ट, फाइंड सी इक्विवेलेंट। तो बेटा ये कितना है, यहाँ पे इसको दिया है 2 माइक्रोफेरेड, इसको दिया है 3 माइक्रोफेरेड, इसको दिया है 5 माइक्रोफेरेड और नीचे बैटरी को दिया है 4 वोल्ट। तो पहले क्या पूछा है हमसे, सी इक्विवेलेंट। तो बेटा तीनों पैरेलल हैं, तो C equivalent is C one plus C two plus C three, तो जोड़ दो 2 3 5 5 10, तो 10 माइक्रोफेरेड हो गया। दूसरा चीज क्या पूछा है बेटा, Q released from the cell, यहां से कितना चार्ज निकला। तो बेटा सेल क्या देखती है, सी इक्विवेलेंट को देखती है, सी इक्विवेलेंट कितना है 10, तो सेल को ये सब नहीं दिख रहा है ना, सेल कितना है 4 वोल्ट की। सेल को ऊपर सिर्फ एक कैपेसिटर दिख रहा है, कौन सा, सी इक्विवेलेंट दिखता है सेल को सिर्फ, सेल को सिर्फ सी इक्विवेलेंट दिखता है, इतने सारे कैपेसिटर दिखाई नहीं पड़ते। सेल सिर्फ इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस या इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस को ही देखती है। तो, आ, हम्म, ये कितना हो गया 4 वोल्ट और ऊपर कितना हो गया बेटा 10 माइक्रोफेरेड। तो बेटा यहां से Q कितना हो जाएगा, C equivalent into V, C equivalent कितना है 10 इंटू 4, तो कितना हो गया 40 माइक्रो कूलम। सेल से कितना चार्ज निकला 40 माइक्रो कूलम। फिर क्या है बेटा, Q on each capacitor, एक एक पे कितना गया वो चलो बाद में देखते हैं, पहले फोर्थ पार्ट करते हैं। V in each capacitor, ये पहले हो जाएगा बेटा, V in each capacitor, बेटा ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है, ध्यान से देखो, इस अगर ये 4 वोल्ट लिखा है तो मैं यहां पे चाहूं तो 4 लिख दूं और यहां पे चाहूं तो 0 लिख दूं, है ना। पॉजिटिव टर्मिनल को 4 लिख दिया मैंने और नेगेटिव को चाहूं तो 0 लिख सकता हूं। यस और no? Yes I can do that.
पॉजिटिव को मैंने चार लिख दिया और नेगेटिव को मैंने जीरो लिख दिया। तो बेटा ये देखो किससे कनेक्टेड है, चार, और ये किससे कनेक्टेड है, जीरो। ये भी चार और इधर जीरो, ये भी चार और इधर जीरो। तो बेटा V across each capacitor कितना है, V in each capacitor same है क्योंकि पैरेलल कॉम्बिनेशन है, इसमें V same होता है, तो कितना है चार वोल्ट। थर्ड है बेटा Q की बारी, Q in each capacitor. तो बेटा इसमें V पता है आपको, C पता है, तो आप Q निकाल सकते हो। Q का फॉर्मूला क्या है, Q is equals to C V। तो अलग अलग में लगा दो बेटा, इसमें C V two four ज़ा एट, टू फोर ज़ा एट, एट माइक्रोकूलम। इसमें बेटा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो इसमें हो गया ट्वेल्व माइक्रोकूलम। इसमें बेटा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो इसमें हो जाएगा आपका ट्वेंटी माइक्रोकूलम। टोटल निकला है चालीस, बट गया आठ बारह बीस में, आठ बारह बीस, तो आठ बारह हो गया बीस और बीस चालीस, सही तो है। Q is equals to C V, C कितना है दो, V कितना है चार, दो चार आठ माइक्रोकूलम। ये बेटा C V three four ज़ा ट्वेल्व माइक्रोकूलम और ये बेटा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी माइक्रोकूलम। देखो चालीस गया था, आठ बारह बीस में बढ़ गया, तो बेटा Q कितना हो जाएगा आठ माइक्रोकूलम कॉमा बारह माइक्रोकूलम कॉमा बीस माइक्रोकूलम। बोलो क्लियर है? यही चालीस है, यही डिस्ट्रीब्यूट हुआ आठ बारह और बीस में। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। क्या है, find the equivalent capacitance between points A and B. Find equivalent capacitance between, एक बच्चा क्या है कितने इजी रहते हैं क्वेश्चन NEET में, फिर भी बेटा सिलेक्शन तो इतने का ही होता है ना, <laughs> कट ऑफ भी तो हाई होता है, बहुत हाई रहता है कट ऑफ। तो क्या है, find equivalent capacitance between A and B. तो ए और बी के बीच का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालना है बेटा। चलो तो ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालना है, इनके बीच में एक इमेजिनरी बैटरी लगा लो, थोड़ा शायद आसान हो जाए। वैसे तो ये क्रैश कोर्स है और मैक्सिमम बच्चे पेपर देने जा रहे हैं तो ये सब चीज़ें तो कर लेंगे जहां तक मुझे पता है। ऐसा तो बहुत ही ऐसा कुछ इसमें बताना नहीं है, सब टेंथ क्लास से करते आ रहे हो। ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट, तो बेटा यहाँ से देखो इन दोनों में सेम चार्ज जाएगा, ये दोनों सबको दिखाई पड़ रहे होंगे सीरीज में। ए से चले है ना, यहाँ से मान लो बैटरी है ये भी, यहाँ से क्यू चार्ज निकला कुछ है ना, ये बैटरी है वी वोल्ट की, और यहाँ से कोई क्यू चार्ज निकला तो क्यू चार्ज यहाँ आके डिवाइड होगा, कुछ इसमें गया, कुछ इसमें, कुछ इसमें, तो जो इसमें गया वही इसमें, यानी चार्ज सेम है दोनों सीरीज में। तो बेटा सिक्स और सिक्स सीरीज में कितना बन जाएंगे, सीरीज में छह और छह, सीरीज में छह और छह क्या हो जाएगा सिक्स बाई टू है ना, सीरीज में छह और छह तो बेटा सी इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, छह बाई टू कितना हो गया, तीन। तो इन दोनों को हटा के तीन लगा लेंगे, तो फिर बेटा तीन और तीन किसमें दिख रहे होंगे, पैरेलल में, राइट। जब इन दोनों को हटा के, इन दोनों को हटा के आप तीन लगाओगे, है ना, छह और छह सीरीज में कितना हो गया, तीन, छह बाई दो। फिर तीन और तीन पैरेलल में, बेटा तीन और तीन पैरेलल में कितना हो जाएगा, तीन और तीन पैरेलल में कितना हो जाएगा, ऐड हो जाएँगे, तो कितना हो गया, छह हो गया। फिर यहाँ पे छह आ गया, फिर छह और छह फिर से सीरीज में, देखो ये छह हो जाएगा, छह और छह फिर से सीरीज में, तो बेटा छह और छह सीरीज में कितना हो जाएगा, छह बाई दो, तीन हो गया। तो बेटा ये दोनों हटके तीन आ गए। फिर तीन और दो पैरेलल में, तीन और दो पैरेलल में बेटा कितना हो जाएगा, तीन प्लस दो, आंसर क्या आ गया, पांच। फाइनल आंसर होगा पांच। बोलो क्लियर है सभी का? B B B B B B B, पांच। क्लियर? सबसे पहले ये दोनों सीरीज में, छह और छह सीरीज में, छह बटे दो तीन, फिर इनको हटा के तीन लगाया, तीन और तीन पैरेलल में कितना हो गया, छह, फिर छह और छह सीरीज में तीन, फिर तीन और दो पैरेलल में पांच। सभी का क्लियर है? यस। नेक्स्ट ये देखो, find equivalent capacitance across points A and B. तो ये अपना ए पॉइंट है, ये अपना बी पॉइंट है, इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालना है। चलो ध्यान से देखो बेटा, अपन यहां से मान लो कोई चार्ज भेजे, है ना, इनके बीच में बैटरी कनेक्ट कर लो, इमेजिनरी, ए और बी के बीच में एक इमेजिनरी बैटरी कनेक्ट कर लो। यहां से चार्ज क्यू निकाल दो, ये गया क्यू चार्ज है ना, पॉजिटिव से चार्ज क्यू, फिर यहाँ कुछ डिवाइड होगा चार्ज, फिर यहाँ पहुंच के भी डिवाइड हुआ चार्ज, है ना, यहाँ चार्ज आया डिवाइड हुआ, कुछ इधर गया कुछ इधर, फिर यहाँ पहुंचा कुछ इधर गया कुछ इधर। बेटा अब जो इसमें गया वही इसमें जाएगा, वही इसमें, है ना, जो चार्ज इसमें जाएगा वही चार्ज इसमें, वही इसमें, यानी ये तीनों किसमें हो गए, सीरीज में हो गए। तो पीछे सबसे पहले आपको नाइन कॉमा नाइन कॉमा नाइन किसमें है, सीरीज में। तो बेटा सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, सी बाई एन, है ना, सीरीज में इक्वल होते हैं तो सी बाई एन यानी नाइन और तीन बार, तो नाइन बाई तीन कितना आया, तीन। बेटा सीरीज में अगर सी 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 है और एन टाइम्स अपीयर हो रहा है तो इक्विवेलेंट क्या पढ़ा है हमने, सी बाई एन पढ़ा है। तो नाइन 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 तीन बार, तो नौ बटे तीन कितना हो गया, तीन। तो ये तीनों हटा के हमने क्या लगा लिया, तीन। फिर बेटा तीन और छह पैरेलल में हो जाएंगे, थ्री कॉमा सिक्स किसमें हो गए, पैरेलल में हो गए। तो बेटा इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, तीन प्लस छह कितना, नौ, नौ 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 हटाया तीन, तीन और छह पैरेलल में नौ। फिर नौ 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 किसमें हो गए, सीरीज में, है ना, फिर नौ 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 सीरीज में, तो बेटा सी इक्विवेलेंट फिर कितना हो जाएगा, नौ बटे तीन कितना हो गया तीन, फिर तीन और छह फिर पैरेलल में हो गए, फिर नौ, फिर नौ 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 सीरीज में, फिर तीन। So final answer will be three. बोलो क्लियर है सभी को? आ गया? यहां तक अपन पहुंचे हैं, नौ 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 का तीन, फिर तीन और छह पैरेलल में नौ, फिर नौ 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 का तीन, फिर तीन और छह पैरेलल में, फिर से तीन और छह पैरेलल में, तो फिर से सी इक्विवेलेंट कितना हो गया नौ, फिर इसका नौ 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 सीरीज में। क्लियर है सभी का? तीन आ गया है, और एक्सप्लेनेशन की जरूरत तो नहीं है इसमें। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बेटा 2003 क्या पूछा है? Three CAPACITORS each of capacity 4 microfarad are to be connected in such a way that the effective capacitance is 6 microfarad. This can be done by, अपने पास तीन कैपेसिटर हैं बेटा 4 माइक्रोफैरेड के, और उनको ऐसा कनेक्ट करना है, three CAPACITORS each of capacity 4 microfarad, अपने पास तीन कैपेसिटर हैं 4 माइक्रोफैरेड के, और इनको ऐसा कनेक्ट करना है such in such a way that the effective capacitance is 6 microfarad. C equivalent किसी तरह से 6 आ जाए, कुछ ऐसा जादू करना है। क्या किया जाए बेटा? 4 4 4, नहीं इससे तो काम नहीं बनेगा। सी इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा? 4 4 4 का 4/3, गलत हो गया। पैरेलल में लगाने से भी फायदा नहीं होगा, 4 4 4 ये भी फायदेमंद नहीं है। ये सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा? 4 प्लस 4 प्लस 4, इससे भी नहीं काम बना। और क्या किया जाए? तीनों सीरीज में देख लिया, तीनों पैरेलल, अब दो सीरीज और एक पैरेलल ये ट्राई कर लेंगे। और एक और क्या ट्राई कर सकते हो बेटा, दो पैरेलल के साथ एक सीरीज, यही सब तो कर सकते हो, यही तो तरीके हैं बेटा निकालने के, है ना। पहले तीनों सीरीज में ट्राई किया, नहीं बना काम, तीनों पैरेलल में ट्राई किया, नहीं बना काम, 4 4 8 4 12, दो सीरीज एक पैरेलल या दो पैरेलल एक सीरीज। आओ ये देख लेते हैं। 4 और 4 बेटा सीरीज में कितना हो जाएगा? 2, और 2 और 4 पैरेलल में कितना हो गया? 6, बन गया काम। 4 और 4 सीरीज में बेटा, 4 और 4 सीरीज में 2 हो जाएंगे, 2 और 4 पैरेलल में बेटा कितना हो गया? 6, बन गया काम। सो, दो किस में रहेंगे सीरीज में, उनके साथ एक पैरेलल में, connecting 2 in series and 1 in parallel. C clear है? क्लियर है? क्लियर सभी को क्लियर है यहाँ पे?
क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं, है ना। चार और चार सीरीज में बेटा कितना हो जाएगा सी इक्विवेलेंट, चार बाई दो, है ना, तो कितना हो गया दो। फिर दो और दो पैरेलल, दो और चार पैरेलल में, चार प्लस दो छह। आगे बढ़ते हैं बेटा, चौदह क्वेश्चन, फोर्टीन क्वेश्चन, दो हजार सात। क्या पूछा दो हज़ार सात में? Two condensers, one of capacity C and other of capacity C by two are connected to a V volt battery as shown in the figure. The work done in charging fully both the condensers. क्या बोल रहा है? Work done in charging fully both the condensers, दोनों को फुल्ली चार्ज करने का मतलब, मतलब दोनों पे पोटेंशियल क्या आ जाए, वी आ जाए। तो बेटा सी और सी बाई टू किसमें दिख रहे हैं आपको? सी और सी बाई टू पैरेलल में दिख ही रहे होंगे, सीरीज में तो नहीं दिख रहे हैं ना बेटा। इसके ऊपर भी कितना पोटेंशियल दिखेगा, देखो V V V V V zero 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 zero, V V V V V zero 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 zero. तो बेटा पैरेलल में हो गए, सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, C plus C by two कितना हो गया, two plus C three C by two, है ना। और बेटा पोटेंशियल दोनों को कितना मिलेगा, वी का मिलेगा। ये सी इक्विवेलेंट हो गया three C by two, potential कितना मिल रहा है, वी। अब क्या बोल रहा है, वर्क डन इन चार्जिंग। तो बेटा work done in charging is equals to electric potential energy जो इसमें स्टोर्ड हो जाएगी चार्ज होने के बाद। So work done is equals to electrical energy that is stored after charging, charging fully both the condensers. तो बोथ को मैंने एक साथ ले लिया कॉम्बिनेशन, तो कितना हो जाएगा, half C equivalent into V square. So half into three C by two into V square, तो थ्री सी वी स्क्वायर बटे four. So three C V square बटे फोर, ऑप्शन सी। बोलो आ गया थ्री सी वी स्क्वायर बटे फोर। क्लियर। नेक्स्ट दो हजार दस क्या है, क्या है? A series combination of N1 capacitors, each of value C1 is charged by a source of potential difference 4 volt. क्या है? A series combination of N1 capacitors, a series combination of N1 capacitors, each of value, यहीं लिख लेते हैं। A series combination of N1 capacitors, each of value C1, कितने हैं? N1 capacitors is charged by a source of potential difference 4 volt. ठीक है। When another parallel combination of N2 capacitors each of value C2 is charged by a source of potential difference V. When another parallel combination of N2 capacitors each of value C2, कितने हैं बेटा? N2 CAPACITORS हैं और C2, C2, C2 और C2 है। The value of C2, हाँ नहीं, नहीं, when another parallel combination of N2 CAPACITORS each of value C2 is charged by a source of potential difference V। तो बेटा ये किससे चार्ज्ड है? By a source of potential difference V। अब क्या है? When another parallel combination of N2 CAPACITORS each of value C2 is charged by a source of potential difference V, it has the same total energy stored in it as the अब सही है, अब सही है, अब ठीक है, अब ठीक है, चलो, है ना। तो बेटा C one, C one, C one हमने एन, एन वन CAPACITORS लगाए चार वोल्ट से, इक्विवेलेंट कितना हो गया C one by N. C two, C two, C two कितने लगाए, एन टू लगाए वी वोल्ट से, तो सी इक्विवेलेंट कितना हो गया N two into C two हो जाएगा, है ना, C two plus C two plus C two C two. फिर क्या बोला है, दोनों की क्या है, it has the same total energy stored in it as the first combination, तो टोटल एनर्जी सेम है, तो U one is equals to U two कर दिया, हाफ सी इक्विवेलेंट वी का स्क्वायर, हाफ सी इक्विवेलेंट वी का स्क्वायर, है ना। सी इक्विवेलेंट कितना है इसका, C one by N one, और वी कितना है चार वोल्ट का स्क्वायर, और इसका हाफ सी इक्विवेलेंट कितना है बेटा इसका, N two into C two, और वी तो वी है, हो गया। Half half cancel, C one by N one, इसका चार इसका स्क्वायर सोलह, वी स्क्वायर से V square cancel, N two C two, C two is equal to ये। बोलो क्लियर है, बोलो क्लियर, क्लियर। चलो दो हज़ार दस का सवाल एक बार फिर से ले लेते हैं। सभी लोग बोल रहे हैं कि भैया आवाज नहीं आई थी उस समय, है ना, तो कच्ची हो रही है, कच्ची हो रही है, उस टाइम की बात नहीं मानी जाएगी, तो बिल्कुल एक बार फिर से इसको ले लेते हैं। चलिए एक बार और ले लेते हैं। क्या है, a series combination of N one CAPACITORS each of value C one is charged by a source of potential difference four volt. A series combination of N one CAPACITORS is charged by a source of potential difference चार वोल्ट, तो हमने चार वोल्ट लगा दिया source of potential difference. Series combination किसका है बेटा, एन वन CAPACITORS का है, ईच ऑफ वैल्यू सी वन, तो बेटा सी वन, सी वन, अरे sorry, each of value C one है, तो C one, C one, C one, C one. फिर क्या है, when another parallel combination of N two CAPACITORS each of value C two, अब एन टू CAPACITORS हैं, कितने हैं? N2 CAPACITORS, each of value C2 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 C2, N2 CAPACITORS each of value C2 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 C2, ठीक है। अच्छा हाँ, is charged by a source of potential difference V, is charged by a source of potential difference V, है ना। It has the same total energy stored in it as the first combination has, यानी पहले कॉम्बिनेशन की total energy is equals to दूसरे कॉम्बिनेशन की टोटल एनर्जी, यही तो बोल रहा है, है ना। When another parallel combination of N2 CAPACITORS each of value C2 is charged by a source of potential difference V, it has the same total energy stored in it as the first combination has. तो दोनों की टोटल एनर्जी क्या है? सेम है। तो हमने कहा U1 is equals to U2 कर देते हैं। तो बेटा U1 क्या होगा? हाफ पहले वाले का C इक्विवेलेंट इंटू पहले वाले के V का स्क्वायर, और ये हाफ दूसरे वाले का C इक्विवेलेंट और दूसरे वाले का V स्क्वायर है। ये वैल्यू 1 1 के लिए, ये वैल्यू 2 2 के लिए। तो बेटा आओ, इसका C इक्विवेलेंट कितना होगा? C1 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 N1 times, तो C1 by N1। तो बेटा कितना हो गया? Half into C1 by N1। और पोटेंशियल कितना है बेटा इसमें? 4 वोल्ट है, तो 4 वोल्ट का स्क्वायर कर देंगे। इस तरफ बेटा हाफ सी इक्विवेलेंट, दूसरे वाले का C equivalent C2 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 कितनी बार? N2 बार, तो कितना हो जाएगा? N2 टाइम्स ऑफ C2, है ना। C2 plus C2 plus C2 plus C2 कितनी बार? N2 बार, तो N2 टाइम्स ऑफ C2। और पोटेंशियल कितना है? V है, तो V स्क्वायर। यहां से half half cancel, C1 into सोलह V square by N one is equals to N two into C two into V square से V स्क्वायर कैंसिल, यहां से C two is equals to सोलह C one upon N one N two. यही चाहिए था हमें। The value of C2 in terms of C1 is, the value of C2 in terms of C1 सोलह C1 upon N1 N2। Clear है अब? सोलह C1 upon N1 N2। Clear? आगे बढ़ जाएं अब, चलो आगे बढ़ते हैं। Next, in the given circuit the charge of 4 microfarad capacitor will be, किसका चार्ज पूछा है? 4 माइक्रोफैरेड कैपेसिटर, इस पे पूछा है कितना चार्ज आएगा। The charge on 4 microfarad capacitor will be. आओ बेटा देखते हैं इसको कैसे कर सकते हैं।
The charge on 4 microfarad capacitor will be. कैसे किया जाए, कैसे किया जाए बेटा? एक चीज देखो, ये 10 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस इसको भी मिलेगा और 10 वोल्ट का इसको भी मिलेगा, है ना। बात समझो कि अगर ये 10 वोल्ट है, मैं इधर 10 लिख लूं, इधर 0, है ना, 10 वोल्ट है, इधर 10, इधर 0, तो बेटा इधर कितना मिला 10 और यहां कितना मिला 0। नहीं समझे भैया, 10 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस, ये दोनों तो पैरेलल कॉम्बिनेशन है ना, मतलब ये पूरा और ये पूरा पैरेलल है कि नहीं है? बिल्कुल है। तो 10 वोल्ट इसको भी मिल रहा है और 10 वोल्ट इसको भी मिल रहा है। इधर प्लस इधर माइनस ले लें, अगर हम इधर 10 वोल्ट लें इधर 0 लें, तो यहाँ पे भी कितना हो गया 10, यहाँ पे भी कितना हो गया 10 वोल्ट, और ये 0 है तो यहाँ पे 0, यहाँ पे 0। तो बेटा इस कॉम्बिनेशन के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है 10 वोल्ट। यहाँ क्या है 4 1 5, राइट, यहाँ क्या है 4 1 5, है ना, 1 5 4, है ना। और पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, यहाँ पे 10 वोल्ट मिल रहा है, यहाँ पे 0 वोल्ट। बेटा इन सारे CAPACITORS का अगर हम कॉम्बिनेशन बनाएं तो 1 और 5 पैरेलल में 6 हो जाएंगे, 6 और 4 सीरीज में हो जाएंगे, है ना। तो 6 और 4 सीरीज में बेटा हो गए, 6 और 4 सीरीज में, तो बेटा इक्विवेलेंट निकाला जा सकता है बहुत आसानी से। इक्विवेलेंट कितना होगा 6 और 4 का, सी इक्विवेलेंट हो जाएगा C one into C two upon C one plus C two, तो फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर और फोर और सिक्स टेन, टू पॉइंट फोर हो गया, टू पॉइंट फोर हो गया। तो बेटा ये 2.4 माइक्रोफेरेड हो जाएगा इनका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस। यहाँ पे 10 वोल्ट, यहाँ पे 0 वोल्ट। अब बेटा कितना चार्ज फ्लो करेगा, ये C है, ये V है, Q is equals to C into V, so 2.4 into 10, तो बेटा कितना हो जाएगा 24 माइक्रो कूलम। तो 24 माइक्रो कूलम चार्ज यहां से निकलेगा, कहां से, यहां से निकलेगा। अब बेटा जो 24 माइक्रो कूलम इसमें गया वही इन दोनों में जाएगा, वही इसमें जाएगा, पर इसमें इसमें अलग अलग जाएगा, पर पूछा तो खैर 4 में ही है, तो 24 आंसर हो जाएगा। बोलो 24 माइक्रो कूलम यहां से कितना निकलेगा 24। अब देखो यहां से 24 निकला तो इसमें तो 24 जाएगा, इन दोनों में भी 24 24 सीरीज में है, इसमें भी 24, पर इन दोनों में 24 24 नहीं जाएगा, इसमें अलग अलग जाएगा। क्लियर है? सो 24 microcoulomb will be the answer. अब यहीं पे मैं आपसे पूछूं, find Q on 1 microfarad and 5 microfarad. चलो अब बताओ 1 माइक्रोफेरेड और 5 माइक्रोफेरेड पे भी क्यू बताओ। फाइंड क्यू ऑन, है ना, ये जो 24 निकला ये इसमें गया, इसमें, इसमें गया, इसमें गया 24 और इसमें 24 डिवाइड हो गया। अब बताओ अब बताओ C is equals to Q V क्यों नहीं, क्योंकि डायरेक्ट C is, ये कौन बताया तुमको, <laughs> पता नहीं क्या बोल रहा है, कह रहा है C is equals to Q V. अब बताओ, अब बताओ इसमें बताओ 1 और 5 में अगर मुझे निकालना हो, 1 और 5 में मुझे अगर निकालना हो, यहीं पे मैं सवाल बना दूं, question find Q in 1 microfarad and 5 microfarad, ये बताओ। तो बेटा हम यहां तक समझ गए हैं कि यहां कितना आया था 10 वोल्ट और यहां कितना आया था 0 वोल्ट, है ना। तो अपनी यहां तक बात हो गई है, ठीक है। अपने को पता है यहां से कितना चार्ज आ रहा है, 24 माइक्रोकूलम आ रहा है। यहां से कितना जा रहा है, 24 माइक्रोकूलम। तो इसमें तो 24 माइक्रोकूलम लगा दिया। अब बेटा 24 माइक्रोकूलम यहां पे तो डिवाइड होगा ना दो में, पैरेलल में क्या होता है, चार्ज इज डिस्ट्रीब्यूटेड। तो 24 माइक्रोकूलम यहां पे आके दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो अब कितना आएगा बेटा, इन दोनों में कितना कितना जाएगा, हम्म, हम्म, हम्म। 1 और 5 का बेटा इनका इक्विवेलेंट बनाते हैं, 1 और 5 का इक्विवेलेंट क्या होगा, 6, पैरेलल में है ना, राइट। तो इक्विवेलेंट हो गया 6 माइक्रोफेरेड और इसमें चार्ज कितना आ रहा है, 24 माइक्रोकूलम, है ना। तो बेटा ये चार्ज है, ये कैपेसिटेंस है, तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, Q by C, Q है 24, C है 6, कितना हुआ 4 वोल्ट। अब बेटा 4 वोल्ट इसमें हुआ तो पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है, तो यहां पे भी 4 वोल्ट, यहां पे भी 4 वोल्ट। अब बेटा आप चार्ज निकाल सकते हो, 1 into four, four microcoulomb, five into four, twenty microcoulomb, 20 और 4, 24 माइक्रोकूलम। बोलो क्लियर है? यही तरीका ही है, क्लियर। यहां से 24 आया, मैंने कहा इनका कॉम्बिनेशन देख लेते हैं, तो 1 और 6 का, 1 और 5 का, सॉरी, सी इक्विवेलेंट कितना आया 6 माइक्रोफेरेड, और चार्ज कितना आ रहा है इसमें 24 माइक्रोकूलम। तो यहां पोटेंशियल कितना हो जाएगा Q by C, तो 24 बटे 6 कितना हो गया 4 वोल्ट। तो इसमें 4 वोल्ट है तो एक एक में भी 4 वोल्ट 4 वोल्ट होगा, है ना। पैरेलल में वही पोटेंशियल डिफरेंस होता है जो इक्विवेलेंट में होता है, 4 वोल्ट 4 वोल्ट। अब बेटा यहां पे चार्ज कितना होगा, 4 वोल्ट 1 माइक्रोफेरेड और नीचे 4 वोल्ट 5 माइक्रोफेरेड। तो बेटा यहां चार्ज कितना होगा, C into V, four one जा फोर, चार माइक्रोकूलम, और यहां चार्ज कितना होगा, C इंटू we, चार इंटू पांच कितना हो गया 20 माइक्रोकूलम।
20 माइक्रोकूलम। तो इसमें 4, इसमें 20, टोटल कितना हो गया 24। 2005। इस क्वेश्चन के बाद ब्रेक दे दूँगा, चलो हाँ इसके बाद ब्रेक पक्का। ये एक क्वेश्चन कर लो फिर ब्रेक। हाँ इस सवाल के बाद ब्रेक है ना, एक सवाल कर लो यार बस, इसके बाद break. A network of four CAPACITORS of capacities equals to C1 is equals to C, C2 is 2C, C3 is 3C, C4 is 4C are connected to a battery as shown in the figure. The ratio of the charge on C2 is to C4. क्या बोल रहा है बेटा? C1 की वैल्यू C है, C2 की वैल्यू 2C, C3 की वैल्यू 3C, C4 की वैल्यू 4C। अच्छा, the ratio of charge on C2 and C4। अच्छा बेटा ये बोल रहा है ये वैल्यू है आपकी C, ये है 2C, ये है 3C और ये है 4C। और क्या मांग रहा है? The ratio of charge on C2 is to C4। बेटा इस पे जो चार्ज है अपॉन इसके चार्ज का रेशियो मांग रहा है, ठीक है। C2 is to C4 के चार्ज का रेशियो है ना, ratio of Q on C2 to C4 ये मांग रहा है हमसे। चलो बेटा ध्यान से देखो, ये V वोल्ट लगा है तो एक ये हो गया, एक पूरा ये सेट हो गया, तो ये पूरा सेट इसके साथ किसमें है? पैरेलल में है। अगर आप ध्यान से देखो यहाँ पे V लिखा हुआ है, इधर जीरो इधर V लिख दूँ तो ये जीरो हो गया और ये पूरा V हो गया। तो ये चार कूलम लगा है V और जीरो के बीच में, और ये तीनों भी लगे हैं V और जीरो के बीच में, है ना। तो चार कूलम लगा है, चार कूलम कह रहा है, चार फोर सी लगा है जीरो और V के बीच में, है ना। सी फोर जो है फोर सी, ये कहां पे लगा है? जीरो और V के बीच में। तो बेटा इसके ऊपर तो चार्ज तुरंत निकल आएगा, Q is equals to C V, है ना। Charge on the fourth Q four कितना हो जाएगा? C four into V। Potential कितना है? नहीं समझ रहे भाई, अगर ध्यान से देखो तो ये नीचे वाला फोर सी किस पे लगा है? जीरो और वी के बीच में, तो इस पे चार्ज सीधा सीधा निकाल दो बेटा। इस पे चार्ज कितना हो जाएगा? C इंटू वी, है ना, C into V, so four C V, ये हो गया इस पे चार्ज। अब बात करते हैं बेटा ये पूरी कहानी की।
ये तीनों जो हैं, है ना, ये तीनों कैसे लगे हैं बेटा, ये कितना है थ्री सी, ये कितना है टू सी और ये कितना है सी। और ये तीनों बेटा किससे कनेक्टेड है, जीरो और वी से, राइट, यहाँ जीरो यहाँ वी। तो ये तीनों किसमें दिख रहे हैं बेटा, सीरीज में दिख रहे हैं, राइट। ये तीनों किसमें दिखाई पड़ रहे हैं, सीरीज में दिखाई पड़ रहे हैं, है ना, थ्री सी, टू सी और सी, ये तीनों सीरीज में है। तो सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा बेटा इसका, सीरीज में है, one by C equivalent is equals to one by three C plus one by two C plus one by C. तो बेटा एलसीएम हो जाएगा इसका सिक्स सी, थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे टू से, टू को मल्टीप्लाई थ्री से और सी को सिक्स से, दो तीन पाँच छः ग्यारह, ग्यारह बटे छः सी, वन बाई सी इक्विवेलेंट। तो सी इक्विवेलेंट हो जाएगा बेटा छः बटे ग्यारह सी, राइट, छः बटे ग्यारह सी, ये हो गया इसका सी इक्विवेलेंट। तो बेटा जीरो और वी और ये छह बटे ग्यारह सी आ रहा है टोटल, ठीक है। तो बेटा चार्ज कितना हो जाएगा, Q is equals to C V, तो छह बटे ग्यारह सी वी। अब जो चार्ज बेटा इसमें जाएगा वही चार्ज इसमें, वही चार्ज इसमें। सो Q2 पे कितना चार्ज हो गया बेटा, छह बटे ग्यारह सी वी, है ना बेटा। इन तीनों का इक्विवेलेंट निकाला मैंने, इन तीनों का इक्विवेलेंट निकाला, थ्री सी, टू सी और सी का, तीनों किसमें दिख रहे हैं, सीरीज में दिखाई पड़ रहे हैं। तो one by three C, one by two C, one by C, six C हो गया। थ्री के लिए टू से मल्टीप्लाई, टू के लिए थ्री से और सी के लिए सिक्स से, दो तीन पाँच छः ग्यारह बटे छः। तो सी इक्विवेलेंट हो गया छः बटे ग्यारह। अच्छा ठीक है। फिर हमने कहा क्यू कितना होगा, सी इक्विवेलेंट डाल दिया, क्यू हो गया सी इंटू वी, तो छः बटे ग्यारह इंटू सी वी, चलो ये भी ठीक है। अब जो चार्ज बेटा यहां से इसमें गया इक्विवेलेंट में, वही एक एक में जाएगा। अपने को क्या चाहिए, ratio of charge on C two is to C four, C two is to C four, C two पे कितना दिख रहा है बेटा, C two is to C four, C two पे है छह बटे ग्यारह, सो क्यू टू कितना है अपना छह बटे ग्यारह सी वी, और क्यू फोर कितना आ रहा है फोर सी वी। तो बेटा क्यू टू बटे क्यू फोर, तो छह बटे ग्यारह बटे चार, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, ठीक है। अब लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद स्टार्ट करते हैं आगे की कहानी।
मिलते हैं बारह मिनट बाद।
बड़ी ही <clears throat> आवाज जा रही है कि नहीं पहले देख लूं, बड़ी ही अद्भुत बात सामने आई है अभी, मैं आप लोग से शेयर करना चाहूंगा। अभी मैंने एक बहुत ही प्यारा कमेंट पढ़ा है, वो कमेंट ये कह रहा है कि सर ब्रेक में ना, वो कमेंट ये बोल रहा है, हाँ तो एक बड़ा अद्भुत सा कमेंट आया जो कि कह रहा है सर ब्रेक में मोटिवेट किया करो। अब लग रहा है यार मतलब फिर वो ब्रेक कैसा हुआ यार अगर उसमें मैं मोटिवेट कर रहा हूँ, ब्रेक इसीलिए तो लिया जा रहा है। कह रहा है ब्रेक में मोटिवेट किया करिए। कुछ दिन बाद कमेंट आएगा सर, सर चीयर लीडर्स कहाँ है सर, सर चीयर लीडर कहाँ है सर, ब्रेक में चीयर लीडर होनी चाहिए सर, ऐसे नहीं चलेगा है सर। ब्रेक में यहाँ पे एक शो होना चाहिए, एक डांस परफॉर्मेंस होना चाहिए ब्रेक के बीच में, है ना, कि उधर ब्रेक हो यहाँ पे डांस परफॉर्मेंस चालू हो जाए, दिल में मेरे है दर्द डिस्को, यहाँ पे बढ़िया डांस परफॉर्मेंस चल रहा हो। ऐसा सर ऐसे थोड़ी ना ब्रेक है सर। एक काम करेंगे ना, ब्रेक में अब हम लोग बैचेस के ऐड चला देंगे, है ना, ये सही है। या हम लोग वो चला देंगे, आया नया उजाला चार बूंदों वाला, है ना। तो चलो आओ, अब देखो बेटा, अब क्या है कहानी। Find equivalent capacitance between A and B. इस तरह क्वेश्चन देखे हैं तुमने जीवन में, देख रखे होंगे definitely. Find equivalent capacitance between A and B, तो इसको बेटा पोटेंशियल मेथड से करेंगे। आ जाओ, बिटवीन ए एंड बी, ठीक है बेटा। एक बात समझ लो, एक बात समझ लो, एक बात समझ लो, पोटेंशियल मेथड, ठीक है बेटा। मान लो एक वायर से दो पॉइंट कनेक्टेड हैं, एक वायर से दो पॉइंट कनेक्टेड हैं, है ना, एक वायर से दो पॉइंट कनेक्टेड हैं, वन और टू, और इनके बीच में कोई सर्किट एलिमेंट नहीं है, ठीक है। So potential at one will be equal to potential at two, ठीक है। अगर इनके बीच में कोई सर्किट एलिमेंट नहीं है, सर्किट एलिमेंट बोले तो इनके बीच में कोई रेजिस्टेंस, इनके बीच में कोई कैपेसिटेंस, इनके बीच में कोई बैटरी, है ना, इनके बीच में कोई इंडक्टेंस, कुछ भी नहीं है बेटा, तो क्या होगा, पोटेंशियल दोनों पॉइंट का सेम होगा। आ जाओ, अब देखो तीन कैपेसिटर हैं, सी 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 ऐसे कनेक्टेड हैं। Find the equivalent capacitance between A and B. बेटा ये ए है, यहां कुछ नहीं कनेक्टेड है, ये ए है, यहां कुछ नहीं कनेक्टेड है, यहां का पोटेंशियल ए। अब देखो ये वायर कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, ये तो ये दोनों पॉइंट्स एक वायर से कनेक्टेड है, कंडक्टिंग वायर से। यहां पोटेंशियल ए तो यहां भी पोटेंशियल ए हो जाएगा। बेटा यहां पोटेंशियल बी है, देखो अभी वायर चल रहा है, वायर चल रहा है, तो यहां भी बी हुआ। अब देखो ये पॉइंट और ये पॉइंट एक कंडक्टिंग वायर से कनेक्टेड है, बीच में कोई कैपेसिटर, रेजिस्टेंस, इंडक्टर नहीं है। जैसे ये पॉइंट और ये पॉइंट एक कंडक्टिंग वायर से कनेक्टेड है, बीच में कोई कैपेसिटर, रेजिस्टर, इंडक्टर कुछ नहीं है। यहां भी बीच में कैपेसिटर, रेजिस्टर, इंडक्टर कुछ नहीं है, तो यहां पे पोटेंशियल बी। अब बेटा ध्यान से देखो, आपका पहला कैपेसिटर ए और बी के बीच में, दूसरा कैपेसिटर ए और बी के बीच में, तीसरा कैपेसिटर ए और बी। तो अल्टीमेटली सारे कैपेसिटर ए और बी के बीच में, पहला वाला ए और बी के बीच में, दूसरा वाला ए और बी के बीच में, तीसरा वाला ए और बी के बीच में। क्लियर? सी सी सी। तो बेटा इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस कितना हो जाएगा? सी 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 का थ्री सी ऐड हो जाएगा, खत्म। क्लियर सभी को? तीनों पैरेलल में है। क्लियर? चलो ये करते हैं, आओ आ जाइए ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं बेटा। Find equivalent capacitance between A and B, between A and B. तो बेटा ये ए हो गया, यहां तक कुछ कनेक्टेड नहीं है, ये भी ए हो जाएगा, कोई कनेक्टेड नहीं है, ये भी ए हो गया, कुछ कनेक्टेड नहीं है, ये भी ए हो गया, कुछ कनेक्टेड नहीं है, पी भी एक्चुअली क्या है, ए। पी तो बस आपको ऐसे ही कंफ्यूज करने के लिए लिखा है। बात समझ में आई? यहां देखो ए, तो ये भी ए, यहां भी ए, ये भी ए, और ये पी तो ऐसे ही लिखा है, है तो वही वायर यहां तक, तो ये भी क्या हो जाएगा, ए। इसके बाद बेटा यहां पे कैपेसिटर आ गया, तो यहां ए नहीं होगा, यहां कैपेसिटर आ गया, यहां ए नहीं होगा, यहां कैपेसिटर ए नहीं। इधर से आओ, ये बी, तो यहां बी, ये बी, तो यहां बी, तो यहां बी, तो यहां बी। तो ये वाला कैपेसिटर किसके बीच में है, ए और इस पॉइंट के बीच में। अच्छा, ये बी और इस पॉइंट के बीच में, ये ए और इस पॉइंट के बीच में, ये ए और बी के बीच में। बेटा ये वाले पॉइंट का अगर मैं कुछ पोटेंशियल डिफाइन कर दूं तो बहुत बढ़िया हो जाएगा। ये वाला कैपेसिटर किसके बीच में, ए और इस पॉइंट के बीच में, ये बी और इस पॉइंट के बीच में, ये ए और इस पॉइंट के बीच में, ये ए और बी के बीच में। अगर मैं इस पॉइंट को एक्स बोल दूं तो सारी प्रॉब्लम खत्म हो गई। तीन पॉइंट्स है अपने पास अब सिर्फ, ए, एक्स और बी। ये कैपेसिटर किसके बीच में है, ए और एक्स के बीच में। देखो ध्यान से, तीन पॉइंट्स में सारी टेंशन खत्म हो गई, सारी प्रॉब्लम खत्म। ए, एक्स और बी। ये कैपेसिटर कहां पे है, ए और एक्स के बीच में, ठीक है। ये कैपेसिटर कहां है, ए और एक्स के बीच में।
है ना। ये कैपेसिटर ए और एक्स के बीच में, ये कैपेसिटर कहाँ है? बी और एक्स के बीच में। ये भी खत्म। कौन कौन से हो गए? ये हो गया ए और एक्स के बीच में, ये हो गया ए और एक्स के बीच में, ये हो गया बी और एक्स के बीच में। अब ये बचा बेटा ए और बी के बीच में एक कैपेसिटर है, तो ए और बी के बीच में एक कैपेसिटर है। Find equivalent capacitance between A and B. आ जाओ बेटा, सब कितने हैं? सी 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 हैं सब। तो बेटा सी और सी पैरेलल में टू सी हो गया, सी और सी पैरेलल में टू सी हो गया, टू सी और सी सीरीज में, सी और सी पैरेलल में टू सी, टू सी के साथ सी सीरीज में, और ये कितना है सी। बेटा टू सी और सी सीरीज में कितना हो जाएगा? टू सी और सी सीरीज में C equivalent is equals to C one into C two upon C one plus C two, तो two C plus C three C, इससे एक C C cancel, two by three C. तो इसका equivalent two by three C और उसके साथ सी पैरेलल में हो गया, ये कितना है टू बाई थ्री सी और उसके साथ सी पैरेलल में, तो फाइनली सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा two by three C plus C. LCM हो गया three, three C plus two C, five C by three. Clear? Five C by three, B B B B B, clear? Next, find equivalent capacitance between A and B. Equivalent capacitance between A and B. आ जाओ बेटा, मेथड लगाते हैं बिटवीन ए एंड बी। आ जाओ, A and B, A and B. चलिए वाला खुद से करो, मैं टाइम देता हूं। सेम मेथड से खुद से हो जाना चाहिए। बिटवीन ए एंड बी, ये वाला खुद से हिला दें बेटा आप, ये वाला खुद से उड़ा दें आप। Between A and B, between A and B बताएं। कोई ए बोल रहा है, कोई बी बोल रहा है, बी के आंसर आ रहे हैं ज्यादा। बताएं, ये वाला खुद से करके दिखाओ यार, एक तो करके दिखाओ।
चलो करते हैं। ये ए है बेटा, तो यहाँ भी पोटेंशियल ए हो जाएगा। यहाँ से यहाँ कोई कंडक्टर रेजिस्टेंस कोई कनेक्टेड नहीं है, ये वायर से पॉइंट कर, यहाँ से यहाँ वायर कनेक्टेड है, ये ए, तो ये भी कितना ए हो गया, ठीक है। अच्छा, ये बेटा बी है और इसके सामने सीधा कैपेसिटर आ चुका है, तो अब ये बी नहीं होगा। अब यहाँ बी लिखने की गलती मत करना, ये बी है उसके बाद कैपेसिटर आ गया तो पोटेंशियल सेम नहीं होगा। अभी ये पता है यहाँ पे ए होगा और ये वायर देखो, ये ए है, वायर है ए, और ये वायर है, कोई कंडक्टर रजिस्टर कुछ नहीं है, तो ये भी ए हो गया। अब बेटा क्या किया जाए, ध्यान से देखो, ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट सब एक पोटेंशियल पे होंगे क्योंकि वायर से कनेक्टेड है। एक काम करते हैं, इसको बोल देते हैं एक्स। <clears throat> ये एक्स, ये वायर से कनेक्टेड यहां से यहां से यहां, तो ये भी एक्स, और ये वायर से कनेक्टेड यहां से यहां, तो ये भी एक्स। अब अपने पास तीन पॉइंट हैं, ए, एक्स और बी, तो बना लेते हैं बेटा ए, एक्स और बी। चलो, पहला कैपेसिटर ए और एक्स के बीच में सी, दूसरा कैपेसिटर फिर से ए और एक्स के बीच में सी, तीसरा कैपेसिटर फिर से ए और एक्स के बीच में, पहला, दूसरा, तीसरा, तीनों ए और एक्स के बीच में है, राइट। ए और एक्स के बीच में सी, ए और एक्स के बीच में ये भी है सी, और ये भी ए और एक्स के बीच में सी। फिर बेटा ये दोनों कैपेसिटर एक्स और एक्स के बीच में, ये तो फंक्शन ही नहीं करेंगे यार। इधर भी जो पोटेंशियल है, यहां भी वही पोटेंशियल है, तो बेटा कोई पोटेंशियल डिफरेंस ही नहीं है तो चार्ज ही नहीं फ्लो करेगा, और चार्ज नहीं फ्लो करेगा तो ये कैपेसिटर वर्किंग में नहीं होंगे। तो फोर्थ और फिफ्थ वाले जो कैपेसिटर उनके बारे में जरा देखो, फोर्थ और फिफ्थ के बारे में जरा ध्यान से देखो। इधर भी कौन सा पॉइंट है, एक्स, इधर भी एक्स, तो बेटा यहां there is no potential difference, delta V zero है बेटा। अब पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है तो चार्ज जीरो होगा, तो चार्ज ही नहीं है तो ये कैपेसिटर तो काउंट ही नहीं होंगे, ये कैपेसिटर तो कंसिडर ही नहीं किए जाएंगे, दो ये तो गए। इसके बाद एक्स और बी के बीच में एक है, एक्स और बी के बीच में एक है सी। बेटा सी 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 पैरेलल में थ्री सी और थ्री सी के साथ सी सीरीज में आ जाएगा, सी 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 पैरेलल में थ्री सी और थ्री सी के साथ सी किसमें आ गया, सीरीज में। तो बेटा थ्री सी और सी सीरीज में, C equivalent C one into C two upon C one plus C two, तीन बटे चार सी, ऑप्शन ए।
किसी का आंसर नहीं आया था उस टाइम, बी बी बोल रहे थे सब। तीन बटे चार सी। इनको क्यों नहीं काउंट किया बेटा? क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस ही नहीं है। जो पोटेंशियल यहां वो पोटेंशियल यहां, कोई पोटेंशियल डिफरेंस ही नहीं है। डेल्टा वी जीरो तो क्यू जीरो, इन पे चार्ज ही नहीं है। क्लियर? ऐसे कोई कैपेसिटर मिल जाए जो दो सेम टर्मिनल के बीच में हो, दो सेम टर्मिनल के बीच में, तो वो फंक्शन नहीं करेंगे। नेक्स्ट बेटा व्हीट स्टोन ब्रिज, सबने देख रखा होगा। व्हीट स्टोन ब्रिज सभी को पता है। व्हीट मतलब गेहूं, स्टोन मतलब पत्थर, ब्रिज मतलब पुल। तो गेहूं पत्थर का पुल है ना, व्हीट मतलब गेहूं, स्टोन मतलब पत्थर और ब्रिज मतलब पुल। तो गेहूं पत्थर का पुल है ये, सबको पता होगी इसकी कहानी मेरे ख्याल से। क्या होता है बेटा ऐसे केस में, अगर जौ बाई जौ इक्वल टू जौ बाई जौ हो जाए, है ना, इसमें कंडीशन क्या होती है, इफ कंडीशन इसमें if C one by जौ बाई जौ इज इक्वल्स टू जौ बाई जौ हो जाए, अगर जौ बाई जौ इक्वल टू जौ बाई जौ, तो हम लोग बोलते हैं ब्रिज क्या है, बैलेंस्ड है। ब्रिज क्या है, बैलेंस्ड है, ठीक है। अगर बेटा ब्रिज बैलेंस्ड है तो इस पॉइंट का पोटेंशियल और इस पॉइंट का पोटेंशियल सेम होगा। Potential of R will be equal to potential of S. तो बेटा वही बात हो गई, अगर इस पॉइंट और इस पॉइंट का पोटेंशियल सेम हो गया तो इनके बीच में कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं, तो यहां कोई चार्ज फ्लो नहीं करेगा और आपका ये बीच वाला कैपेसिटर वर्क नहीं करेगा, सी फाइव काम ही नहीं करेगा। बोलो क्लियर है? अगर ये बाई ये इज इक्वल्स टू ये बाई ये हो जाए, C one by C three is equals to C two by C four, या ये तो वेरिएबल्स है, बस जौ बाई जौ इज इक्वल्स टू जौ बाई जौ हो जाए, तो बेटा इस केस में यहां का पोटेंशियल और यहां का पोटेंशियल बराबर। अगर पोटेंशियल बराबर हो गया मतलब यहां कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं, यानी इसमें कोई चार्ज नहीं जाएगा, मतलब सी फाइव फंक्शन नहीं करेगा और आपकी सिचुएशन कुछ ऐसे बन जाएगी, पी से जुड़ा है सी वन, ये पी से जुड़ा है सी वन, आगे है सी टू, नीचे है सी थ्री और यहां है सी फोर और यहां है क्यू, और आप सी फाइव को बीच से निकाल दोगे, then you can solve your question. Clear? चले आगे बढ़े। सवाल, find equivalent capacitance between A and B. क्या ये व्हीट स्टोन ब्रिज है? हाँ व्हीट स्टोन तो है। क्या ये बैलेंस्ड है? आओ चेक कर लेते हैं। जौ बाई जौ इज इक्वल्स टू जौ बाई जौ, चेक करो, one by two is equals to three by six, क्या ये सही है? थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, यस, ये सही है, मतलब बैलेंस्ड है ब्रिज। बेटा अगर बैलेंस्ड है ब्रिज तो यहाँ का पोटेंशियल यहाँ का पोटेंशियल सेम हो जाएगा और बीच वाले को हम काउंट नहीं करेंगे। तो हमारी सिचुएशन क्या बन जाएगी, ए से वन थ्री और नीचे टू सिक्स और यहाँ बी। हमको बिटवीन ए एंड बी चाहिए, one three two six. So one और थ्री का इक्विवेलेंट निकाल लेंगे बेटा। वन और थ्री का इक्विवेलेंट होगा, C equivalent will be one into three upon one plus three, तीन बटे चार। और टू और सिक्स का भी इक्विवेलेंट निकाल लेंगे बेटा, टू और सिक्स का हो जाएगा C one into C two, two into six upon C one plus C two, eight, two one जा टू, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, तीन बटे दो। तो बेटा ऊपर हो गया आपका तीन बटे चार और नीचे हो जाएगा तीन बटे दो और यहां कनेक्टेड है बी। तो बेटा ये दोनों किसमें हो गए, पैरेलल में। तो सी इक्विवेलेंट इज तीन बटे दो प्लस तीन बटे चार। बेटा एलसीएम हो जाएगा चार, ये दो से मल्टीप्लाई होगा छह तीन नौ, नौ बटे चार will be the answer. नौ बटे चार बेटा कितना होगा, टू पॉइंट टू फाइव, राइट। नौ बटे चार, फोर टू जा एट, टेन, फोर टू जा एट, ट्वेंटी, फोर फाइव जा twenty, two point two five. Clear है सभी को? बी। आगे बढ़ा जाए बच्चों, बी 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 बी। चलो नेक्स्ट, फिर ये आ गया बेटा, find equivalent capacitance between X and Y. X और वाई के बीच में इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस। अब देखो ये थोड़ा सा आपको लग रहा होगा कि वायर वाला पोटेंशियल मेथड भी करना है, कुछ और भी, इसको आराम से सीखें। बिटवीन एक्स एंड वाई, ये देखो जहां भी आपको अपने एग्जाम में जब भी, जब भी आपको बच्चों पांच कैपेसिटर या पांच रेजिस्टर दिखें, है ना, और कुछ रेशियो दिखे C one by C two, तो आप सोचने लगना व्हीट स्टोन के बारे में सोचना। ये नहीं कह रहा हूं होगा, गारंटी नहीं है, कई बार ना दिखता नहीं है सामने पर होता है। जैसे ये दिख नहीं रहा, ये दिख नहीं रहा पर ये निकलेगा व्हीट स्टोन। आओ देखते हैं। तो बेटा ये एक्स है, बिटवीन एक्स एंड वाई चाहिए, बिटवीन एक्स एंड वाई, ये एक्स है तो यहां एक्स हो जाएगा, फिर ये वायर है बट बीच में कैपेसिटर आ गया तो यहां एक्स नहीं होगा। पहली बात समझना, ठीक है, ऐसा नहीं कि छाप दिया सीधा सीधा। ये बेटा एक्स है तो यहां पे तो एक्स होगा, सही है, ये एक्स है तो ये एक्स, ये वायर है पर बीच में कैपेसिटर आ गया तो यहां एक्स नहीं होगा। ये वाई है तो बेटा यहां वाई होगा, सही बात है, पर यहां से देखो बीच में कैपेसिटर आ गया तो अब यहां वाई नहीं होगा। एक्स और वाई हो गया ना। अब दो पॉइंट कोई और ले लो, इसको मैंने बोल दिया सपोज कर लो ए पॉइंट और इसको बोल दिया बी पॉइंट। बात समझ में आई? फिर से बताऊंगा मैं एक बार ध्यान से। ये पॉइंट बेटा एक्स है, मैंने इसको एक्स ले लिया। अब ये कंडक्टिंग वायर तो है पर बीच में कैपेसिटर है तो यहां पे एक्स नहीं होगा।
यहां पे बेटा Y है तो ये तो Y होगा, कंडक्टिंग वायर है, बीच में कैपेसिटर, तो यहां Y नहीं। पोटेंशियल कब सेम होता है? जब स्ट्रेट वायर हो, मतलब वायर के बीच में कोई सर्किट एलिमेंट ना हो। यहां सर्किट एलिमेंट आ गया तो ये Y नहीं होगा। ये X ये Y, अब दो पॉइंट्स बचे ना, इनका नाम दे देते हैं, एक को बोला A, एक को बोला B। अब देखो कैसे बनाना है आपको, अब देखो किस तरह से बनाना है आपको। एक को बोला A, एक को बोला B। अब आप कैसे बनाओगे ध्यान से देखो, X A B Y, बस खत्म। X के बाद A ऊपर, B नीचे, Y। आप ऐसे लिखोगे जौ जौ जौ, ये चलोगे आप। X के बाद A ऊपर, है ना, यहां से स्टार्ट करोगे आप तो यो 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 ऐसे, X A B Y। चलो अब ये किसके बीच में है? X और A के बीच में है पांच, ठीक है, ये हो गया। फिर X और B के बीच में भी पांच है, ये भी हो गया। X और B के बीच में भी पांच, X और A के बीच में भी पांच, A और B के बीच में दस है। Then B और Y के बीच में पांच है, B और Y के बीच में पांच है। फिर A और Y के बीच में पांच है। I think complete हो गई सारी कहानी। ये X और ये Y, यहीं पे हमें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैपेसिटेंस चाहिए। ध्यान से देखो, जौ बाई जौ इक्वल टू जौ बाई जौ, तो एक्चुअल में तो ये दस काउंट ही नहीं होगा, राइट। जौ बाई जौ इक्वल टू जौ बाई जौ, तो ये दस तो काउंट ही नहीं होगा। तो बेटा पांच और पांच, X से पांच और पांच, और Y से भी नीचे, सॉरी ये हुआ X से ऊपर पांच और पांच और नीचे भी पांच और पांच। बेटा पांच और पांच सीरीज में तो इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, पांच बटे दो, राइट। और नीचे भी पांच और पांच सीरीज में तो इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, पांच बटे दो, पांच बटे दो, पांच बटे दो पैरेलल में, तो बेटा इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, पांच बटे दो प्लस पांच बटे दो कितना हो गया, पांच। तो final answer will be five B. बोलो आया सभी का फाइव, क्लियर। नेक्स्ट 1999 का सवाल, चलो चलो ये सभी लोग करें। What is the effective capacitance between point X and Y? चलो X और Y के बीच में इफेक्टिव कैपेसिटेंस पूछा है। X के बाद A point है, ये गलत हो गया ना, इसको X ही रहने देते हैं, इसको A क्यों किया है, ये तो X ही होगा, बेवजह एक पॉइंट बढ़ा रहे हैं। Y के बाद D फालतू रख दिया है, इसको अपन वाई कर लेंगे ना। चलो, दिख रहा है व्हीट स्टोन जैसा, बिल्कुल दिख रहा है। तो ये एक्स, ये सी, ये बी और ये वाई। तो बेटा डायग्राम बन जाएगा अपना, एक्स के बाद सी, फिर नीचे बी, फिर इधर वाई। एक्स से सी के बीच में 6 माइक्रोफैरेड लगा दिया हमने, एक्स से बी के बीच में भी 6 माइक्रोफैरेड ये भी लगा दिया हमने, सी और बी के बीच में 20 माइक्रोफैरेड, फिर बी और वाई के बीच में 6 माइक्रोफैरेड, फिर सी और वाई के बीच में भी 6 माइक्रोफैरेड। ये अब बेटा ध्यान से देखो, आपको एक्स और वाई के बीच में चाहिए, ये बीच वाला 20 तो कंसिडर ही नहीं किया जाएगा, जौ बाई जौ is equals to जौ बाई जौ। तो 6 और 6 सीरीज में बेटा कितने हो जाएँगे, 6 और 6 सीरीज में 3 हो गए, नीचे भी 6 और 6 सीरीज में कितने हो गए, 3 हो गए, 3 और 3 पैरेलल में बेटा इक्विवेलेंट कितना आ गया, 6। क्लियर, डी 6। क्लियर सभी को? चलो अब लोग आ गए बेटा इनफाइनाइटली, इनफाइनाइट कॉम्बिनेशन पे, है ना, इनफाइनाइट कैपेसिटर वाले कॉम्बिनेशन, इनफाइनाइट लेडर पे। अब ये एक इनफाइनाइट लेडर है, है ना। Find equivalent capacitance of the infinite ladder. अब हम लोग किस पे आ गए, इनफाइनाइट लेडर पे आ गए। फाइंड इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस, <clears throat> हाँ, find equivalent capacitance of the infinite ladder shown in the figure between points A and B. तो बेटा ये कहां तक जा रहा है कहानी, ये कहानी जा रही है इंफिनिटी तक, ठीक है। अब हमें इसका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस चाहिए। तो बेटा इसमें सबसे पहले रिपीटिंग यूनिट को पहचानना होता है। किसको पहचानना होता है? रिपीटिंग यूनिट को पहचानना होता है। देखो रिपीटिंग यूनिट क्या है, 1 2 1 2 1 2 1 2, पकड़ लिया रिपीटिंग यूनिट, है ना। ये इंफिनिटी तक जा रहा है, रिपीटिंग यूनिट पकड़ना है, 1 2 1 2 1 2 1 2, रिपीटिंग यूनिट। एक मैं सिखाऊंगा, एक आप करोगे, ठीक है। इनफाइनाइट लेडर का एक क्वेश्चन मैं सिखाऊंगा, दूसरा आप खुद से करोगे। 1 2 1 2 1 2 1 2, ध्यान से सुन लो, रिपीटिंग यूनिट पकड़ा हमने। अब बेटा एक चीज सोचो दिमाग में, पहले रिपीटिंग यूनिट, सबसे पहले दिमाग में क्या आना चाहिए इनफाइनाइट लेडर देख के, सबसे पहले रिपीटिंग यूनिट। ठीक है मास्टर, रिपीटिंग यूनिट समझ गए। अब सुनो बेटा, ये गया है ना इनफाइनाइट तक। अगर बेटा इसके इनफाइनाइट रिपीटिंग यूनिट्स होंगे यहाँ पे 1 2 1 2 1 2 रिपीट कर रहा है। अगर इनफाइनाइट रिपीटेटिव यूनिट्स का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस सी है, अगर हम बोलते हैं, अगर हम बोलते हैं कि equivalent capacitance between, अगर हम बोलते हैं equivalent capacitance between A and B, between A and B for infinite units, कितनी यूनिट्स होंगी बेटा? 1 2 1 2 1 2 की इनफाइनाइट यूनिट्स। बी मान लेते हैं, हम्म, मान लेते हैं एक्स, मान बी एक्स मान लिया कि इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस कितना है, एक्स है। अब मुझे बताओ अगर मैं एक यूनिट हटा दूँ तो बचे हुए का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस कितना होगा? मैंने क्या माना, लेट, मैंने कहा let, let equivalent capacitance between A and B for infinite units be X। Infinite units का एक्स मान लिया, एक यूनिट, दो यूनिट, तीन यूनिट, चार यूनिट, इनफाइनाइट। मैंने कहा अगर इसमें से मैं एक यूनिट हटा लूँ तो रिमेनिंग का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस कितना होगा? Then equivalent capacitance between A and B, ये सब छोड़ो, then equivalent capacitance of infinite minus 1 unit will be, बताओ बच्चों अगर इनफाइनाइट यूनिट का x है तो इनफाइनाइट माइनस 1 का क्या होगा? कई लोग कह रहे हैं x minus 1 होगा, कई लोग कह रहे हैं x होगा। यार देखो 1 करोड़ यूनिट का x है तो उसमें से एक कम करोगे तो भी तो x ही रहेगा, क्या ही फर्क पड़ेगा। इनफाइनाइट बहुत बड़ा नंबर है यार, मतलब कुछ भी जोड़ दो अब ये चेंज नहीं होना है, कुछ भी काट दो कुछ नहीं, infinity minus anything, infinity plus anything is same. Infinity से कुछ भी जोड़ दो कुछ भी काट दो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो बेटा अगर इनफाइनाइट यूनिट का x है तो एक हटाने के बाद भी x ही तो रहेगा यार, इसके हटने से क्या ही फर्क, तुम्हें कैसे पता चला ये हटा कि नहीं हटा? इन्फिनिटी बड़ा खतरनाक कॉन्सेप्ट है, बड़ा खतरनाक कॉन्सेप्ट है। तुम्हें कैसे पता चला ये हट गया? कितनी यूनिट्स हैं? इनफाइनाइट। हटाने के बाद कितनी यूनिट्स हैं? इनफाइनाइट। अरे ये फालतू की बात है। Infinite minus one, infinity minus something is again infinity. तुम्हें कैसे पता चला कि एक यूनिट कम हो गई? किसी बाके लाल ने आके तुमको इतनी यूनिट दिखाई, तुम इसका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस एक्स, इसका भी तो एक्स ही बताओगे। बात समझ में आई? तुम्हें पता ही नहीं चलेगा कि एक यूनिट कम हुई है। ये भी कितनी यूनिट है? इनफाइनाइट, एक हटाने के बाद भी इनफाइनाइट। तो बेटा ये भी कितना होगा? एक्स हो गया, है ना। तो अपन यही करेंगे कि एक यूनिट हटाएँगे और यहाँ से यहाँ तक का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस मानेंगे एक्स। एक यूनिट हटा ली, एक यूनिट हटा ली और यहाँ से यहाँ तक का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस कितना माना? एक्स।
एक यूनिट हटा के भी एक्स आएगा, लगा के भी एक्स आएगा। तो हमने एक यूनिट हटाई और बचेगा कितना माना, एक्स। तो एक यूनिट हटा ली और रिमेनिंग का हमने एक्स माना। अब खेल स्टार्ट करते हैं बेटा, क्या है, ए बी कितना है 1, ये कितना है 2, और हमने क्या किया, इन सारी यूनिट्स को हटा दिया और इनका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस कितना बोला, एक्स बोला, यहां लगा दिया एक्स, इन सारी यूनिट्स को हटा के यहां पे एक्स लगा दिया। चलो आओ बेटा इसका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालते हैं, इसका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस, इस कॉम्बिनेशन का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालते हैं। आ जाओ चलो बेटा। सो 2 और एक्स किस में दिख रहे हैं, सीरीज में दिख रहे हैं। सो दिस विल बी 2 और एक्स सीरीज में दिख रहे हैं, तो इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, 2 into x upon two plus x. 2 और एक्स किस में है, सीरीज में है, तो क्या हो जाएगा equivalent, C one into C two upon C one plus C two. अब ये दोनों किस में है बेटा, पैरेलल में दिख रहे हैं। अब बताओ ए और बी का जब इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालोगे तो कितना आएगा, एक्स आएगा। तुमने खुद ही बोला था let equivalent capacitance between A and B for infinite unit be X. फिर आपने एक हटा के रिमेनिंग का भी क्या रहेगा, एक्स ही रहेगा, एक यूनिट हटाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो यहां पे आपने एक्स लगाया। फिर 2 और एक्स सीरीज में हो गए, तो हमने क्या लिखा, C one C two upon C one plus C two. ये दोनों पैरेलल में हो गए, इनका इक्विवेलेंट फिर से क्या देगा, फिर से एक्स देगा। भाई इनका इक्विवेलेंट क्या है, ए और बी के बीच का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस जो कि एक्स है, तो इनका इक्विवेलेंट निकालेंगे बेटा हम लोग पैरेलल में, C equivalent is equals to 1 plus two x upon two plus x. और ये सी इक्विवेलेंट किसके बीच का है, बिटवीन ए एंड बी, ये तो हमें पता है कितना है, एक्स है, ठीक है। तो यहां से एलसीएम हो जाएगा 2 प्लस एक्स, एलसीएम हो जाएगा 2 प्लस एक्स, राइट, इधर आ जाएगा 2 प्लस एक्स, ये प्लस टू एक्स हो गया, 2 प्लस एक्स इधर आ गया, x into two plus x is equals to ये हो गया थ्री एक्स प्लस टू। तो बेटा ये हो जाएगा two x plus x square is equals to three x plus two. इसको सॉल्व करते हैं बेटा। सो थ्री एक्स को इधर ले आते हैं, so x square plus two x minus three x कितना हो जाएगा, माइनस एक्स, और 2 को भी इधर ले आते हैं, minus two equal to zero. बेटा क्वाड्रेटिक है, इसको फैक्टराइज कर लेंगे। एक्स स्क्वायर फैक्टराइज नहीं होगा तो धराचारा फॉर्मूला भी लगाना पड़ सकता है। एक्स स्क्वायर यहाँ माइनस टू चाहिए, माइनस टू चाहिए, तो इसको क्या लिख सकते हैं, minus two x plus x minus two equal to zero. बोलो सही है? इसको ऐसे तोड़ा कि माइनस एक्स ही आए, minus two x plus x, सही है। इसको फैक्टराइज करेंगे, इधर क्या चाहिए, माइनस टू, तो हमने लिखा minus two x plus x, कितना आ रहा है, माइनस एक्स आ रहा है, मल्टीप्लाई करने में माइनस टू भी आ रहा है। X common x minus two plus one common x minus two equal to zero. बेटा एक्स माइनस टू कॉमन हो गया, x plus one equal to zero. So इधर x is equals to two और x is equals to minus one, ये तो पॉसिबल नहीं है, तो ये आंसर हो गया टू माइक्रोफैरेड। बोलो आया? माइनस वन तो पॉसिबल नहीं है ना बेटा, इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस। क्लियर? टू। चलो नेक्स्ट ये है बेटा, चलो इनफाइनाइट लेडर, जल्दी से इसको उड़ा दो आप। One two one two one two, बेटा रिपीटेटिव यूनिट अच्छे से पहचान लेना। चलो ये वाला खुद से उड़ा दो आप, ये तो आपको खुद से कर देना चाहिए। One two one two one two one two उड़ा दो यार, रिपीटिंग यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट होती है। रिपीटिंग यूनिट यहाँ पे क्या है बेटा, one two one two one two one two, so one two, बस खत्म। ये नहीं कि वन टू के बाद एक और वन उठा लिया, वन टू वन टू। देखो क्या चीज बार बार रिपीट हो रही है, वो सबसे छोटी यूनिट सेल, जैसे आप नहीं पढ़ते हो केमिस्ट्री में कि यूनिट सेल क्या है, किसी भी चीज की यूनिट सेल, तो यूनिट सेल क्या है, वन टू, फिर वही वन टू, फिर वही वन टू। क्लियर? चलो तो बेटा हम मान लेते हैं कि यहां से यहां तक का इनफाइनाइट यूनिट्स का कितना है, let equivalent capacitance of infinite units be x, then equivalent capacitance of infinite minus 1 units will be, again बेटा ये कितना हो जाएगा, x हो जाएगा। सो, यहां से ये रिपीटिंग यूनिट है one two one two, so one two को छोड़ के यहां से मैंने उठा लिया ये, इसका बेटा इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस कितना हो जाएगा, इस पूरे का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस x हो जाएगा। सो वन ए वन टू बी, यही है ना, वन टू बी, और इसका मैंने x मान लिया, यहां से ये सब हटके कितना आ जाएगा, टू के पैरेलल में x आ गया, है ना, ये सारे हट गए और टू के पैरेलल में अपने पास x आ गया।
टू और एक्स पैरेलल में हो गए बेटा, टू और एक्स पैरेलल में हो गए तो कितना हो जाएगा, ऐड हो जाएगा सीधा सीधा ए से वन और टू और एक्स पैरेलल में बेटा ये वन, टू और एक्स पैरेलल में तो इक्विवेलेंट हो गया टू प्लस एक्स। अब ये दोनों किसमें हो गए बेटा, सीरीज में हो गए, तो अपन लिख सकते हैं C equivalent is equals to C one into C two upon C one plus C two. तो सी वन कितना है, one into C two, two plus x upon C one plus C two, one plus two plus x. और सी इक्विवेलेंट बेटा क्या है, बिटवीन ए एंड बी, ये तो पहले से डिफाइंड है, x is equals to two plus x, ये कितना हो गया थ्री प्लस एक्स, ये इधर आ गया बेटा x into three plus x, तो x square plus three x is equals to two plus x, सही है। ये इधर मल्टीप्लाई हुआ एक्स स्क्वायर, यहाँ जाके मल्टीप्लाई होगा x square plus three x is equals to plus x. तो बेटा एक्स स्क्वायर, एक्स को इधर लाओगे तो थ्री एक्स माइनस एक्स, तो two x minus two equal to zero, ठीक है। फिर ये फैक्टराइज होगा नहीं बेटा, तो इसमें क्या कराना पड़ेगा, धराचार्य फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, x square plus two x minus two equal to zero. तो बेटा इसको कंपेयर कर दोगे a x square plus b x plus c equal to zero से। तो धराचार्य फॉर्मूला क्या बोलता है बेटा, x is equals to minus b plus minus under root b square minus four a c divide by two a. तो बेटा यहाँ पे बी की वैल्यू कितनी है, टू है, so minus two plus minus under root b square, two का स्क्वायर हो गया फोर, माइनस फोर इंटू ए कितना है वन, सी कितना है minus two, divide by two into a, a कितना है अपना वन है, तो कितना हो गया बेटा माइनस टू प्लस माइनस, अब ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फोर टू जा एट, आठ और चार बारह, रूट बारह बटे दो। एक पेज और है अपने पास। So x is equals to minus two plus minus root बारह बटे दो, तो माइनस टू प्लस माइनस बेटा रूट बारह क्या होगा, फोर इंटू थ्री, तो फोर का टू बाहर आ जाएगा, रूट थ्री बाई टू है ना, रूट बारह क्या होगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो फोर का टू बाहर आ गया बेटा, टू से कैंसिल हो जाएगा, ये टू से डिवाइड कर दो, इधर हो गया माइनस वन प्लस माइनस, ये भी टू से कट गया, क्या बचा रूट थ्री। अपने पास दो आंसर है बेटा, एक है minus one plus root three, एक होगा minus one minus root three. बेटा ये तो पॉसिबल नहीं है, नेगेटिव आ रहा है आंसर, ये क्या होगा minus one plus root three, root three कितना होता है one point seven three two, so one point seven three two minus one कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन थ्री टू। ये पॉसिबल है, वो पॉसिबल नहीं। क्लियर?
Zero point seven three two C. बोलो आ गया इनफाइनाइट लेडर समझ में आ गया सबको? इनफाइनाइट लेडर सबको क्लियर है इसका? क्लियर? क्लियर है सभी को इनफाइनाइट लेडर? बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बेटा, problems involving plate, problems involving plates, आओ देखें। Three identical metal plates are arranged in air at equal distance d from each other. The area of each plate is A. A battery of EMF E, EMF V is connected across three plates as shown. Find the equivalent capacitance. अभी भी कहानी कहां पे चल रही है? कहानी अभी भी इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस पे। Find the equivalent capacitance. Three identical metal plates are arranged in air at equal distance d. तो बेटा इक्वल डिस्टेंस d, तो ये कितना डिस्टेंस है d, और ये भी कितना डिस्टेंस है d। फिर क्या है? The area of each plate is A, सबका एरिया A, A, A है। A battery of EMF V is connected across three plates as shown. बेटा ये बैटरी लगाई है <coughs> EMF V की, <coughs> हम्म, बेटा ये V बैटरी लगाई है। Find the equivalent capacitance. आ जाओ बेटा, अपने को इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस चाहिए। तो बेटा ये डिस्टेंस D और ये डिस्टेंस भी D बता रखा है, और बैटरी ऑफ EMF V। अब देखो EMF V दे रखा है, तो इस प्लस को हम लोग बोल सकते हैं V, माइनस को बोल सकते हैं जीरो। बोलो सही है? EMF V दे रखा है, प्लस को V, इसको जीरो। बेटा ये V देखो वायर में कुछ नहीं लगा, V V V V V, यहाँ पे V, वायर में कुछ नहीं लगा, V V V V V, यहाँ पे V, और ये जीरो। अब ध्यान से देखो तीन प्लेट्स हैं और पोटेंशियल दो ही हैं, एक V एक जीरो। पोटेंशियल आपके पास दो ही है, एक V एक जीरो। ये वाला एक कैपेसिटर बन रहा है V और जीरो के बीच में, और एक कैपेसिटर ये बन रहा है V और जीरो के बीच में। तो बेटा V और जीरो के बीच में ही दो कैपेसिटर बन रहे हैं पैरेलल में। ध्यान से देखो, ये एक प्लस से माइनस, एक ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन बनी, ये कैपेसिटर, और प्लस से माइनस एक वो बना। तो एक आपके पास टर्मिनल V है, एक आपके पास टर्मिनल O है। एक ये वाला कैपेसिटर बना ए बी वाला, है ना, और एक आपके पास किसका बना, बी सी वाला।
है ना। बी किससे कनेक्टेड है? जीरो से, और सी किससे कनेक्टेड है? ये, ठीक है। अब बेटा दोनों का कैपेसिटेंस सेम होगा, क्यों? क्योंकि डिस्टेंस बिटवीन प्लेट सेम है, एरिया ऑफ प्लेट सेम है। अगर मैं इसका कैपेसिटेंस पूछूँ आपसे अभी, अगर मैं इसका कैपेसिटेंस पूछूँ तो क्या होगा? Epsilon naught A by D, और इसका भी सेम आएगा epsilon naught A by D, क्योंकि डिस्टेंस बिटवीन प्लेट सेम है, एरिया सेम है। बेटा दोनों पैरेलल में हो गए तो सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा? टू सी, और सी की वैल्यू कितनी है? Epsilon naught A by D. So two times of epsilon naught A by D C. बोलो आया? Two times of epsilon naught A by D. Clear? बेटा सीरीज में नहीं है, पैरेलल में है, है ना, पैरेलल में है, तो क्या हो जाएगा? C plus C two C. Clear? Next देखो, आओ, क्लियर हो गया ये। हम्म, नेक्स्ट आओ बेटा, ये देखो, four identical metal plates are arranged in air at equal distance d from each other. D D D, ठीक है। The area of each plate is A A A A. A battery of EMF E V is connected across plate 1 and 2. Find the capacitance of systems between points 1 and 2 if the other two plates are connected by a conducting wire as shown in the figure. बेटा अगर इसको कंडक्टिंग वायर से कनेक्ट कर दोगे दोनों का पोटेंशियल सेम हो जाएगा। आपको क्या चाहिए? Find the capacitance of the system between points 1 and 2. आ जाओ कर लेते हैं इसको। Between points 1 and 2, between 1 and 2 चाहिए। तो बेटा बैटरी लगाई V की, यहां बोल देते हैं V और नेगेटिव को बोल देते हैं 0, चलेगा। ये V पे है तो ये V पे आ गया, ये 0 पे है, ये 0 पे आ गया। बेटा ये दोनों कंडक्टिंग वायर से कनेक्टेड हैं, पर कुछ आइडिया नहीं लग रहा है इनका। ये दोनों कंडक्टिंग वायर से, पर कुछ पता नहीं, हवा में लटक रहे हैं। मान लेते हैं बेटा ये एक्स पोटेंशियल पे है तो ये भी एक्स पोटेंशियल पे होगा, यस और नो, क्योंकि दोनों कंडक्टिंग वायर से जुड़े हैं तो दोनों का पोटेंशियल सेम होगा। सो मान लेते हैं कि इसका पोटेंशियल एक्स है तो कंडक्टिंग वायर से जुड़े होने के कारण इसका पोटेंशियल भी एक्स हो जाएगा। आपको इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस कहां चाहिए? आपको चाहिए find the equivalent capacitance of the system between points 1 and 2। आपको 1 और 2 के बीच में चाहिए, 1 एंड 2। एक पॉइंट एक्स भी मुझे दिखाई पड़ रहा है तो वो भी मैं लिख लूंगा, between points 1 and 2। So 1 and 2, एक पॉइंट मुझे एक्स इंटरेस्टिंग दिख रहा है। चलो, सो 1 का पोटेंशियल V है, 2 का पोटेंशियल 0 है, ठीक है। तो बेटा ये देखो, एक कैपेसिटर तो ये बना V और 0 के बीच में, यानी 1 और 2 के बीच में ये कैपेसिटर बना 1 और 2 के बीच में, A और B वाला।
है ना। फिर V और X के बीच में एक बन रहा है, A और C वाला, V और X के बीच में, यानी 1 और X के बीच में, राइट, 1 और X के बीच में एक ये बन रहा है, ये A और C वाला, है ना, A और C वाला। और फिर एक ये बन रहा है X और 0 के बीच में, X और 0 के बीच में, X और 0 के बीच में, है ना, ये। और कोई कैपेसिटर बेटा, एक ये बन गया, एक ये, एक ये, खत्म हो गया। अब देखो ये सारे कैपेसिटर बराबर होंगे, एक तो कैपेसिटेंस सबका बराबर होगा, ये डिस्टेंस कितना है d, ये डिस्टेंस कितना है d, ये डिस्टेंस कितना है d। अपने कैपेसिटर देखो कौन कौन से हैं, एक ए बी है, ए बी, तो बेटा कैपेसिटेंस ऑफ ए बी कितना होगा, epsilon naught A by D. दूसरा कैपेसिटेंस कौन सा है, ए सी है, ए सी का देखो बेटा कैपेसिटेंस कितना होगा, epsilon naught A by D. और कौन सा है बेटा, डीबी है, डीबी का कैपेसिटेंस कितना होगा, same epsilon naught A by D. तो सभी कैपेसिटेंस बराबर है, सभी को इक्वल टू सी मान सकते हैं, सी सी सी। बेटा ये दोनों सीरीज में, सीरीज में सी और सी क्या बन जाएगा, सी बाई टू, राइट। और नीचे क्या लगा हुआ है बेटा, सी, ये पैरेलल में हो गया, सी इक्विवेलेंट हो जाएगा C plus C by two, so two C plus C, three C by two, और सी कितना है, epsilon naught A by D, so three by two, sorry three by two epsilon naught A by D. बोलो आ गया, बोलो आ गया, बोलो clear. Three by two epsilon naught A by D, ये three by two epsilon naught A by D, clear. एक और कर लो, ये वाला खुद से बताएं आप, मैं वेट कर रहा हूं, ये वाला कमेंट करो, मैं एक मिनट पानी भी निकाल लूं। ये वाला खुद से बताओ, चलो ये वाला बताओ।
हो गया, डी आ रहा है सबका। आओ जल्दी से देख लेते हैं, सुनाई पड़ रहा हूं कि नहीं मैं। डी आ रहा है, चलो जल्दी से देख लेते हैं। तो एक तो ए हो गई प्लेट, आओ एक तो ए हो गई प्लेट, तो ये तो ए हो गया पोटेंशियल, एक बी से कनेक्टेड है, बी हो गया पोटेंशियल, इसका एक्स और एक्स मान लेते हैं। तो अपने पास तीन पॉइंट है, ए बी और एक्स, किसके बीच में निकालना है, बिटवीन ए एंड बी निकालना है, तो चलो ठीक है, और ये हो गया एक्स। चलो ये वाला बेटा कैपेसिटर ए और एक्स के बीच में कनेक्टेड है, ये रहा। ये वाला कैपेसिटर ए और एक्स के बीच में एक और है, ये रहा। ये वाला कैपेसिटर बी और एक्स के बीच में है, ये रहा। तीनों कैपेसिटर बराबर है, दिख ही रहे हैं, है ना, ए एक्स वाला सब बराबर है। सी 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 और सी पैरेलल में बेटा कितना हो जाएगा, टू सी, और इसके साथ सी सीरीज में, तो बेटा सी इक्विवेलेंट कितना हो गया, C one into C two upon C one plus C two, तो टू बाई थ्री सी, और सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, epsilon naught A by D, two by three epsilon naught A by D. D आ रहा है बेटा, D D D D D D, clear. कह रहा है डिनर ब्रेक दे दो, फिर कहोगे गुड नाइट ब्रेक दे दो, मॉर्निंग से स्टार्ट करेंगे, ऐसे थोड़ी ना, ये चीटिंग है, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे NEET में, एक बार बात कर लेता हूं मैं, पोखरियाल सर से अभी बात हो रही थी मेरी अभी थोड़ी देर पहले, we were having lunch together, brunch क्या बोलते हैं उसको, शाम को ब्रंच बोलते हैं ना, तो हम लोग ब्रंच कर रहे थे, so we were talking I and Pokhriyal sir. So मैं तो बोल रहा था कि सर इस ईयर ऐसा करते हैं कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से और ये वाला क्वेश्चन दे देते हैं, तो मैंने उनको बोला था ना, ही वॉज ओके। तो देखते हैं बाकी, ठीक है, तो बात कर लेंगे देना है कि नहीं, है ना। आप लोग एक कम्युनिटी पे एक वोटिंग करा लेंगे PW पे, आप बोल दोगे तो दे देंगे, मना कर दोगे तो ठीक, ठीक है, बेस्ट, ओके ओके वेरी कूल। अब देखो एक ये होते हैं क्यूब वाली कहानी। 12 number of capacitors, each of capacity C, are arranged along sides of a cube as shown in the figure. The equivalent capacitance between point A and B. तो मेरा 12 कैपेसिटर लगेंगे, एक हर साइड पे एक, ठीक है।
एक दो तीन चार ऊपर, पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह कैपेसिटर। ऐसे ही सब में बेटा बारह कैपेसिटर लगे हुए हैं, ठीक है। हर साइड पे एक कैपेसिटर है, ईच साइड में क्या है आपके पास, एक कैपेसिटर है, बारह कैपेसिटर हो गए बेटा। अगर ये बॉडी डायगोनल बनता है, देखो ए और बी क्या है, बॉडी डायगोनल है, ध्यान से देखो ये क्या है, बॉडी डायगोनल। देखो ए यहां है, बी यहां है, बॉडी डायगोनल हुआ, यहां से यहां, यानी रूम में, क्यूब में, इस कोने से उस कोने तक, ये बॉडी डायगोनल, या तो इस कोने से इस कोने तक बॉडी डायगोनल। तो बेटा बॉडी डायगोनल में सी इक्विवेलेंट आएगा आपका, अगर सब सी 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 हैं तो आएगा सिक्स बटे फाइव सी। ये क्या है बेटा, ये तो आपने इमीडिएट साइड से निकाल दिया है, ठीक है, या आपने एक साइड से डाला तुरंत दूसरी साइड से निकाल दिया। यहां पे भी बेटा सब सी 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 लगे हुए हैं, यहां सी इक्विवेलेंट आएगा आपका बारह बटे सात सी। ये क्या है बेटा, फेज डायगोनल, छह बटे पांच बेटा, वो रेजिस्टेंस में पांच बटे छह आता है, रेजिस्टेंस में पांच बटे छह और कैपेसिटेंस में छह बटे पांच। यहां पे बेटा बारह बटे सात है ना, अगर एक साइड से डाल के एडजेसेंट साइड से बगल से निकाल दिया दूसरे कॉर्नर से। बेटा फेस डायगोनल यहां से यहां, देखो ये एक फेस है, ये देखो एक फेस है, तो यहां से यहां सीधा face diagonal, face diagonal, face diagonal से बेटा आप निकाल दोगे तो सी इक्विवेलेंट आएगा चार बटे तीन सी। इन वैल्यूज को लर्न कर लो, अभी तक NEET में नहीं पूछा है, अगर पूछेगा तो कैलकुलेट करने का समय होगा नहीं, सीधा सीधा ऐसे ही बताएंगे। अभी भी याद है लक्ष्य बैच में इस टॉपिक को समझाने में टू आवर्स लगे थे। <laughs> लक्ष्य बैच में तो बहुत डिटेल में पढ़ा रखा था मैंने, है ना। क्लियर है ये? तो अभी तो इसको आपको लर्न ही करना होगा। एक आपका क्या हो गया है, बॉडी डायगोनल, यहां से यहां, बॉडी डायगोनल यहां से यहां, कितना हो गया अपना छह बटे पांच सी। एक आपका हो गया इस साइड से डाला बगल से निकाल दिया, ये कितना बारह बटे सात। एक फेस डायगोनल यहां से डाला, एक दो के बाद निकाला, तब कितना हो गया आपका चार बटे तीन, फेस डायगोनल यहां से इसके सामने। क्लियर? क्लियर? एक बच्चा कह रहा है इसको बारह में याद कर सकते हैं, बिल्कुल याद कर सकते हैं बेटा। इसको एक काम करते हैं, टू से मल्टीप्लाई कर दे ऊपर नीचे, तो ये कितना हो गया बारह बटे दस सी, ये हो गया बारह बटे सात, और इसको भी ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर दें, थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, राइट, ऊपर नीचे थ्री से मल्टीप्लाई कर दे, मतलब बारह के फॉर्म में कह रहा है, सारे आंसर याद कर लेते हैं। तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व बटे नाइन सी, ये भी सही है। ये हो गया बारह बटे दस सी, ये हो गया आपका बारह बटे सात सी, और ये हो गया आपका बारह बटे नौ सी।
ठीक है, क्लियर। चलो डाइइलेक्ट्रिक इन कैपेसिटर, हम लोग आ गए डाइइलेक्ट्रिक इन CAPACITORS पे। डाइइलेक्ट्रिक डालने पे क्या होता है क्या नहीं होता है, आओ देखते हैं। चलो डाइइलेक्ट्रिक क्या होता है बेटा? A dielectric और dielectric material is an electric insulator. तो dielectric is another name for insulator only. Dielectric is another name for insulator only. Next, unlike conductors, dielectric materials do not have any loosely bounded or free electrons, है ना। इंसुलेटर्स के पास क्या नहीं होते? Dielectric materials do not have any loosely bounded और फ्री इलेक्ट्रॉन्स। इनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन या लूजली बाउंडेड इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते। Next, when a dielectric material is placed in an electric field, electric polarization occurs. अगर आपने डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल को इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रख दिया है तो क्या होगा बेटा? पोलराइजेशन होगा। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया, अब इलेक्ट्रिक फील्ड इधर जा रही है तो सारे पॉजिटिव चार्ज को अपने साथ लेके जाएगी, है ना। मान लो यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड है, पहली बात तो इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होते, और जब भी आप when a dielectric material placed in electric field क्या होता है? पोलराइजेशन होता है। क्या होता है? पोलराइजेशन होता है। मतलब मान लो बेटा ये मटेरियल है, अंदर मॉलिक्यूल्स होंगे, राइट। जब आप इस पे इलेक्ट्रिक फील्ड लगाओगे यूं, तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगी? पॉजिटिव चार्जेस पे अपने डायरेक्शन में फोर्स लगाएगी और नेगेटिव चार्ज पे अपोजिट डायरेक्शन पे। तो होगा ये कि थोड़ा सा पोलराइजेशन होगा, पॉजिटिव इस तरफ, नेगेटिव इस तरफ, पॉजिटिव इस तरफ, नेगेटिव, पॉजिटिव इधर, नेगेटिव इधर, चार्ज सेपरेशन हो जाएगा अंदर। बट ओवरऑल ये क्या है बेटा? न्यूट्रल। ओवरऑल ये न्यूट्रल। इलेक्ट्रिक फील्ड लगाने से क्या होगा? मटेरियल के अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं उनका जो पॉजिटिव एलिमेंट है उस पर इधर फोर्स लगेगी, है ना। पॉजिटिव चार्जेस इस तरफ भागेंगे और नेगेटिव चार्जेस इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? पोलराइजेशन बोलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, dielectric slab between plates of capacitor. अब प्लेट्स ऑफ कैपेसिटर के बीच में हमने एक डाइइलेक्ट्रिक स्लैब डाल दिया। अब देखो क्या होगा, अब देखते हैं क्या होगा बेटा। देखो ये पॉजिटिव पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये कैपेसिटर है अपना बेटा। यहां से यहां इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी, ये इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी। अब बेटा जैसे ही ये इलेक्ट्रिक फील्ड बनी, इस डाइइलेक्ट्रिक के अंदर क्या हुआ? पॉजिटिव चार्जेस भागे इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में और नेगेटिव चार्ज भागेंगे अपोजिट टू इलेक्ट्रिक फील्ड। क्या हुआ इसका? पोलराइजेशन हो गया। जैसे ही एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लगी कैपेसिटर की, है ना, कैपेसिटर की एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड जैसे ही लगी वैसे ही क्या हुआ, इसका पोलराइजेशन हुआ। इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में पॉजिटिव चार्ज इधर भागा है और नेगेटिव चार्ज यहां चले आए। इसको ऐसे भी सोच सकते हो बेटा, नेगेटिव चार्ज किधर अट्रैक्ट हो गए, पॉजिटिव प्लेट की तरफ, और पॉजिटिव चार्ज किधर अट्रैक्ट हो गए, नेगेटिव प्लेट की तरफ। चलो ठीक है, ऐसे भी समझ में आ गया सर। इसको बोलते हैं पोलराइजेशन, है ना। नेगेटिव चार्ज किधर अट्रैक्ट हुए, पॉजिटिव की तरफ, पॉजिटिव किधर, नेगेटिव की तरफ। अब बेटा ये हमारी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसको हमने बोल दिया ई नॉट, ई नॉट, क्योंकि कोई मीडियम नहीं है तो ई नॉट। अंदर क्या हुआ बेटा, एक इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड बन गई, एक इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड, है ना। अंदर की इलेक्ट्रिक फील्ड देखो कुछ अलग ही खेल खेलना चाह रही है। अंदर क्या है, पॉजिटिव इस तरफ, नेगेटिव इस तरफ, तो अंदर क्या बन गई, एक इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड, ये ई इंड्यूस्ड, ठीक। अगर ई इंड्यूस्ड बहुत तगड़ी हो जाएगी, इतनी तगड़ी हो ई इंड्यूस्ड कि ई नॉट को कैंसिल कर दे, तब तो अंदर फील्ड क्या हो जाएगी, जीरो, जो कि मेटल्स में होती है। Electric field is zero inside the material of conductor या मेटल्स। और अगर इतनी स्ट्रांग नहीं है तो ओवरऑल फील्ड इधर ही रहेगी, बट इसके अंदर फील्ड थोड़ी सी कम हो जाएगी। इस बात को हम लोग लिख लेते हैं, due to polarization, due to polarization induced charges, induced charges, induced charges appear in dielectric, induced charges appear in dielectric, पहला पॉइंट। दूसरा point, an induced electric field E induced is produced which opposes original field, which opposes original E naught. तो होता क्या है कि इस ई इंड्यूस की वजह से डाइइलेक्ट्रिक के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड थोड़ी सी कम हो जाती है। समझो, आराम समझो, यहां से फील्ड लगाई 10, एग्जाम्पल, यहां से फील्ड लगाई 10, अंदर ई इंड्यूस्ड बनी 2, यहां से हमने फील्ड लगाई 10, जस्ट एज एन एग्जाम्पल, ऐसे सोचो हमने फील्ड लगाई 10, और अंदर ई इंड्यूस्ड बनी दो। तो बेटा अंदर ओवरऑल कितनी हो जाएगी, इस तरफ दस है, इधर दो बनी, तो अंदर ओवरऑल इसी डायरेक्शन में होगी, बट कितनी होगी, आठ, कुछ कम हो गई, है ना, है ना। Third, the E induced decreases net electric field, the E induced decreases net electric field inside dielectric. Net electric field को क्या कर देती है, कम कर देती है, क्योंकि बाहर से ई नॉट लगाया आपने दस, अंदर से दो का रिपल्शन मिल गया, तो अंदर ओवरऑल कितनी आई, आठ, है ना। सो बेटा E in dielectric, E net कितनी हो जाती है, ई नॉट बटे के, के गुना कम हो जाती है। कितने गुना, के गुना कम हो जाती है। और बेटा के को क्या बोलते हैं हम लोग, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। सर ये क्या होता है, अरे पिछले टर्म में पढ़ा था आपने, पहले टर्म पे आ, क्या बोलते हैं, रिलेटिव परमिटिविटी, रिलेटिव परमिटिविटी वही तो होता है डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, है ना। तो यहां पे के अपीयर हो गया, and K is what, dielectric constant, dielectric constant, E naught by K. बोलो clear, E naught by K. अगर इसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है तो अंदर जो नेट फील्ड बनी, ई नेट जो बनी वो होगी ई नॉट बटे के, है ना। ऐसे भी लिख सकते हो बेटा, ई नेट कितनी होगी, E naught minus E induced, और बेटा ये कितनी आई, ई नॉट बटे के। तो डाइइलेक्ट्रिक के अंदर कितनी हो गई, ई नॉट बटे के। सो बेटा क्या होता है, डाइइलेक्ट्रिक डालने से इलेक्ट्रिक फील्ड कम हो जाती है के गुना। क्यों कम होती है, because of this polarization, because of this polarization. कितना चार्ज इंड्यूस हुआ है, minus sigma I plus sigma I, इतना चार्ज इंड्यूस हुआ है, minus sigma I plus sigma I. पर पहले तो आप ये समझो कि इलेक्ट्रिक फील्ड कम हो जाती है डाइइलेक्ट्रिक के डालने से। डाइइलेक्ट्रिक के इंसर्ट करने से क्या हुआ, पोलराइजेशन हुआ, नेगेटिव चार्ज आ गए पॉजिटिव प्लेट की तरफ, पॉजिटिव चार्ज चले गए नेगेटिव प्लेट की तरफ, एक इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड बनी, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पे कम हो गई, कितनी हो गई, E naught minus E induced, और ये कितनी हो गई, E naught by K. Induced charge कितना है, minus sigma I plus sigma I. बेटा इंड्यूस्ड चार्ज भी आप चाहो तो लिख सकते हो, कितना होता है, कहां बता दूं, कहां जगह है, यहां बताने की कोशिश करता हूं। Sigma induced is equals to sigma on capacitor 1 minus 1 by K. ये होता है बेटा induced charge density. Sigma induced is equal to sigma 1 minus 1 by K. और आपसे अगर चार्ज पूछ ले तो सिग्मा इंड्यूस्ड क्या होगा, Q induced upon area. Sigma क्या होगा, Q upon area, area area cancel, Q induced is equals to Q 1 minus 1 by K. तो ये बेटा इंड्यूस्ड चार्ज की भी इक्वेशन बन गई। कितना चार्ज इंड्यूस्ड होता है that also you can tell how sigma induced is equals to sigma on capacitor 1 minus 1 by K. ये sigma induced is equal to sigma 1 minus 1 by K. और इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करें तो ई नॉट बाई के हो जाती है, ई नॉट बाई के। आगे बढ़े, चलो potential difference between plates of capacitor without dielectric, with dielectric. चलो बेटा पोटेंशियल डिफरेंस डेल्टा वी, तो आज हमने देखा डेल्टा वी क्या होता है, ई इंटू डी होता है। ये एस्टैब्लिश हो गया हमारा ये फैक्ट, ई इंटू डी वाला, इस पे कोई डाउट तो बचा नहीं है। तो बेटा यहाँ ई कितना है, ई नॉट इंटू डी हो गया, है ना। इसको मैं we not बोल लूं, नॉट क्यों बोल रहे हैं, विदाउट डाइइलेक्ट्रिक है। So V naught is E naught into D, simple, ठीक है, ऐसे लिख लेते हैं। Delta V is equals to into delta V, यहाँ पे क्या है, V naught is equals to E naught into D. यहाँ पे आए बेटा फिर से ये चीज, delta V is equals to E into D. अब की बार पोटेंशियल डिफरेंस बेटा कितना होगा, आओ देखते हैं। वी, ये इलेक्ट्रिक फील्ड कम हो गई है के गुना, तो देखो बेटा पोटेंशियल क्या हो गया, के गुना कम हो गया। सो पोटेंशियल भी के गुना कम हो जाता है डाइइलेक्ट्रिक लगाने से। क्लियर है? Delta V E into D लिखा मैंने, सो डेल्टा वी की जगह we not बोल दिया, potential difference E naught into D. Delta V E into D, electric field कम हो गई, E naught by K into D. E naught D क्या है, V naught, so V naught, तो पोटेंशियल भी के गुना कम हो गया। Next, capacitance of parallel plate capacitor with dielectric. Without dielectric मैं बोलूंगा सी नॉट, ठीक है, विदाउट डाइइलेक्ट्रिक में कैपेसिटेंस की वैल्यू को क्या बोलूंगा, सी नॉट, और विद डाइइलेक्ट्रिक क्या बोलूंगा, सी। तो बेटा C naught is equals to Q upon V naught, और यहां बेटा C is equals to Q बटे वी।
अभी आपने देखा कि पोटेंशियल भी K गुना कम हो गया है। सो यहां पे आप क्या लिख सकते हैं, Q upon V की जगह V naught by K। बेटा K ऊपर चला गया, K टाइम्स ऑफ Q बटे V naught, और Q बटे V naught क्या है, C naught है, यानी कैपेसिटेंस क्या हो गया, K times of capacitance in air. तो कैपेसिटेंस बेटा बढ़ जाता है डाइइलेक्ट्रिक लगाने से। यही एक सत्य है जो हमेशा सत्य होगा, बाकी सब चीजें कंडीशनल थी, ये भी समझो। कैपेसिटर लगाने से इलेक्ट्रिक फील्ड कम होगी, मोस्ट प्रोबेबली यस, 95% यस, अगर बैटरी वैटरी की कहानी ना फंसाए। पोटेंशियल कम होगा, यस, अगर बैटरी वैटरी की कहानी ना फंसाए। कैपेसिटेंस बढ़ेगा ऑलवेज, कुछ कर लो, कैपेसिटेंस ऑलवेज बढ़ता है। डाइइलेक्ट्रिक लगाने से कैपेसिटेंस हमेशा के टाइम्स इंक्रीज करता है, ठीक है। ये क्या है, capacitance in air, capacitance in air. तो डाइइलेक्ट्रिक लगाने से कैपेसिटेंस हमेशा इंक्रीज करता है इन एयर। क्लियर है? तो इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे डिक्रीज की बेटा, के टाइम्स कम हो गई, potential E into D, E naught into D, E क्या हो गया, ई नॉट बाई के, तो पोटेंशियल भी के टाइम्स कम हो गया। Capacitance Q by V naught लिख लिया, यहां पे Q by V, V V naught by K, तो K ऊपर गया, कैपेसिटेंस के टाइम्स बढ़ गया। If a metal और conductor is used in place of dielectric slab, अगर हम मेटल यूज कर लें या कंडक्टर यूज कर लें in place of insulator, dielectric क्या होता है बेटा, insulator, in place of insulator, तो बेटा आपको पता होगा कि मेटल के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है, जीरो होती है। क्यों जीरो हुई होगी? जितनी इंड्यूस्ड बनी उतनी अप्लाइड रही होगी, तभी तो जीरो बनी। जितनी इंड्यूस्ड होगी उतनी अप्लाइड होगी, है ना। तो बेटा यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड नेट कितनी हो जाती थी, ई नॉट बाई के, और मेटल के अंदर कितनी होती है, जीरो। तो बेटा अगर something divide by K is zero, इसका मतलब K is tending to infinite. So metal का डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट या रिलेटिव परमिटिविटी क्या होता है, इनफाइनाइट होता है। मेटल का dielectric constant, relative permittivity infinite. बेटा अगर अपन इंड्यूस्ड चार्ज की बात करें, sigma induced is equals to sigma 1 minus 1 by K. बेटा के की वैल्यू इनफाइनाइट रख दो, 1 बाई इनफाइनाइट इज जीरो हो गया, यानी सिग्मा इंड्यूस्ड सिग्मा के बराबर। तो जितना चार्ज यहां है उतना ही नेगेटिव चार्ज यहां बन गया, नेट चार्ज इस तरफ जीरो। जितना चार्ज यहां है उतना पॉजिटिव चार्ज इधर बन गया, net charge zero, electric field zero हो गई बीच में। क्लियर? क्लियर? तो ये सारी चीजें किसके लिए है बेटा, मेटल या कंडक्टर के लिए।
K की वैल्यू इन्फिनाइट रखी, वन बाई इन्फिनाइट जीरो, है ना। यहाँ पे प्लस सिग्मा, यहाँ माइनस सिग्मा हो जाएगा, है ना। यही तो है, सिग्मा इंड्यूस सिग्मा के बराबर आ रहा है, और साइन में तो अपोजिट हो गई, मतलब यहाँ पे प्लस सिग्मा तो यहाँ माइनस सिग्मा आ जाएगा, जीरो, वहाँ minus sigma plus sigma zero. Clear? Next 2010 क्या है? Two parallel metal plates having charge plus Q and minus Q face each other at a certain distance between them. If the plates are now dipped in kerosene oil tank, the electric field between the plates will, बताएं बेटा सभी लोग क्या है? Two parallel metal plates having charge plus Q and minus Q face each other at a certain distance between them. If the plates are now dipped in kerosene oil tank, the electric field between the plates will decrease. Clear है सभी को? केरोसिन ऑयल का कुछ ना कुछ K होगा और उस K की वजह से डिक्रीज कर जाएगा, E naught by K। सभी को क्लियर? C। नेक्स्ट 1999 क्या है? A parallel plate condenser with oil between the plates, dielectric constant of oil is 2, has capacitance C. If the oil is removed, then capacitance of the capacitor becomes. क्या बोल रहा है? एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है और उसके बीच में क्या है बेटा? ऑयल भरा हुआ है और ऑयल का K कितना है? 2, और इसका कैपेसिटेंस कितना बता रहा है? इसका कैपेसिटेंस C है। फिर कह रहा है if the oil is removed, तो बेटा ऑयल रिमूव कर दोगे तो एयर बचेगी, कैपेसिटेंस कितना हो जाएगा? C नॉट हो जाएगा। Then capacitance of the capacitor become C naught, तो C is equals to K C naught, तो C is equals to 2 C naught, C naught कितना हो जाएगा? C by 2 D। कई लोग भी बताएंगे यहाँ पे गलती करेंगे, ये ये तो होना ही है, ये तो होना ही है, तभी तो यार घोड़े सेलेक्ट होते हैं, गधे तैयारी करते हैं हर साल। कई लोग भी बताएंगे यहाँ, इतनी छोटी सी लॉजिक नहीं समझ पा रहे हैं, कितनी छोटी सी बात बोली है कि जब ऑयल पड़ा है तब कैपेसिटेंस सी है, तो ऑयल निकालने के बाद कम हो जाएगा ना यार, ऑयल डालने से बढ़ता है, डाइलेक्ट्रिक लगाने से बढ़ता है, तो डाइलेक्ट्रिक हटाने से कम भी तो होगा, डाइलेक्ट्रिक हटा दिया तो कम नहीं होगा क्या? नेक्स्ट NEET 2020, ये तो कई लोग ने देखा होगा सवाल, एग्जामिनेशन हॉल में देखा होगा, इतना हलवा सवाल था ये। क्या है? The capacitance of a parallel plate capacitor with air as medium is 6 microfarad. जब एयर है मीडियम तो कैपेसिटेंस कितना है? 6 माइक्रोफैराड है। With the introduction of a dielectric medium the capacitance become 30 microfarad. जब डाइलेक्ट्रिक डाल दिया तो कैपेसिटेंस कितना हो गया? 30 माइक्रोफैराड। बेटा K की वैल्यू कितनी है? 5, 5 गुना तो बढ़ गया है ना। C is equals to K C naught.
पांच गुना बड़ा है। क्या पूछा है? The permittivity of the medium is, बेटा के क्या होता है? Relative permittivity. What is dielectric constant? It is relative permittivity. पिछली क्लास में ही बताया था, ऐसा नहीं अभी बता रहे हैं आपको, जब इलेक्ट्रिक चार्जेस फील्ड तब भी बताया इलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या होता है, रिलेटिव परमिटिविटी, है ना। और रिलेटिव परमिटिविटी क्या होता है? Permittivity of medium upon permittivity of free space. खत्म बेटा। K is equals to relative permittivity is equals to permittivity, sorry, relative permittivity is equals to permittivity of medium upon permittivity of free space. K की वैल्यू कितनी है? पांच is equals to permittivity of medium upon permittivity of free space, है ना। तो बेटा परमिटिविटी ऑफ मीडियम क्या हो जाएगी? पांच times of permittivity of free space. E naught भी दे रखा है eight point eight five, so five into eight point eight five into ten की power minus twelve. Five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू फाइव एट ज़ा फोर्टी और टू फोर्टी टू, फोर फाइव एट ज़ा फोर्टी और फोर फोर्टी फोर, सो forty four point two five ten की पावर माइनस ट्वेल्व ये लग रहा है। और ये पॉइंट फोर, तो पॉइंट को इधर ले आते हैं, point zero four four two five, और ये दो इधर लाए तो टेन की power minus ten, point zero four four ten की power minus ten, option one, option one, A कह लो या वन कह लो, ऑप्शन वन या ऑप्शन ए। क्लियर सभी का? Next, a parallel plate capacitor of area A, plate separation D and capacitance C. इसका कैपेसिटेंस कितना है? C है। Is filled with three di different dielectric material having dielectric constants K1, K2 and K3 as shown. If a single dielectric material is to be used to have the same capacitance C in this capacitor, then its dielectric constant K is given by. बेटा equivalent dielectric constant पूछ रहा है, घुमा फिरा के, बहुत घुमा फिरा के equivalent dielectric constant मांगा है, equivalent dielectric constant मांगा है। A parallel plate capacitor of area A, plate separation D and capacitance C is filled with three different dielectric material having dielectric constant K1, K2, K3. If a single dielectric material is to be used have the same capacitance C in this capacitor, then its dielectric constant K is given by. कह रहा है कि इन सबको हटा के एक सिंगल डायइलेक्ट्रिक लगाएंगे हम, तो बताइए उस के की वैल्यू क्या होगी in terms of K one, K two, K three. मुझे नहीं अच्छा लग रहा है ये K one, K two, K three, मुझे एक डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के लगाना है। एक्चुअली क्या पूछ रहा है बेटा आपसे, वो के इक्विवेलेंट पूछ रहा है एक तरह से, कि अगर इन सबको हटा के मैं एक सिंगल डायइलेक्ट्रिक लगा दूं तो उसका के कितना होगा। आइए ट्राई करते हैं इसको बेटा जी। देखो अपने पास तीन अलग-अलग कैपेसिटर हैं, ऐसे इसको डील करो, तीन डिफरेंट कैपेसिटर, तभी हो पाएगा बेटा, है ना। देखो तोड़ भी दिया है, है ना, ऐसे तोड़ा ऐसे तोड़ा, इसको तीन अलग-अलग कैपेसिटर समझो। एक कैपेसिटर ये हो गया आपका C1, एक कैपेसिटर ये हो गया C2, एक हो गया C3। C1 और C2 बेटा आपको दिखाई पड़ रहा है किसमें, सीरीज की पैरेलल। देखो यहां से पॉजिटिव, यहां से नेगेटिव, तो बेटा ये दोनों तो पैरेलल कॉम्बिनेशन और उनके साथ ये सीरीज में दिख रहा है, ध्यान से देखो, यहां से लगा है ना, तो यहां से पॉजिटिव और यहां से नेगेटिव, ठीक है, ऐसे देखो, है ना। तो ये दोनों तो बेटा पैरेलल हो गए, जो चार्ज यहां से आएगा वो इसमें बटेगा, इसमें बटेगा, तो ये दोनों पैरेलल हो गए, पैरेलल में चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होता है, ठीक है। और उनके साथ नीचे वाला किसमें हो गया, सीरीज में, है ना। देखो यहां से आया चार्ज क्यू, वो डिस्ट्रीब्यूट हुआ इन दोनों में, चार्ज डिस्ट्रीब्यूट पैरेलल में होता है, फिर ये सीरीज में, ठीक है। तो बेटा पहली बात तो कि इसमें तीन कैपेसिटर हैं, तीनों को अलग-अलग नाम दे दिया मैंने, तीन कैपेसिटर हैं, ठीक है, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, इसको बोला C1, इसको बोला C2, इसको बोला C3। C1 C2 parallel and C3 उनके साथ सीरीज। और पहले C1 निकालते हैं, तो बेटा C1 is equals to क्या होगा, कैपेसिटेंस क्या होता है, एप्सिलॉन नॉट, एरिया कितना है बेटा, A by two, A by two, और डिस्टेंस कितना है बेटा, ये भी आधा हो गया, D by two, epsilon naught A by D, so D by two. और साथ में बेटा क्या लगा है, के भी लगा है, तो कैपेसिटेंस के गुना बढ़ भी जाएगा। अगर के ना होता, डायइलेक्ट्रिक ना होता, अगर इस बॉक्स में डायइलेक्ट्रिक ना होता तो इसका कैपेसिटेंस कितना होता, epsilon naught A by D, A कितना है ए बाई टू, डी कितना है डी बाई टू। बट क्योंकि डायइलेक्ट्रिक भी लगा है तो ये पूरी चीज मल्टीप्लाई हो जाएगी लास्ट में के वन से, के वन टाइम्स इंक्रीज भी करेगा डायइलेक्ट्रिक के होने से। अब यहां से टू टू कैंसिल, ये कितना हो गया बेटा, ये हो गया आपका K one epsilon naught A by D, ठीक है, ये सी वन की वैल्यू हो गई। सी टू को देखते हैं बेटा, सेम कहानी होगी सी टू के साथ। सी टू देखो, same configuration, epsilon naught A by D, D भी क्या है, डी बाई टू है, और ये भी पूरा मल्टीप्लाई हो जाएगा किससे, के टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा। टू टू इसमें भी कैंसिल हुआ, सी टू की value K two times of epsilon naught A by D. बेटा सी थ्री को देखते हैं अब, सी थ्री क्या होगा, एप्सिलॉन नॉट। अब सी थ्री का एरिया क्या है, पूरा एरिया मिल रहा है तो ए हो जाएगा, है ना, A by two, A by two, A. पर यार डी तो डी बाई टू ही मिला है इसको भी, है ना, सो हो जाएगा डी बाई टू और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के थ्री से, तो सी थ्री की वैल्यू हो जाएगी two times of K three epsilon naught A by D, two times of K three epsilon naught. अब देखो epsilon naught A by D यहां पे भी है, epsilon naught A by D यहां पे भी है, epsilon naught A by D यहां पे भी है। एक काम कर लेते हैं, थोड़ी देर के लिए हम मान लेते हैं epsilon naught A by D is equals to C, है ना, अपन ये मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए epsilon naught A by D is equals to C. तो बेटा सी वन कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा के वन सी, सी टू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा के टू सी, और सी थ्री कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू के थ्री सी। अब थोड़ा आसान लग रहा है। अब तीन कैपेसिटर हैं अपने पास, ये के वन सी, ये के टू सी और ये टू के थ्री सी। ये कितना है, K one C, K two C, two K three C. ठीक बेटा, ये दोनों पैरेलल में हैं, उनके साथ ये सीरीज में है, ये दोनों पैरेलल में, उनके साथ सीरीज में है ना। आपके C one C two parallel में है, तो बेटा सी इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, C one plus C two, यानी K one C plus K two C. तो ये कितना हो गया, K one plus K two into C हो गया। तो अब क्या बचा, कुछ ऐसा बचा है ना, है ना, ये दोनों तो ऐड हो जाएंगे, तो कितना हो गया ये K one plus K two into C हो गया। और नीचे बेटा कितना है, टू के थ्री सी है, टू के थ्री सी। ठीक है, अच्छा अब ये कह क्या रहे थे एक्चुअल में, ये कह रहे हैं if a single dielectric material is to be used to have the same capacitance C in this capacitor then its dielectric constant K is given by. अब एक सिंगल डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट लगाना है इन सब की जगह, मुझे ऐसा पसंद नहीं आ रहा, मुझे एक सिंगल डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के चाहिए इन सब की जगह। ठीक है, कर सकते हैं बेटा। ये एरिया कितना है, ए है, ये डिस्टेंस कितना है, डी है। अगर मैं इसका कैपेसिटेंस की बात करूं, इसके कैपेसिटेंस की, जिसको मैंने के मान दिया, सिर्फ एक मटेरियल लगा दिया के नाम का, तो इसका कैपेसिटेंस होगा epsilon naught A by D multiplied by K, है ना बेटा, इतना ही तो एरिया है ए और डी। अगर सब हटा के एक लगा दिया, है ना, यानी ये कितना हो गया C equivalent K times of C हो गया अपना। यहां से बेटा अपन सी इक्विवेलेंट निकालें, ये दोनों किसमें दिखाई पड़ रहे हैं अब आपको, सीरीज में दिखाई पड़ रहे हैं। ये दोनों किसमें दिख रहे हैं, सीरीज में। So one by C equivalent is equals to one upon K one plus K two into C plus one upon two K three into C. और सी इक्विवेलेंट कितना है, के सी, उठा के यहां चिपका दो, है ना। अगर यहां से मैं पूछूं इक्विवेलेंट कितना आएगा, so one by C equivalent is equals to one upon K one plus K two into C plus one upon two K three into C. C equivalent कितना है, K C. So one by K C is equals to one upon K one plus K two into C plus one upon two K three into C. C C C cancel, one by K is equals to one upon K one plus K two plus one upon two K three. देखो ऐसा कोई ऑप्शन है, one upon K is equals to one upon K one plus K two plus one upon two K three. ये सी कहां आ रहा है, सी में टू के थ्री ऊपर लिखा है लल्ला मुन्ना, सी में देखो टू के थ्री ऊपर साइड लिखा हुआ है, ये तो गलत हो जाएगा ना। एक क्वेश्चन और करो फिर ब्रेक की बात करेंगे। के थ्री को भी दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। अब भाई क्वेश्चन में बोलेगा तो कर देंगे, अगर क्वेश्चन ये करने को कहेगा तो वो भी कर देंगे हम लोग। क्लियर? डी, डी तो नहीं आ रहा मेरा। क्लियर? चलो फेज टू 2016, आओ, a parallel plate capacitor of area A, a parallel plate capacitor of area A, clear है? पिछले वाला सवाल समझ में आया? क्या किया मैंने? कुछ नहीं किया यार, बहुत सिंपल। मैंने बोला एक कैपेसिटर ये, एक ये, धीमे धीमे किया एकदम। इसका capacitance epsilon naught A by two upon D by two into K one, एकदम सिंपल तो किया मैंने। C one epsilon naught A by two D by two into K one, तो K one epsilon naught A by D, A epsilon naught A by D को सी मान लिया। इधर से सी टू निकाला, सी टू क्या है, K two into epsilon naught A by two upon D by two, तो ये के टू क्या हो गया, ये के टू सी। सी थ्री क्या हो गया, एप्सिलॉन नॉट पूरा area A upon D by two into K three, तो two times of K three into C कर दिया, सिंपल है ना। आईआईटी में के थ्री को डिवाइड करके, अरे तो यार वहां पे सवाल रहा होगा के थ्री को दो पार्ट्स में काटा होगा, क्लियर। उसके बाद सी वन सी टू किसमें है बेटा, C one C two parallel में है, तो उनका इक्विवेलेंट निकाल लिया ये, और सी थ्री इसके साथ सीरीज में। अब हमने कहा इन दोनों का इक्विवेलेंट ये बन गया, one by C equivalent, one by C one plus one by C two, है ना ये। फिर हमने कहा इनको हटा के एक लगा दें तो सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, epsilon naught A by D into K, epsilon naught A by D को हमने क्या माना था, सी, तो सी इक्विवेलेंट जगह के सी रख दिया, खत्म। नेक्स्ट चलो फेज टू 2016, सिमिलर क्वेश्चन है। A parallel plate capacitor of area A, plate separation D and capacitance C is filled with four dielectric materials having dielectric constant K1, K2, K3 and K4. अब चार आ गए हैं। As shown in the figure, if a single dielectric, देखो एकदम सेम सवाल है, if a single dielectric material is to be used to have the same capacitance C in this capacitor, then its dielectric constant K is given by. If a single dielectric material is to be used to have the same capacitance C in this capacitor, then its dielectric constant K is given by. अगर मैं इन सबको हटा के एक सिंगल डायइलेक्ट्रिक मटेरियल डालना चाहूं तो क्या होगा? आ जाओ बेटा, इसको भी हम लोग डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में कर लेते हैं। एक कैपेसिटर ये हो जाएगा अपना, ठीक है, सी वन, एक ये हो जाएगा अपना सी टू, एक ये हो जाएगा अपना सी थ्री, एक ये हो जाएगा अपना C four. C one, C two, C three किसमें है? पैरेलल में है, और उसके साथ सी फोर किसमें है? सीरीज में है। बेटा सी वन की वैल्यू बोलिए, एप्सिलॉन नॉट एरिया कितना है, ए बाई थ्री, डिस्टेंस कितना है, डी बाई टू, और साथ में मल्टीप्लाई किससे करेंगे, के वन से, तो कितना हो गया टू बाई थ्री, सी वन की value two by epsilon naught A by three, epsilon naught A by D होता है, epsilon naught A by three D by two into K one, so two by three K one epsilon naught A by D, ठीक है बेटा। Epsilon naught A by D को अपन सी ले लेते हैं तो कितना हो जाएगा two by three K one C, बोलो सही है, two by three K one C. Similarly बेटा अगर आप सी टू को देखो, epsilon naught A by D को मैंने क्या ले लिया, सी ले लिया, सही है।
है ना। कितना हो जाएगा ये two by three epsilon naught A by D into K one, इसको मैंने सी ले लिया, so two by three K one into C. बेटा सी टू एकदम सेम है तो बाहर उसको कैलकुलेट करने की कोई जरूरत नहीं है, सीधा क्या लिख दोगे two by three K two into C. C two और सी वन में क्या फर्क है, के वन के टू का है, बाकी एकदम सिमिलर है, है ना, सी टू एकदम सिमिलर है, so two by three K two into C. C three कितना हो जाएगा बेटा two by three K three into C, और ये तीनों किसमें हो गए, पैरेलल में हो गए, सीधा सीधा। लास्ट बेटा सी फोर को अगर देखें तो सी फोर क्या होगा, एप्सिलॉन नॉट, पूरा एरिया ले रहे हैं। अगर सी फोर को देखें हम तो सी फोर में पूरा एरिया लेना पड़ेगा, एप्सिलॉन नॉट ए, डिस्टेंस कितना है D by two into K कितना है बेटा इसका के फोर है, तो ये कितना हो जाएगा two K four epsilon naught A by को C, so two K four into C. अब देखो C one C two C three किसमें है, पैरेलल में है, C one C two C one C two C three parallel में, और इनके साथ सी फोर किसमें है, सीरीज में, तो C one C two C three का इक्विवेलेंट निकल आएगा, तीनों को जोड़ देंगे, है ना, ये तीनों पैरेलल में है, C one C two C three in parallel, तो बेटा इक्विवेलेंट हो जाएगा C one plus C two plus C three, कितना है two by three K one C, two by three K two C, two by three K three C, तो हो जाएगा two by three C common K one plus K two plus K three, ठीक है, ठीक। नीचे कितना है C four, two times of K four C, right, two times of K four C, और ऊपर क्या आ रहा है two by three K one plus K two plus K three into C. अब हम चाहते हैं इसको हटा के हम एक सिंगल लगा दें, इन सबको हटा के हम सिंगल एक डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के एरिया ए डिस्टेंस डी, तो बेटा इसका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस हो जाएगा epsilon naught A by D into K, तो बेटा कितना हो गया के टाइम्स ऑफ सी हो गया। और इसका इक्विवेलेंट बेटा वो निकाल लेते हैं, वन बाई इसका equivalent one by C equivalent is equals to one upon two by three K one plus K two plus K three into C plus one upon two times of K four into C. C equivalent क्या है, के सी है, so one upon K C is equals to three ऊपर चला जाएगा, three by two K one plus K two plus K three into C plus one upon two times of K four into C. C C cancel हो गया। सो One by K is equals to three upon two, two, two को इस तरफ भेज सकते हैं ना, सो टू बाई के, टू को इस तरफ भेज दिया, three upon K one plus K two plus K three plus one upon K four, है ना। टू कॉमन होके उधर चला गया, two by K three upon K one plus K two plus K three plus one by K four. Clear? Clear? C one, C two, C three series में नहीं बेटा, पैरेलल में ना। यहां से देखो ना, ऐसे आ रहा है, के वन को, के टू को, के थ्री को, के फोर को वन मान लेंगे। ये सब तुमको कोई बताएगा नहीं एग्जाम में आके कि वन मानेंगे कि नहीं। और दिक्कत क्या है ना, तुम्हारे ये वन मानने टू मानने में एक साथ दो ऑप्शन मैच कर जाएंगे, है ना, एक साथ दो ऑप्शन मैच कर जाएंगे, दिक्कत ये है। तो जहां वो पॉजिटिव जा रहा था वो नेगेटिव मार्किंग की तरफ चला जाएगा वो स्टेप आपका। तो ऐसे क्वेश्चन को उस टाइम छोड़ के, या जब आपका टाइम बच रहा हो तब अटेम्प्ट करना है, या आपकी प्रैक्टिस बहुत तगड़ी सेट हो। जैसे मेरी प्रैक्टिस बहुत तगड़ी होगी, मैं जैसी देखो मैं ऐ-, ऐसे, यार जब कर रखे हैं अपन तो क्या करेंगे, अच्छा इसको सी वन है तो सी वन होगा epsilon naught A by three D by two into K one, तो ये दिख रहा है two by three K one C, दिमाग में आया ये two by three K two C, two by three K three C, तीनों को जोड़ लिया पैरेलल में, two by three C common K one plus K two plus K three, नीचे वाला देखा epsilon naught A upon D by two, two पर आ रहा है यानी two times of K four C, यहीं का यहीं दिमाग में चल गया, ये आ गया two times of K four C, और ऊपर क्या है two by three C common K one plus K two plus K three. अब मुझे पता है ये दोनों किस में है, सीरीज में, और इनको इक्वेट कराना है कैसे, जो के है इसका इक्विवेलेंट कितना आता है, के सी आता है, तो one by C equivalent one by C one plus one by C two. तब ऐसे दिमाग लगाते हैं आप। एक बार पेपर हो जाएगा और पेपर मेरे हाथ में आएगा तो उस क्वेश्चन में मैं बता दूंगा के की वैल्यू वन रख के आंसर आएगा कि टू रख के आएगा। पर जब तुम एग्जामिनेशन हॉल में बैठे होगे तब मैं अपने रूम में बैठा हूंगा, अपने घर में बैठा हूंगा, तब तुम्हें वहां आके कोई नहीं बताएगा कि इसके इस टाइम इसके लिए वन रख लें या टू रख लें, एन की वैल्यू वन रख के चेक कर लें कि जीरो रख के चेक कर लें। वहां आके आपके दिमाग में डालेगा कौन कि यार सबको इस टाइम बराबर लेना है, या किसी एक को जीरो ले लेते हैं, या ऐसा कर लेते हैं, या ऐसा कर लेते हैं। क्या पता तुमने जो स्टेप लिया, किसी एक को जीरो लिया, वो करने के बाद तीन आंसर तुम्हारे मैच कर जाएं और तुम चेक ही ना करो, तुम्हारा एक मैच करे तुम मार के आगे बढ़ जाओ। तो हो सकता हो ये क्वेश्चन तुमसे नहीं होना था, अदरवाइज नहीं होना था, ना नुकसान था ना फायदा, पर तुमने गलत कर दिया।
गलत करके भाई तुम नेगेटिव लेके आ गए हैं। तो इसमें ये प्रॉब्लम है वैल्यू सब्स्टिट्यूशन में। वैल्यू सब्स्टिट्यूशन में दिमाग लगता है, और वैल्यू सब्स्टिट्यूशन में दिमाग कब लगाते हैं? पेपर देने के बाद, जब पेपर हाथ में आधा घंटा बैठ के सोचते हैं, पंद्रह मिनट सोचते हैं, अच्छा वन रख के चल रहा है क्या, नहीं टू रख के, अच्छा नहीं जीरो रख के तो यह तो सही हो रहा है, पर इसमें तो दो ऑप्शन मैच कर रहा है, then it's possible. Examination hall में अगर वो क्वेश्चन सेम आ गया तब तो ठीक है, वैल्यू डिफरेंट है तो मुश्किल है। बात समझ में आई है ना? अभी तुमको मजा आएगा, अभी तुम वैल्यू रख के चेक कर लिए, कर ले गए, एग्जाम में गए, फिर क्या हुआ? वहां के कान में कौन बताएगा कि इसकी वैल्यू वन डालें कि टू डालें कि थ्री डालें, कि जीरो रख के चेक कर लेते हैं वो, और जीरो रख के दो मैच कर गए, गए काम से भैया फिर तो। और दो चेक करने के चक्कर तुम एक ही चक्कर के मार के भी आगे बढ़ गए कि ये तो सही हो गया, तब तो गए। तो ये दिक्कत है वैल्यू पुटिंग में, है ना, वैल्यू पुटिंग में ये इश्यू होता है। ये चीजें पेपर जब हाथ में आ जाए ना, उसके बाद आधा घंटा या पंद्रह मिनट उस पर रिसर्च करके आप निकाल सकते हो कि जीरो रख के सही आंसर आ रहा है, माइनस वन रख के आ रहा है कि वन रख के आ रहा है। बट एग्जामिनेशन हॉल के अंदर आपके दिमाग में ये क्लिक कर जाए, here any toppers interview, here any toppers interview, they never do this value substitution and all this thing, never. किसी भी टॉपर का इंटरव्यू खोल के देख लो, कभी ये सब कहीं कुछ ये सब नहीं करता कोई। टॉपर को पता है यार ये सब में <laughs> रिस्क है, बहुत बड़ा रिस्क है। क्लियर हुई बात? टॉपर कैसे करता है? इसी चीज की स्पीड पकड़ता है। Winners don't do different things, they do the same thing differently. कुछ नई चीज नहीं करते, इसी को और स्पीड में करते हैं, स्पीड डेवलप कर लेते हैं। सवाल उनके चार बार प्रैक्टिस किए होते हैं, उसी में स्पीड पकड़ते हैं वो। क्लियर है बात? चलो, तभी तो बोला जाता है winners don't do different things. ऐसा नहीं कुछ नई चीज करके आएंगे विनर्स, यही चीज को और स्पीड में करेंगे और क्रिएटिवली करेंगे, दिमाग में उनके चीजें मेमोराइज्ड होंगी ढेर सारी, ये होगा। व्हेन डायइलेक्ट्रिक, जो वैल्यू रखने वाला कर रहे हो तुम करोगे, पर इससे तुम्हारे NEET का स्कोर चार सौ पांच सौ वाले स्कोर वाले ये बच्चे हैं, ये जो ये काम कर रहे हैं, ये साढ़े छह सौ वाले स्कोर वाले बच्चे थोड़ी ना है यार, जो इस पे डिपेंड होके जा रहे हैं कि वहां वैल्यू रख के हम चेक करके एक आंसर निकाल ले जाएंगे। व्हेन डायइलेक्ट्रिक, अच्छा उसमें है क्या, अब आपने वैल्यू रख के चेक किया, तीन आंसर मैच किए, आता था क्वेश्चन, दो मिनट पहले के चले गए, अब बचे हुए टाइम में तुम आओगे फिर वापस सवाल करने, फिर से उतना ही टाइम लगेगा उसमें, है ना। तो ये दिक्कत है। When dielectric is partially filled, आ जाओ, जब डाइइलेक्ट्रिक को पार्शियली फिल करें, पूरे स्पेस में नहीं, आधे स्पेस में डाला, टी थिक में डाला, ये When dielectric is partially filled, there is no shortcut to success, remember this. When dielectric is partially filled, तो आपने आधा फिल किया टी थिकनेस का। अच्छा, अब पूछ रहा है कि आपका क्या कैपेसिटेंस होगा, क्या कहानी होगी। आइए समझते हैं बच्चों, बड़ा बढ़िया कॉन्सेप्ट है। देखो आपने पार्शियली फिल किया, यहां इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, ई नॉट, यहां इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, ई नॉट, और यहां इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, ई नॉट बाई के, थोड़ी सी कम हो जाएगी। आओ बेटा पोटेंशियल डिफरेंस निकालते हैं प्लेट्स के बीच का। Delta V is equals to क्या था, ई इंटू डी। पर दिक्कत क्या है बेटा, यहां इलेक्ट्रिक फील्ड वेरी कर रही है, ई नॉट है, फिर ई नॉट बाई के है, फिर ई नॉट हो गई। अच्छा तो बेटा ई नॉट कहां पे है, यहां पे और यहां पे, यानी कितने डिस्टेंस में, डी माइनस टी, है ना। इसको एक काम करो साइड में खिसका दो, डायइलेक्ट्रिक को साइड में खिसका दो। तो ई नॉट कितने रीजन में है, डी माइनस को यहां साइड में ऐसे कर दो, तो ई नॉट कितने रीजन में है, डी माइनस टी में। So delta V is equals to E naught कितने रीजन में है, डी माइनस टी में। बचे हुए रीजन में क्या है बेटा, ई नॉट बाई के, कितने रीजन में, टी थिकनेस में, plus E naught by K into T. बोले बात समझ में आई? अपन क्या कर रहे हैं, सिंपल ई इंटू डी, अपन क्या कर रहे हैं, सिंपल ई इंटू डी कर रहे हैं, एकदम सिंपल ई इंटू डी कर रहे हैं। तो बेटा जैसे ही इस डायइलेक्ट्रिक को साइड खिसकाओगे आप, ये आपने इसको ये साइड खिसका दिया, इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी है, ई नॉट, कितने डिस्टेंस में, डी माइनस टी में, इसको साइड में किया डी माइनस टी में, so E naught into D minus T. फिर ई नॉट बाई के कितनी थिकनेस में है, टी में, so E naught by K into T कर दिया, ये डेल्टा वी हो गया। Delta V is equals to E naught common ले लिया, D minus T plus T by K. अब बेटा ई नॉट क्या होता था याद करो, इनके बीच की इलेक्ट्रिक फील्ड, इनके बीच की इलेक्ट्रिक फील्ड, इसकी वजह से भी इधर, इसकी वजह से, याद है कि फिर से करें, यहां पे याद है प्लस सिग्मा, यहां पे माइनस सिग्मा, यहां पे फील्ड, इसकी वजह से sigma by two epsilon naught, और इसकी वजह से भी sigma by two epsilon naught. Net electric field कितनी होती थी, दोनों को जोड़ के सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट। बोलो क्लियर है ये बात, बोलो क्लियर है? इसकी वजह से अगर इस पे प्लस सिग्मा, इस पे माइनस सिग्मा, ठीक है, तो बेटा इसकी वजह से फील्ड कितनी होगी, sigma by two epsilon naught, और इसकी वजह से भी sigma by two epsilon naught. तो ये बेटा दोनों को जोड़ दो तो ई कितना हो जाएगा, सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा। तो यहाँ पे ई नॉट की जगह sigma by epsilon naught D minus T plus T by K.
ठीक है, D minus T plus T by K, delta V. बेटा सिग्मा क्या होता है? Q by A. So delta V is equals to Q by epsilon naught A D minus T plus T by K. अब बेटा देखो Q by delta V क्या होता है? कैपेसिटेंस, है ना। Q by delta V क्या हो जाएगा? Capacitance. Capacitance is Q by delta V. तो बेटा यहां से Q by delta V epsilon naught A upon this, Q by delta V epsilon naught A upon this, upon D minus T plus T by K, D minus T plus T by K, है ना। जैसे मान लो बेटा यहां पे एक प्लेट ये है, एक प्लेट ये है, ये डिस्टेंस d है, एक यहां पे प्लेट लगी है टी वन थिकनेस की, डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के वन, एक दूसरी प्लेट लगी है टी टू थिकनेस की, डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के टू, ठीक है। एरिया ऑफ प्लेट ए है। फाइंड दी कैपेसिटेंस, बताएं बेटा इसका कैपेसिटेंस। देखो ऊपर सेम एप्सिलॉन not a, ऊपर कोई चेंज नहीं, नीचे d माइनस, पहले वो थिकनेस हटा दो जो एयर की नहीं है, मतलब जो एयर की है वो ले लो, d minus T one minus T two, दोनों को हटा दो बेटा, टी वन टी टू को दोनों को, है ना। C is equals to epsilon naught A upon D minus T plus T by K. देखो यहां क्या हो जाएगा, C is equals to epsilon naught A upon D minus T one minus T two plus T one by K one plus T two by K two. D minus T plus T by K, D minus T one minus T two plus T one by K one plus T two by K two. Clear? ये बात समझ में आई? क्लियर हुई? D minus T one minus T two, T one by K one plus T two by K two. Clear? अच्छा, epsilon naught A upon D minus T, पहले D minus T air का डिस्टेंस ले लिया, फिर plus T by K. E versus X graph बनाना है बेटा, इसका E वर्सेस एक्स ग्राफ बनाएंगे हम। यहाँ पे एक्स की वैल्यू को जीरो लेंगे और यहाँ आते आते एक्स की वैल्यू डी हो जाएगी। बेटा यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड ई नॉट होगी, बीच में ड्रॉप करेगी, ई नॉट बाई के हो जाएगी, यहाँ उठ के फिर से ई नॉट हो जाएगी। तो ई वर्सेस एक्स का ग्राफ बनाएंगे बच्चा हम लोग।
E versus X का ग्राफ बनाएंगे हम लोग, ठीक है। यहाँ x की वैल्यू जीरो, फिर क्या है बेटा स्टार्टिंग में electric field E naught, E naught, E naught, constant है थोड़ी देर के लिए, तो कांस्टेंट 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 चली। फिर बीच में क्या हुआ बेटा, गिर गई, कितनी गिरी, ई नॉट बाई के, थोड़ी सी कम हो गई, ये थोड़ी देर कितनी है ई नॉट बाई के, फिर वापस उठ गई, फिर कितनी हो गई ई नॉट। तो ये ग्राफ बनेगा इलेक्ट्रिक फील्ड वर्सेस एक्स का। पहले इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट है, फिर ई नॉट बाई के चल रही है, फिर उठ के वापस ई नॉट हो गई। Clear? Clear? Next, find capacitance of arrangement shown. कर लोगे बेटा ये, इसका कैपेसिटेंस क्या हो जाएगा, ये तो बता ही दिया मैंने, epsilon naught A upon D, अभी यही तो बता रहा था ना, find capacitance of arrangement, epsilon naught A upon D minus T one minus T two plus T one by K one plus T two by K two, खत्म। E वर्सेस एक्स ग्राफ बनाना है बेटा फिर से, यहाँ x की वैल्यू जीरो, यहाँ आते आते x की वैल्यू d कर लेंगे बेटा। इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे ई नॉट होगी, यहाँ पे E naught by K one, यहाँ पे E naught by K two, बीच में फिर से ई नॉट रहेगी, और यहाँ पे ई नॉट। तो यहाँ पे electric field E naught, E naught by K one, फिर E naught, E naught by K two, फिर ई नॉट। तो बेटा E वर्सेस एक्स का ग्राफ बनाएंगे, E वर्सेस एक्स का ग्राफ बनाएंगे। पहले इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी है, ई नॉट है, फिर घट गई E naught by K one, फिर बढ़ गई ई नॉट, फिर E naught by K two, मान लेते हैं इस बार कम घटी, अपन मान लिया K one is greater than K two, तो यहां पे फील्ड ज्यादा घटी है, वहां पे थोड़ी कम घटी। उसके बाद फिर से क्या हो गई, ई नॉट हो गई। ये ग्राफ बना, बोलो क्लियर है? पहली बार ज्यादा घटी, के वन बड़ा था, के टू छोटा था तो कम घटी। क्लियर? तो ये हो गया E versus X graph. E naught, E naught by K one, फिर से E naught, E naught by K two थोड़ा कम गिराया, फिर ई नॉट। सवाल बेटा, find the capacitance of the arrangement shown and also sketch the E versus X graph. बताएं बच्चों, E versus X graph भी बताना है और कैपेसिटेंस भी बताना है। Find the capacitance of the arrangement shown and also sketch the E versus X graph. बेटा कैपेसिटेंस क्या होगा, epsilon naught A upon D minus T one minus T two plus T one by K इसके लिए। और मेटल के लिए बेटा के कितना होता है, इनफाइनाइट होता है। मेटल के लिए के की वैल्यू क्या होती है, इनफाइनाइट। मेटल या कंडक्टर के लिए के कैसा होता है, इनफाइनाइट।
तो plus T one by K plus T two बटे इनफाइनाइट। तो बेटा ये तो जीरो हो जाएगा, तो C is equals to epsilon naught A upon D minus T one minus T two plus T one by K, और टी टू का तो खेल खत्म हो गया। क्लियर? सर आपने बीटेक कौन सी ब्रांच से करी? मैंने कब कहा कि मैंने। आगे बढ़ते हैं, ब्रेक देते हैं, बस रुक जाओ, एक सवाल करा के देते हैं। फिर क्या बेटा इसका ई वर्सेस एक्स ग्राफ बनाना है। ई वर्सेस एक्स ग्राफ, ये समझ में आया कि नहीं? बस के की जगह मेटल में इनफाइनाइट रख दिया तो T two by K two में इनफाइनाइट, वो जीरो हो गया। ई वर्सेस एक्स ग्राफ, चलो बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करते हैं। यहां पे हो जाएगी ई नॉट, यहां पे ई नॉट बाई के, यहां पे ई नॉट, यहां पे बेटा जीरो हो जाएगी फील्ड मेटल के अंदर, और फिर वापस ई नॉट हो जाएगी। तो ग्राफ बनेगा पहले ई नॉट, फिर ई नॉट बाई के गिर गई, फिर ई नॉट, फिर जीरो हो गई, फिर उठ के ई नॉट। क्लियर? ई नॉट गिरी, ई नॉट बाई के, ई नॉट, फिर जीरो हुई, फिर ई नॉट। क्लियर? चलो 2014 क्या है? Thin dielectric slabs of dielectric constant K1 and K2, K2 is greater than K1। ध्यान देंगे बेटा, K2 is greater than K1, ये K2 है, ये K1 है, and K2 is greater than K1. The variation of electric field E between the plates with distance d as measured from plate P is correctly shown by. बताएं बच्चों, बताएं करेक्ट ऑप्शन बताएं इसका, करेक्ट ऑप्शन बताएं। सी सी सी, कोई बी बोल रहा है, कोई सी बोल रहा है। आओ देखते हैं बेटा, पहले इलेक्ट्रिक फील्ड ई नॉट होगी, ये है, पहले ई नॉट होगी, फिर ई नॉट बाई के वन होगी, फिर ई नॉट होगी, फिर ई नॉट बाई के टू होगी, फिर ई नॉट होगी। क्लियर है? अब देखो क्या है, K two greater than K one, यानी यहाँ पे ज्यादा घटेगी, के टू बड़ा है बाद में ज्यादा घटेगी। तो पहले ई नॉट फिर बढ़ गई, गलत हो गया, पहले ई नॉट फिर घटी, फिर वापस ई नॉट फिर और घटी, फिर ई नॉट, और ये सही है। ये पहले ई नॉट फिर घटी, फिर ई नॉट फिर ज्यादा बढ़ गई, गलत हो गया, ई नॉट फिर जीरो, ये भी गलत हो गया। C is the correct option, only C is the correct option. Clear है? अब आ जाते हैं बेटा, एक और ब्रेक लेते हैं, फिर इसको स्टार्ट करते हैं। लास्ट टॉपिक है आपका, मैक्स टू मैक्स 40 मिनट्स का बच्चा है, मैक्सिमम 40, इससे कम ही होगा मेरे ख्याल से, 35 टू 40 मिनट्स मान लो, 12 मिनट्स ब्रेक लेते हैं, आते हैं।
आइए अब हम लोग चलते हैं आखिरी सेक्शन की तरफ, dielectric inserted, battery connected and battery removed. ठीक है, डिस्कनेक्टेड पे आ जाओ कि बैटरी का क्या रोल होता है। Case 1, when battery is disconnected and then dielectric is inserted slowly. क्या किया बेटा, बिफोर एक बैटरी लगा रखी है जिसका ईएमएफ वी नॉट है, तो प्लेट्स के बीच का पोटेंशियल कितना होगा बेटा, वी नॉट हो जाएगा जो बैटरी दे रही है। इलेक्ट्रिक फील्ड मान लेते हैं ई नॉट है इस टाइम। ठीक है, स्टार्टिंग में पहले क्या है, बिफोर जब बैटरी कनेक्टेड है तब कहानी क्या है, व्हेन बैटरी इज डिस्कनेक्टेड पहले बैटरी हटाएँगे and then dielectric is inserted slowly. तो पहले बैटरी लगी हुई है, प्लेट्स के बीच का पोटेंशियल, जो बैटरी का potential V naught, electric field E naught मान लेते हैं बेटा। चार्जेस ऑन प्लेट को क्यू नॉट मान लेते हैं कि प्लेट्स पे चार्ज कितना है, क्यू नॉट है। कैपेसिटेंस को सी नॉट मान लेते हैं बेटा। और एनर्जी जो है प्लेट्स में, जो एनर्जी स्टोर्ड है उसको यू नॉट मान लेते हैं। ठीक है, इतनी कहानी की हमने। फिर इधर आए हम लोग, बैटरी हटा दी। बेटा जब आप बैटरी रिमूव करते हो, जब आप बैटरी रिमूव करते हो, जब आप बैटरी हटा देते हो, तो क्या होता है कि जो चार्ज आप दे चुके हो CAPACITORS की प्लेट्स को, वो चार्ज वहाँ से कंजर्व रहेगा। क्यों कंजर्व रहेगा? क्योंकि अब ये प्लेट्स कैसी हैं, आइसोलेटेड हैं, कोई बाहर से आके इनको चार्ज तो देगा नहीं। तो आपने जब बैटरी डिस्कनेक्ट किया तो यहाँ से यहाँ क्या होगा बेटा, चार्ज आपका कंजर्व्ड रहेगा। चार्ज क्या रहेगा, कंजर्व्ड रहेगा, चार्ज कंजर्व्ड। और क्या किया बेटा, यहाँ पे आपने एक डाइइलेक्ट्रिक डाल दिया, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के मान लेते हैं। आपने बैटरी हटाई बेटा, तो बैटरी जो चार्ज दे चुकी है अब वो चार्ज तो रहेगा ही, and charge will remain conserved.
ठीक है, जो चार्ज है वही चार्ज रहेगा और आपने डाइइलेक्ट्रिक डाल दिया, तो बेटा चार्ज जो था वही रहेगा। तो चार्ज की बात करें तो charge will remain Q naught. अच्छा बेटा, जब भी आप डाइइलेक्ट्रिक डालते हो कैपेसिटेंस हमेशा इंक्रीज करता है, ऑलवेज। यही एक चीज फिक्स्ड है कि अगर आपने डाइइलेक्ट्रिक डाला है तो कैपेसिटेंस बढ़ जाएगा। चार्ज की बात करें तो चार्ज वही रहा क्यू नॉट, कैपेसिटेंस बेटा बढ़ जाएगा तो कितना हो जाएगा के सी नॉट, कैपेसिटेंस बढ़ जाएगा। दूसरी बात बेटा, यहां इलेक्ट्रिक फील्ड ई नॉट है, अब यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी हो जाएगी, नई electric field E naught by K. बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड कम हुई तो पोटेंशियल भी कम हो जाएगा, है ना। डेल्टा वी क्या होता है, E into D, right. What is delta V, it is E into D. तो बेटा डी तो चेंज होगा नहीं, डिस्टेंस बिटवीन प्लेट, ई के गुना कम हुई है तो पोटेंशियल भी के गुना कम हो जाएगा। फिर बात करते हैं बेटा हम लोग, देखो वी की बात हो गई, वी के गुना कम हुआ, ई के गुना कम हुआ, चार्ज एज इट इज रहा, कैपेसिटेंस के गुना बढ़ गया। लास्ट में बात करते हैं एनर्जी की, लास्ट बात करते हैं एनर्जी की। तो बेटा फॉर्मूला लगा लेते हैं, कोई भी फॉर्मूला यूज कर लो, half C V square use करना चाहो वो यूज कर लो, Q square by two C use करना चाहो वो कर लो। Q square by two C अगर मैं लगाऊं तो क्यू नॉट तो वही है बेटा, सी क्या हुआ है, के टाइम्स बढ़ गया है, है ना। एनर्जी के लिए यहां पे लिख लेते हैं बीच में, अगर हम यहां की एनर्जी देखना चाहें यू, तो यू क्या होगी, Q square by two C. तो क्यू तो बेटा सेम है, क्यू नॉट स्क्वायर, सी क्या हो गया बेटा, के टाइम्स बढ़ गया है, तो टू के सी नॉट। बेटा ये जो एनर्जी है ये कितनी होगी, क्यू नॉट स्क्वायर अपॉन यहाँ पे कैपेसिटेंस कितना है टू सी नॉट, और यहाँ पे Q naught square upon two K times of C naught, यानी एनर्जी भी बेटा क्या दिख रही है हमको, के टाइम्स कम होती हुई। एनर्जी भी क्या हो गई हमारी, के टाइम्स कम हो गई। कैसे निकाला बेटा हमने, फिर से देख लो। एनर्जी के लिए क्या बोला हमने, एनर्जी के लिए हमने बोला Q naught Q square by two C. Charge तो सेम रहा, जब बैटरी हटाते हैं तो जो चार्ज बैटरी दे के गई है वही चार्ज अब स्टोर्ड रहता है, ठीक। तो क्या हो गया, क्यू नॉट का स्क्वायर और सी कितना है, K C naught, two K C naught. अब आप देखो यहां Q naught square upon two C naught था, वहां के टाइम्स कम हो गया है energy, so energy is U naught बटे के। सो अगर एनर्जी की बात करें तो एनर्जी भी घट गई यू नॉट बटे के। क्लियर, एनर्जी भी कम होगी। आ जाओ बेटा इसको जल्दी से समराइज करते हैं अपन, ठीक है। यहां बैटरी ऐसे कर लेते हैं, बिफोर आफ्टर, बिफोर और यहाँ पे आफ्टर। बैटरी हटाई और डाइइलेक्ट्रिक डाला, बैटरी हटाई और डाइइलेक्ट्रिक डाला। तो बेटा स्टार्टिंग में चार्ज क्यू नॉट था, बाद में भी चार्ज क्या रहेगा, क्यू नॉट रहेगा। बैटरी हटाने के बाद चार्ज चेंज नहीं हो सकता, ये याद रखो। जो चार्ज एक्यूमुलेट कराता है वो बैटरी होती है। एक बार बैटरी गया, system isolated, charge can not change. बेटा कैपेसिटेंस, अगर डाइइलेक्ट्रिक आएगा तो कैपेसिटेंस तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा ऑलवेज। तो डाइइलेक्ट्रिक आया तो कैपेसिटेंस बढ़ा। बेटा अब इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करें, क्योंकि डाइइलेक्ट्रिक डाल दिया तो electric field E naught by K. बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड घटी तो पोटेंशियल भी घटेगा, वी नॉट बाई के। और बेटा अगर एनर्जी की अपन बात करें तो एनर्जी हमने देखा क्या, Q naught square by two K C naught, है ना, यहाँ पे Q naught square by two C naught, Q naught square by two K C naught, यानी एनर्जी भी के गुना कम होती है। क्लियर? चलो सवाल देखते हैं। 2015 का सवाल है, क्या है? A parallel plate air capacitor of capacitance C is connected to a cell of EMF V and then disconnected from it. A dielectric slab of dielectric constant K, which can just fill the air gap of the capacitor, is now inserted in it. Which of the following is incorrect? Incorrect. The potential difference between the plates decreases K times. बेटा ये तो सही है। पहले क्या है? A parallel plate air capacitor of capacitance C is connected to a cell of EMF V and then disconnected from it. A dielectric slab of dielectric constant K, which can just fill the air gap of the capacitor, is now inserted. तो बेटा पहले पोटेंशियल कितना है? पहले मान लेते हैं चार्ज Q, तो बाद में भी चार्ज Q रहेगा। पोटेंशियल पहले V है तो बेटा पोटेंशियल तो घट जाएगा, V naught by K। Electric field है ना, यहाँ पे नॉट नहीं यूज करते, V by K, इन्होंने V use किया। E है तो कितनी हो जाएगी, E by K। Capacitance C है, क्या हो जाएगा, K C, ये तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। एनर्जी U है, क्या हो जाएगी, U by K। चलो, the plate, the potential difference between the plates decreases K times, तो बेटा ये तो करेक्ट है। फिर the energy stored in the, uh, capacitor decreases K times, ये भी करेक्ट है। The change in energy stored is half C V square one by K minus one, ये और चेक कर लेते हैं बेटा सी ऑप्शन को।
सी ऑप्शन चेक कर लेते हैं। The energy stored, the change in energy stored, बेटा डेल्टा यू, तो बेटा स्टार्टिंग में क्या थी, यू नॉट थी, बाद में क्या हो गई थी, यू नॉट बाई के हो गई थी। तो बेटा U naught common, one minus one by K, U naught कितना होगा, हाफ सी वी स्क्वायर भी लिख सकते हैं, वन माइनस वन बाई के। तो इन्होंने भी वही लिखा है, वन बाई के माइनस वन। खैर यहाँ चेंज की बात हो रही है, है ना, तो यहाँ पॉजिटिव नेगेटिव तो पूछा नहीं, यहाँ तो चेंज इन एनर्जी स्टोर, तो ठीक है ये भी करेक्ट है। पॉजिटिव नेगेटिव तो पूछा नहीं इन्होंने, चेंज पूछा है, चेंज तो सही आ रहा है। The charge on the capacitor is not conserved, कह रहा है चार्ज नॉट कंजर्व्ड, बेटा ये इनकरेक्ट हो गया, चार्ज तो क्या रहता है, कंजर्व, तो this is the answer D, बाकी सब करेक्ट है। Clear, clear, D. Next, when battery remains connected and dielectric inserted slowly. अब कहानी बदल दी, अब क्या बोल रहा है कि बैटरी कनेक्टेड रहेगी, बैटरी कनेक्टेड रहेगी और फिर डाइइलेक्ट्रिक इंसर्ट करेंगे। अब यार बैटरी नहीं हटाई, बैटरी अभी भी लगी है, बैटरी बाद में भी लगी रहेगी, डिफरेंस ये है कि बाद में डाइइलेक्ट्रिक आ जाएगा। देखो इसमें एक ही कॉन्सेप्ट अगर आपने पकड़ लिया तो एकदम गलती नहीं करोगे आप। बैटरी कनेक्टेड है और डाइइलेक्ट्रिक आ गया। बेटा अगर बैटरी लगी हुई है, बैटरी का काम क्या होता है ये बताओ, what is the function of a battery, of a cell? Battery का काम क्या होता है? बैटरी का काम क्या होता है? बैटरी का काम क्या होता है? पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन रखना। बैटरी का काम होता है पोटेंशियल डिफरेंस बनाए रखना। तो बेटा अगर बैटरी कनेक्टेड है, अगर बैटरी कनेक्टेड है तो पोटेंशियल डिफरेंस बना रहेगा, यानी we change नहीं होगा, पोटेंशियल डिफरेंस रिमेन्स सेम। भाई बैटरी का काम ही होता है potential. What is the function of a battery? To maintain a constant potential difference. तो V को बेटा इस बार सेम रखेगा, इस बार पोटेंशियल चेंज नहीं होगा। मान लेते हैं बेटा यहां पे चार्ज कितना है, Q naught है प्लेट्स के ऊपर, पोटेंशियल V naught है, कैपेसिटेंस C naught है, इलेक्ट्रिक फील्ड E naught है और एनर्जी U naught है। तो बेटा इस बार क्या सेम रहेगा? V सेम रहेगा, चार्ज सेम नहीं बोला, V सेम रहेगा। तो V तो अपना कितना रहा, V naught.
अगर बैटरी लगी हुई है तो V same, और बैटरी हट गई है तो Q same. तो बैटरी लगी हुई है तो पोटेंशियल डिफरेंस सेम, तो V है V naught. दूसरी बात बेटा कैपेसिटेंस, अगर डाइइलेक्ट्रिक आएगा तो कैपेसिटेंस बढ़ेगा, चाहे कोई भी कंडीशन हो, मैंने पहले भी बोला। तो कैपेसिटेंस कितना हो जाएगा, K times of C naught. ठीक है, अब बेटा चार्ज पे डिसीजन लेते हैं, Q is equals to C V लगा दो, Q is equals to C V, तो कितना हो जाएगा K C naught V naught, और यहां पे Q कितना होगा बेटा, Q naught कितना होगा, C naught into V naught, और यहां चार्ज क्या होगा बेटा, Q is equals to C V अगर करें हम लोग तो कितना होगा, K C naught V naught, यानी चार्ज K गुना बढ़ गया है। So Q is equals to K times of Q naught, charge K गुना बढ़। देखो सारी चीजें याद नहीं रखनी है, बस ये याद रखो कि बैटरी अगर हटा दी तो चार्ज सेम रहेगा, और बैटरी अगर कनेक्टेड है तो V same रहेगा, और कैपेसिटेंस दोनों केस में बढ़ेगा, और पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड एक जैसा वेरिएशन लेंगे। पोटेंशियल चेंज तो इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज, और पोटेंशियल नहीं चेंज तो इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं चेंज, खत्म। यहां पे आओ, Q हो गया। इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करें तो बेटा पोटेंशियल सेम है and delta V is equals to E into D, D तो चेंज हुआ नहीं, V change हुआ नहीं तो E भी चेंज नहीं होगा, E is equals to E naught. Last में बेटा एनर्जी की बात करें, कौन सा फॉर्मूला यूज किया जाए, V same है तो CV स्क्वायर यूज करते हैं, U naught हो जाएगा half C naught V naught square, V same है, यहां पे U हो जाएगा half C V square, C तो बढ़ गया बेटा K times, half K C naught V naught square. तो देखो एनर्जी बेटा K टाइम्स बढ़ गई है इस बार, K times of U naught, clear, K times of U naught. Sir सब याद रखना है? नहीं ना, मैंने बताया ना क्या याद रखो। Battery removed, charge will remain same, battery connected, potential difference will remain same, capacitance will always increase. अगर डाइइलेक्ट्रिक आएगा तो कैपेसिटेंस बढ़ेगा बढ़ेगा, तो वो केसी हो गया। इलेक्ट्रिक फील्ड वही वेरिएशन लेगा जो पोटेंशियल लेगा, खत्म कहानी, इसके सिवा कुछ है ही नहीं। एनर्जी का देख लेना भाई, जो चीज कांस्टेंट है उसके हिसाब से एनर्जी लिख लो। यहां पे हमने देखा भैया क्या V सेम है तो हमने V वाला फॉर्मूला यूज किया, half C V C naught V naught square, half K C naught V naught square, K times बढ़ गया, खत्म। यहां पे भी बेटा बिफोर आफ्टर को एक बार फिर से समराइज कर लेते हैं।
चलो यहाँ पे बात करें बेटा, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस बार V naught से। So V naught remains V naught, potential difference remains same. Capacitance की बात करें बेटा तो कैपेसिटेंस तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा डाइइलेक्ट्रिक के आने पे, के सी नॉट। अच्छा, क्योंकि we not constant है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी कांस्टेंट रहेगी। क्यों कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड? डाइइलेक्ट्रिक लगाने पे कम नहीं हुई, क्योंकि बैटरी ने मेंटेन रखा इलेक्ट्रिक फील्ड को। डाइइलेक्ट्रिक ने कोशिश की कम करने की, पर बैटरी ने मेंटेन रखा। चार्ज की बात करें बेटा, यहाँ क्यू नॉट, यहाँ चार्ज क्या होगा, Q is equals to C V। देखो K C naught V naught, K times बढ़ गया है तो K times of Q naught हो गया। इसके बाद बेटा बात करें हम लोग एनर्जी की, you not है, एनर्जी को हाफ सी वी स्क्वायर से देख लो क्योंकि we same है। यहाँ half C naught V naught square, यहाँ half K C naught V naught square, यानी के टाइम्स बढ़ गई है। क्लियर है, याद रहेगा। चलो, कॉमन पोटेंशियल और redistribution of charge, common potential और रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज। देखो अगर आपको याद हो तो मैंने आपको पिछले टर्म पे बताया था कि मान लो एक ये स्फीयर है, कंडक्टर है, मैंने आपको बताया था कि मान लो एक ये कंडक्टर है और एक ये कंडक्टर है, और इस पे चार्ज Q1 है और इस पे चार्ज Q2 है। अगर इन दोनों को हम कांटेक्ट में लाएं तो चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा, और कितना चार्ज आ जाएगा बेटा इस पे, Q1 plus Q2 by two, और इस पे भी Q1 plus Q2 by two. पर इसमें एक कंडीशन बताई थी मैंने, ये अप्लाई करने के लिए एक कंडीशन है। कंडीशन क्या है कि कंडक्टर्स क्या हो, आइडेंटिकल हो। कंडक्टर्स क्या हो, आइडेंटिकल हो, तब आप ये लगा सकते हो, है ना। जब आइडेंटिकल हो तब आप ये लगा सकते हो Q1 plus Q two by two, Q one plus Q two by two, है ना, है ना। बट अगर आइडेंटिकल ना हो तो आज ये सीखना है कि अगर आइडेंटिकल ना हो, मान लो एक कंडक्टर ये है, ठीक है, इसका रेडियस मान लो आर वन है, इसका कैपेसिटेंस मान लो सी वन है, और इस पे चार्ज मान लो क्यू वन है, ठीक है। एक है स्फीयर, इसका एक कंडक्टर का radius R one, capacitance C one, charge Q one. ये दूसरा कंडक्टर, इसका radius R two, capacitance C two, charge Q two. इन दोनों को मैंने कांटेक्ट में रखा। अब ये आइडेंटिकल नहीं है, अब ये आइडेंटिकल नहीं है, आइडेंटिकल में तो बड़ा आसान था, डिवाइड कर दिया। अगर आइडेंटिकल नहीं है तो क्या होगा बेटा, दोनों कांटेक्ट में आएँगे, charge will flow from a body at higher potential to a body at lower potential, और तब तक फ्लो करेगा। देखो इन दोनों में से किसी एक पे चार्ज ज्यादा होगा, Q1 और Q2 में से, ठीक है, चार्ज ज्यादा होना हो पोटेंशियल चेंज डिफरेंस होगा। अगर दोनों का पोटेंशियल अलग-अलग है तो charge will flow from body at higher potential to body at lower. Charge अलग हो ना हो उससे फर्क नहीं पड़ता। कहने का मतलब अगर दोनों में पोटेंशियल डिफरेंस है तो चार्ज फ्लो करेगा from higher potential to lower, और तब तक फ्लो करता रहेगा जब तक दोनों का पोटेंशियल सेम ना हो जाए। तो एंड कंडीशन आप कुछ ऐसी देखोगे, ठीक है, ये आर वन रेडियस वाला कैपेसिटेंस सी वन, इस पे कुछ नया चार्ज आ गया है क्यू वन डैश, ये आर टू रेडियस वाला कैपेसिटेंस सी टू, इस पे नया चार्ज आ गया है क्यू टू डैश। दोनों का पोटेंशियल सेम हो गया है, इसका पोटेंशियल V, इसका पोटेंशियल V। तो अगर दो बॉडीज को कांटेक्ट में रखोगे तो उनका क्या सेम हो जाता है, हीट फ्लो करती है, टेम्परेचर सेम होता है, और चार्ज फ्लो करता है तो पोटेंशियल सेम हो जाता है। इक्विलिब्रियम कब आता है? जब दोनों का पोटेंशियल सेम हो जाए। जैसे हम लोग कैलोरीमेट्री में पढ़ते थे, heat always flows from body at higher temperature to body at lower temperature, और कब तक फ्लो होता रहता है? जब तक टेम्परेचर सेम ना हो जाए। तो इनका कॉमन पोटेंशियल हो गया V और V। अब हमें कई चीजें निकालनी है, एक तो कॉमन पोटेंशियल निकालना है, एक इनके नए चार्जेस निकालने, यही दो टास्क होंगे अपने पास। एक तो कॉमन पोटेंशियल बताओ और एक इनके नए चार्जेस बताओ, ठीक है। अच्छा आ जाओ, तो पहले कॉमन पोटेंशियल देख लें। चलो तो इसमें एक चीज सबसे पहले बेटा कंजर्वेशन ऑफ चार्ज लगा दो। सबसे पहले कंजर्वेशन ऑफ चार्ज क्या होगा, Q1 plus Q2 is equals to Q1 dash plus Q2 dash. Conservation of charge लगा दिया पहली चीज। दूसरी चीज बेटा कॉमन पोटेंशियल की बात करते हैं, आइए let's talk about the common potential. अच्छा यहीं से बनेगा बेटा, इसी इक्वेशन से बनेगा, इसी इक्वेशन से बनेगा। Q1 plus Q2 is equals to Q1 dash plus Q2 dash, यहीं से बनेगा बेटा। Q1 को हम लिख सकते हैं C1 into, मान लेते हैं इसका पोटेंशियल V1 है और मान लेते हैं इसका पोटेंशियल V2 है शुरुआत में। सो Q1 हो जाएगा, मान लेते हैं इसका पोटेंशियल V1 है, हम्म, इसका पोटेंशियल V1, इसका V2। सो Q1 हो जाएगा C1 V1, Q2 हो जाएगा C2 V2, Q1 dash हो जाएगा बेटा C1V और Q2 डैश हो जाएगा C2V, राइट? Q2 डैश हो जाएगा C2V। यहां से बेटा V की वैल्यू मिल जाएगी आपको, V is equals to C1 V1 plus C2 V2, V is equals to C1 V1 plus C2 V2 upon C1 plus C2। ये हो गया कॉमन पोटेंशियल। भाई इस पे चार्ज Q1 था, इस पे Q2, चार्ज का रिडिस्ट्रीब्यूशन हुआ, इस पे Q1 डैश, उस पे Q2 डैश। कब रिडिस्ट्रीब्यूशन रुका? जब दोनों का पोटेंशियल सेम हो गया। ठीक, पहले हमने लिखा conservation of charge Q1 plus Q2, Q1 dash plus Q2 dash, एकदम सही है ये बात। फिर हमने क्या लिखा? कॉमन पोटेंशियल, कि कॉमन पोटेंशियल V कैसे निकालेंगे हम, तो हमने कहा भाई कंजर्वेशन ऑफ चार्ज लिखा, Q1 कितना होगा C1 into V1, Q2 C2 into V2, Q1 dash C1 into V, Q2 dash C2 into V, यहां से V निकल आया। अच्छा, तीसरा बेटा अपन चार्जेस के बारे में बात करते हैं, थोड़ी सी और, थोड़ी सी और चार्जेस के बारे में बात करते हैं। बेटा Q1 डैश कितना है C1 into V, और Q2 डैश कितना है C2 into V। बोलो इसमें कोई दिक्कत? Q1 dash C1 into V, Q2 dash C2 into V। बेटा डिवाइड कर लेते हैं, Q1 dash upon Q2 dash is equals to C1 by C2, Q1 dash by Q2 dash is equals to C1 by C2। अगर स्फेरिकल कैपेसिटर है जो कि पीछे भी दिख रहा है, इफ स्फेरिकल कंडक्टर जो कि पीछे दिख रहे हैं, तो बेटा उसमें C क्या होता है 4 पाई एप्सिलॉन नॉट R, यानी C is directly proportional to R, then this equation will become Q1 dash, इतनी सी बात है, इसमें से ये जरूर रिमेंबर कीजिएगा, ये तो याद ही रहेगा आपको खुद ही से, और यहां तक जरूर याद रखिएगा इसको।
Common potential C1 V1 plus C2 V2 upon C1 plus C2, C1 V1 plus C2 V2 upon C1 plus C2, C1 V1 plus C2 V2 upon C1 plus C2। Charges की बात करें, Q1 plus Q2, Q1 dash plus Q2 dash, Q1 dash होगा C1V, Q2 dash C2V, Q1 dash by Q2, C1 by C2। अगर स्फेरिकल है तो C क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू R। सवाल देखते हैं बेटा, 2002 क्या है? A capacitor of capacity C1 is charged up to V volt, then connected to an uncharged capacitor of capacity C2. The final potential difference across each will be. कहानी क्या है? A capacitor of capacitance C1 is charged up to V volt, फिर and then connected to an uncharged capacitor of capacity C2. फिर क्या किया बेटा, इसको कनेक्ट कर दिया। ये कितने पे है, V, uncharged capacitor of capacity C2. The final potential difference across each will be, तो बेटा V common पूछा है, कितना हो जाएगा, C1 V1 plus C2 V2 upon C1 plus C2। Common potential पूछा है दोनों का बेटा, तो C1 के साथ V है, C2 के साथ बेटा कुछ भी नहीं है, जीरो है, नीचे C1 plus C2, तो C1 V upon C2, C1 plus C2, clear? C1 V upon C1 plus C2, clear है? क्लियर? चार पांच क्वेश्चन बचे हैं, जितना भी टाइम लगे। नेक्स्ट, उड़ीसा 2019 क्या है? Two identical capacitor C1 and C2 of equal capacitance. अच्छा, C1 and C2 of equal capacitance, तो बेटा इसका कैपेसिटेंस भी C है, इसका कैपेसिटेंस भी C है। Are connected as shown in the circuit. Terminals A and B of the key K are connected to charge capacitance C1 using battery of EMF V volt. Now disconnecting A and B, the terminals B and C are connected. Due to this, what will be the percentage loss of energy? What will be the percentage loss of energy? अच्छा, स्टार्टिंग से चलते हैं कहानी में लेके। पहले क्या है, दो आइडेंटिकल कैपेसिटर्स है ना, connected as shown in terminals A and B of the K key K are connected to charge capacitor C1 using battery EMF V volt. पहले क्या है बेटा, पहले V volt की बैटरी से आपने C1 को चार्ज किया, V वोल्ट की बैटरी से आपने C1 को चार्ज किया, C1 भी C ही है, है ना, C को चार्ज किया। तो बेटा आप इसको चार्ज करोगे, इस पे पोटेंशियल कितना आ जाएगा, V पोटेंशियल आ जाएगा। फिर क्या किया, now disconnecting A and B, the terminals B and C are connected. फिर क्या किया आपने, इस कैपेसिटर को इस कैपेसिटर के साथ जोड़ दिया, है ना, और पहले वाले कनेक्शन, पहले वाले रिश्ते नाते तोड़ दिए इसके, राइट राइट, हाँ ये किया। ये बेटा कितना है, C पोटेंशियल V, ये C पोटेंशियल 0, है ना। Due to this what will be the percentage loss of energy. बेटा यहां पे एनर्जी कितनी होगी, हाफ सी वी स्क्वायर। अगर मैं इनिशियल एनर्जी निकाल लूं तो हाफ सी वी स्क्वायर। यहां क्या होगा बेटा, चार्ज का रिडिस्ट्रीब्यूशन होगा। पहले पहले यहां पे कॉमन पोटेंशियल निकालना पड़ेगा। V common is equals to C into V plus C into zero upon C plus C, तो ये हो गया टू सी और आएगा ये V by टू, राइट, ये जीरो हो गया। पहले कॉमन पोटेंशियल बेटा, चार्ज रीडिस्ट्रीब्यूशन, क्या बोल रहा हूं, चार्ज रीडिस्ट्रीब्यूशन होगा, यहां से कुछ चार्ज इधर फ्लो करेगा, है ना, तो V common C into V, C into zero upon C plus C, तो बेटा ये तो जीरो हो गया, टू सी से सी से सी घटा V by टू, तो फाइनली इस पे भी V by टू, इस पे भी V by two, common potential C potential V by two, C potential V by two. बेटा फाइनल एनर्जी देखें तो इसकी half C V by two का स्क्वायर, इसकी भी सेम होगी, so two times of half C V by two का square, so this will be two से ये कैंसिल, कितनी हुई सी वी स्क्वायर बटे चार, स्टार्टिंग कितनी है सी वी स्क्वायर बटे टू। तो बेटा क्या है the percentage loss of energy, तो बेटा हाफ सी वी स्क्वायर से C V square by four, half हो गई यानी पचास परसेंट लॉस हो गया, खत्म। यहां से हाफ हो गई, फिफ्टी परसेंट का लॉस है, क्लियर। ये अगर सौ है तो वो कितना है पचास, तो पचास परसेंट का लॉस है, क्लियर। कितना लॉस हुआ, ये हाफ सी वी स्क्वायर और ये C V square by four, इसको एक्स मान लो तो ये एक्स बाई टू, पचास परसेंट का लॉस है बेटा, डी है कि नहीं, है ना। यू इनिशियल कितनी थी, हाफ सी वी स्क्वायर, और यू फाइनल कितनी है, सी वी स्क्वायर बटे चार, है ना। इसको आप चाहो तो x मान लो, तो ये कितना हो गया x by two, delta U कितना हो गया बेटा x minus x by two, कितना हो गया x बाई टू। परसेंटेज कितना हो गया बेटा, परसेंटेज लॉस, परसेंटेज लॉस क्या होता है, लॉस upon original into hundred, है ना, परसेंटेज प्रॉफिट या percentage loss, loss upon original into hundred. बेटा लॉस कितना है, एक्स बाई टू, ओरिजिनल कितना है, x multiplied by hundred, x से x cancel, one by two into hundred कितना आया, पचास परसेंट। तो मैथ्स करना चाहो तो मैथ्स कर लो भाई, कोई मना ही थोड़ी ना है। क्लियर है? इसको x मान लिया, ये x by two कम हो रही है, कितना लॉस हो रहा है x by two का, कितने में हो रहा है x में। क्लियर? चलो नेक्स्ट दो हज़ार सत्रह क्या है, A capacitor is charged by a battery. The battery is removed and another identical uncharged capacitor is connected in parallel. The total electrostatic energy of resulting system, बताएं। A capacitor is charged by a battery. इसको एक बैटरी से चार्ज किया, मान लेते हैं V वोल्ट तक चार्ज हुआ। The battery is then removed and another identical uncharged capacitor is connected in parallel. Battery remove कर दी और एक अनचार्ज्ड कैपेसिटर को पैरेलल में कनेक्ट कर दिया। क्या होगा, चार्ज इधर से इधर फ्लो करेगा, है ना, इधर से इधर फ्लो करेगा। V कॉमन बेटा कितना आएगा, अभी तो किया यही, CV plus zero upon C plus C, two C कितना, V by two. Same question है बेटा, फाइनल सिचुएशन ये हो जाएगी, है ना, C C V by two, V by two. Initial energy हो जाएगी हाफ सी वी स्क्वायर, और बेटा फाइनल एनर्जी क्या हो जाएगी इसकी, two times of half C V square by four, है ना, कितनी हो गई, C V square by four. तो बेटा फाइनल एनर्जी कितने गुना कम हो गई, आधा कम हो गई, है ना, half. So decreases by a factor of two the total electrostatic. तो टोटल कितनी कम हुई, decreases by a factor of two. Clear सभी को? नेक्स्ट दो हज़ार क्या है, a capacitor is charged with battery and energy stored is U. एक कैपेसिटर को चार्ज किया हमने बैटरी से, है ना, और एनर्जी स्टोर्ड यू है। After disconnecting battery another capacitor of same capacity is connected in parallel. तो देखो इसको वी वोल्ट तक चार्ज किया, फिर क्या हुआ, another capacitor of same capacity, another capacitor of same capacity is connected in parallel to the first. The energy stored in each capacitor is, बेटा ईच का पूछा है, यहाँ कॉमन पोटेंशियल बेटा कितना होगा, आधा हो जाएगा, कई बार निकाल चुके हो, CV plus zero plus C plus C two C V by two, common potential V by two. पूछ रहा है ईच कैपेसिटर में कितनी होगी बेटा, C V by two, C V by two each capacitor. तो बेटा इसमें कितनी एनर्जी है? U is equals to half C V square by four. So कितनी हो गई? Half C V square into one by four. और बेटा ये कितनी होगी? U half C V square. और यहां फाइनली कितनी आ रही है बेटा ये? Half C V square one by four, इसको you dash बोल दे। तो बेटा you dash कितना है? यू बटे चार। इन ईच पूछा है बेटा, you by two सोच रहे होगे आप लोग, बट आंसर यू बटे चार होगा, बी। तो कई लोग ए बता रहे हैं यू बाई टू। बेटा you by two तो टोटल एनर्जी होगी। यहां वर्ड देखो क्या यूज किया है, then energy stored in each capacitor. इसमें यू होती है, फिर यहां आके you by two, और इसमें भी तो आधी आधी करोगे, U by four, U by four. Clear हुई बात? इसमें यू थी, यहां आके you by two, फिर U by four, U by four. बात समझ में आई? एक सवाल और है, करना चाहो तो कर लो, कई बच्चे कहने नींद आ रही है। एक सवाल आखिरी है, करके जाओ यार। फेज वन 2016। चलो, A capacitor of 2 microfarad as shown in the diagram is charged as shown in the diagram. When the switch is turned to position 2, the percentage of its stored energy dissipated is. I think you can do this on yourself. आओ करते हैं। पहले कैपेसिटर को इससे कनेक्ट किया, क्या है? 2 माइक्रोफैरेड। किससे कनेक्ट किया? V वोल्ट से। तो बेटा ये V तक चार्ज हो गया। फिर क्या किया? When the switch S is turned to position 2, ये पोजीशन 1 में है, पोजीशन 2 ये हुआ 2, ठीक है, 2 माइक्रोफैरेड किस पे आ गया? V वोल्ट पे, और ये 0 पे। The percentage of its stored energy dissipated, बेटा यहां पे एनर्जी U मान ले, U हो जाएगी हाफ C V square, C कितना है? 2, सो हाफ टू वी स्क्वायर, ठीक है, सो ये V स्क्वायर है इस time, initial U initial, U final के लिए पहले V कॉमन निकालना पड़ेगा। V common will be C into V, C into V upon C one plus C two दस, तो ये हो गया V बटे पांच। तो फाइनल सिचुएशन होगी दो माइक्रोफेरेड पोटेंशियल V बटे पांच, आठ माइक्रोफेरेड पोटेंशियल V बटे पांच, ये इनिशियल है। अब फाइनल, तो बेटा U फाइनल होगा इसका हाफ सी वी स्क्वायर तो पच्चीस हो जाएगा, plus half C V square तो ये पच्चीस हो जाएगा। तो बेटा कितना हो गया, हाफ वी स्क्वायर बटे पच्चीस बाहर हो गया, टू प्लस एट हो गया टेन, टू प्लस एट हो गया टेन, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, फाइव वन जा फाइव, फाइव जा ट्वेंटी फाइव, वी स्क्वायर बाई पांच ये फाइनल हो गया। और बेटा इनिशियल कितना है, टू टू कैंसिल कर दो, इनिशियल कितना है वी स्क्वायर, तो बेटा इनिशियली है वी स्क्वायर और फाइनली है वी स्क्वायर बटे पांच। बेटा इसको अगर मैं सौ मान लूं तो सौ बटे पांच कितना, बीस, तो बेटा कितना डिक्रीज किया, क्लियर क्लियर। यहीं पे बेटा आज का लेक्चर होता है समाप्त। Practice Sheet को सॉल्व करें, कल के Practice Sheet को अपलोड करेंगे। अब कल एक दिन का हम लोग गैप लेंगे, उसके बाद आएंगे करंट इलेक्ट्रिसिटी को लेकर और फिर उसको कंप्लीट करेंगे। सो, यहीं पे आप लोगों ने बोला कि आप ही पढ़ाओ, आप ही पढ़ाओ, तो मैं रुका हूं आप लोग के कहने पे, आपका कहना मान रहे हैं और चल रहे हैं और देखते हैं जहां तक कंप्लीट हो पाएगा। मैं मैक्सिमम पार्ट कोशिश कर रहा हूं कंप्लीट कराने का, बाकी अपनी टीम भी आएगी, ठीक है। पर अभी तो मैं कोशिश कर रहा हूँ जहां तक हो सकता है मैं ये खींचने की कोशिश कर रहा हूँ, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, जितने भी चैप्टर्स हैं, ठीक है। अब आप लोग का लगाव है तो यही बात है, अदरवाइज यार टीम तो PW की बहुत स्ट्रॉन्ग है। अभी जब लोग आएंगे तो आपको रियलाइज होगा ये बात। खैर एनीवेज पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।